क्या आपको होती है SSC CGL या फिर CHSL क्रैक करने की टेंशन? तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि ज़रूरत है एक सही प्रिपरेशन की। Examo प्रो सब्सक्रिप्शन आज ही ज्वाइन करें, जिसमें आपको मिलते हैं अनलिमिटेड लाइव क्लासेस, वो भी देश के सबसे बेहतरीन टीचर्स के द्वारा। सो आज ही सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करें और अपने सरकारी नौकरी के सपने को साकार करें। Download Examo learning app now.
आप सभी को रेमो का नमस्कार। Pipes and Cistern के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है, जिसमें हम pipes and cistern को समझेंगे कि टाइम एंड वर्क से कैसे इसको रिलेट कर सकते हैं और इससे कुछ, इसके कुछ क्वेश्चंस करेंगे ताकि आपको इसकी क्लैरिटी मिले। तो देखिए, अगर आपको टाइम एंड वर्क के बेसिक्स पता हैं तो pipes and cistern में कोई नया बेसिक नहीं है, सिवाय कुछ नए टर्म्स हैं, ठीक है। तो पहले तो हम ये जो अंतर है थोड़ा सा टर्म्स का वो समझ लेते हैं और बाकी कैसे ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड है वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसे यहाँ पर हम बोलते हैं कि कोई ए है वो किसी काम को दस दिनों में कर सकता है, ऐसे आप बोलते हो। यहाँ पर आप बोलोगे एक पाइप ए है वो एक टैंक को टेन मिनट्स में भर सकता है। यहाँ आप बोलते हो कि कोई बी है वो इसको लेट से ट्वेंटी डेज में इस काम को ख़त्म कर सकता है। यहाँ पर कोई पाइप बी होगा वो उसी टैंक को ट्वेंटी मिनट्स में भर सकता है। कुछ ऐसी सिनेरियो है। अब मैं पूछ सकता हूँ कि यहाँ पर बताओ अगर ए और बी मिल के काम करेंगे तो ये काम कितने दिनों में ख़त्म हो जाएगा। यहाँ पर मैं बोलूँगा आपसे कि ए और बी अगर मिल के इस टैंक को भरें तो कितने टाइम में टैंक भर जाएगा। मैग्नीट्यूड वाइज दोनों में आंसर सेम आएगा, both will give you the same answer, right. बस यहाँ मिनट में होगा, यहाँ डेज में होगा, क्योंकि यहाँ मिनट में डेटा दिया हुआ है। अब देखिए जो बेसिक अंतर है वो ये है कि यहाँ बड़ा प्रैक्टिकल होता है कि लोग काम कर रहे हैं। यहाँ पर पाइप के टर्म्स में बात की जाती है तो पाइप के नेचर को भी समझना ज़रूरी है। जैसे pipes and cistern में दो तरह के पाइप होते हैं, एक जो फिल करते हैं, जो किसी भी टैंक को फिल करेंगे, राइट, तो इनको कई नामों से बोल सकते हैं। जैसे बोल देंगे फिलिंग पाइप हो गया आपका, या फिर ऐसा बोल देंगे कि एक पाइप है जो फिल कर रहा है, या फिर एक और पॉपुलर नेम है इसका inlet pipe, inlet pipe, okay, ये हो गया। तो ये तो कोई समस्या नहीं है, समझ लोगे। और कुछ ऐसे पाइप भी होते हैं जो लिक्विड को बाहर निकालते हैं टैंक से, ठीक है। तो उनके जो अलग-अलग नाम हो सकते हैं कि एक तो फिलिंग हो गया और एक ऐसे पाइप होंगे जो, जो भी वाटर है उसको आउट करेंगे, बाहर फेंकेंगे, तो उनका नाम होता है, ऐसे लिख सकते हैं कि लीक पाइप है या लीक, लीक का काम वही होता है, राइट। या फिर आप ऐसे बोल देंगे लीकेज पाइप, है ना, लीकेज पाइप, तो आपको समझना है कि ये आउटलेट या एग्जिट पाइप की बात होती रही है, हो रही है। इसका एक नाम होता है आउटलेट पाइप भी होता है, और एक नाम इसका ड्रेन पाइप भी होता है, ठीक है, ड्रेन पाइप भी बोल देते हैं, या कोई और नाम वो लिखें जिसमें बता दें कि वो बाहर निकाल रहा है, दैट विल वर्क। तो ये फिल कर रहा है, ये आउट कर रहा है। अब देखिए यहाँ पर आप ये कहोगे कि इसका रिलेशन क्या टाइम एंड वर्क में कहीं हो सकता है, ठीक है, वहाँ फिलिंग का रिलेशन तो पता है, काम से हो गया, बट जो ये आउटलेट पाइप है, ऐसा कोई एप्लीकेशन टाइम एंड वर्क में हो सकता है कि टाइम एंड वर्क में ऐसा कोई सवाल आ जाए जिसमें हमें आ, मतलब डेटा वाइज ऐसा कुछ हो कि वो आउट वर्क हो, जैसे pipe and cistern में। देखिए एक सवाल ऐसा बनता है जिसमें बोलते हैं कि मान लिया एक किसी दीवार को टेन डेज में बना सकता है, कंप्लीट कर सकता है, बी उसी दीवार को फोर्टी डेज या ट्वेंटी डेज में बना सकता है, ट्वेंटी डेज में बना सकता है, और एक कोई मान लेते हैं सी है, वो इस दीवार को तोड़ सकता है फिफ्टी डेज में। सो, देखो सी क्या कर सकता है, सी इसको डिस्ट्रॉय कर सकता है फिफ्टी डेज में, डिस्ट्रॉय। ये दोनों क्या कर रहे हैं, बिल्ड कर रहे हैं, और ये क्या कर रहा है, डिस्ट्रॉय कर रहा है। तो अब यही सवाल यहाँ पर ऐसा हो गया कि एक सी पाइप है जो आउटलेट पाइप है और वो इसको 50 मिनट्स में पूरा खाली कर सकता है। सी क्या है आपका, ये आउटलेट पाइप है, वहाँ पर वो क्या है, वर्क डिस्ट्रॉयर है, जो काम हुआ है वो उसको पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय कर देगा। तो ये बिल्कुल इक्विवेलेंट सिनेरियो हो गया टाइम एंड वर्क में और पाइप्स एंड सिस्टम में। तो जब कोई काम को डिस्ट्रॉय करेगा या खराब करेगा तो उसको हम बोलते हैं नेगेटिव वर्क। वो नेगेटिव वर्क है क्योंकि ये बिल्ड कर रहे हैं, पॉजिटिव काम कर रहे हैं, ये उसको बिगाड़ रहा है, तो इसको नेगेटिव सिंबल से लिखेंगे। तो जैसे यहाँ एक दिन का काम अगर मुझे लिखना हो तो मैं लिखूंगा one upon ten plus one upon twenty, ये तो ए और बी ने किए, और सी ने क्या किया, बिगाड़ दिया, वन अपॉन फिफ्टी। ऑलराइट, कुछ ऐसा सिनेरियो आप बिल्ड करोगे। फिर आप कहोगे हंड्रेड यहाँ पर एलसीएम हो जाएगा, तो ये आपका बना टेन, ये बना फाइव, ये बना टू। ओके, तो ये आपका बन गया थर्टीन अपॉन हंड्रेड। ओके, तो हंड्रेड अपॉन थर्टीन डेज लगेंगे जिसमें ये पूरा काम फिर कंप्लीट हो पाएगा। ठीक है, अगर मैं चाहता हूँ कि ये डिस्ट्रॉयर भी लगा हुआ है तो कितने दिन में काम कंप्लीट होगा, तो हंड्रेड अपॉन थर्टीन आप यहाँ से आसानी से निकाल सकते हो। सेम सिनेरियो यहाँ होगा, आप कहोगे वन अपॉन टेन फिलिंग है, वन अपॉन ट्वेंटी फिलिंग है पॉजिटिव साइन के साथ, वन अपॉन फिफ्टी आउटलेट पाइप है जो पानी को फेंक रहा है, और तीनों अगर एक साथ खुले हैं तो ऐसा सिनेरियो होगा फिफ्टी इंटू टू हंड्रेड आपका एलसीएम होगा, और हंड्रेड एलसीएम होगा तो ये हो जाएगा फिफ्टीन माइनस टू, और जो कि वैल्यू आपको कितना देगा, ये वैल्यू आपको देगा थर्टीन अपॉन हंड्रेड, तो ये बना one upon hundred upon thirteen, और आप कहोगे सिंपली कि हंड्रेड अपॉन थर्टीन मिनट्स में ये पाइप पूरा फिल हो जाएगा। तो ये पूरी कंप्लीट रिलेशनशिप है, और जितने भी कॉन्सेप्ट आपने टाइम एंड वर्क में देखे हैं, टाइम एंड वर्क में क्वेश्चन कैसे कैसे लगाते थे हम लोग, एलसीएम से लगा सकते हैं, परसेंटेज से लगा सकते हैं। एलसीएम का एक और इक्विवेलेंट होता है जिसको आप बोलते हो efficiency method, they are very very similar, efficiency method होता है, या आप सीधे फ्रैक्शंस यूज करके भी लगा सकते हो क्वेश्चन। तो वो सारी अप्रोचेज बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ वैलिड है, सिर्फ अंतर कहाँ आ जाएगा कि आपको बस क्वेश्चन पढ़ के यहाँ पाइप्स दिखेंगे, टैप्स दिखेंगे, वहाँ आदमी दिखते थे, बाकी क्वेश्चन को सॉल्व करने के तरीके में कोई फर्क नहीं है, क्वेश्चन के लिखने के तरीके डिफरेंट हो सकते हैं। ठीक है, तो अभी इसमें कोई थियरी और नहीं पढ़ना है। Once you understand the terms, outlet inlet pipes के हैं, देन हम सीधे सीधे क्वेश्चंस करेंगे और आपको इस पर कंप्लीट क्लैरिटी मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि जो आपके सामने ये क्वेश्चन है इसको जरा ध्यान से पढ़िए। ये क्वेश्चन कह रहा है कि दो टैप्स हैं ए और बी, ये फिल करते हैं एक वाटर टैंक को। फिल कर रहे हैं मतलब ये इनलेट पाइप्स हैं, टैप्स हैं। टैप्स का मतलब यही होता है कि टैप जो दिया है ये आपका यहाँ क्लियरली मेंशन्ड है कि फिलिंग कर रहा है, ये टैप फिल करने का काम कर रहा है। और कह रहा है जो टैंक है वो 40 मिनट में फिल हो सकता है, और अगर कह रहा है दोनों टैप्स खुले हैं तो, और कह रहा है इसी टैंक को अगर केवल ए भरेगा तो उसको 60 मिनट्स लगेगा। तो बताना है how much time will B alone take, B अकेले कितना टाइम लेगा इसी टैंक को भरने में। तो देखिए पहला मेथड जो हम यहाँ पर देखेंगे ताकि आपका क्विक रिवीजन हो जाए पूरे टाइम एंड वर्क में जो आपने किया, एलसीएम मेथड। तो आप कहोगे 60 मिनट दिया हुआ है, 40 मिनट दिया हुआ है, तो मैं जो वर्क यूनिट्स है वो 40 और 60 का एलसीएम मानता हूँ, जो कि हो गया मेरा 120 यूनिट्स। तो 120 हमने वर्क मान लिया। अब आप कहोगे ए प्लस बी कितना काम करेगा इसमें, तो आप कहोगे 40 मिनट्स में पूरा बढ़ता है, 120 यूनिट्स है, तो ये हो गया 3 यूनिट्स पर मिनट, ये हो गया ए प्लस बी। और अगर मैं केवल ए की बात करूं तो आपने कहा है 60 मिनट 120 यूनिट्स, तो ये हो गया आपका 2 यूनिट्स पर मिनट। अब मुझे आप बताओ यहाँ से कि बी की वैल्यू कितनी निकल के आएगी। बी की वैल्यू निकल के आ गई 1 यूनिट्स पर मिनट, क्योंकि ए 2 यूनिट्स पर मिनट है तो बी 1 यूनिट पर मिनट हो गया। और अगर ये 1 यूनिट पर मिनट हो गया तो आपको 120 यूनिट का काम कराना है 1 यूनिट पर मिनट से, तो ये वैल्यू कितनी आ गई आपकी 120 मिनट्स आ गई। तो यहाँ 120 मिनट्स क्या हो गया, ऑप्शन डी, पहला मेथड। दूसरा मेथड जो है आपका एफिशिएंसी का है, जो कि है बिल्कुल एलसीएम की तरह ही, बट थोड़ा सा इफेक्टिव हो जाता है कई क्वेश्चंस में, समझना। देखो यहाँ पर सेम टैंक को भरने की बात हो रही है, तो मैं आपसे बोलूँगा कि टाइम रेशियो क्या है। तो आप कहोगे यहाँ जो समय लिया गया है उसका रेशियो क्या है। अगर मैं बात करूँ ए प्लस बी के टाइम की और ए के टाइम की, तो अगर मैं टाइम रेशियो की बात करूँ तो ये है ए प्लस बी 40 लेता है या 60 लेता है, तो आप कहोगे टू रेशियो थ्री। ये सेम काम के लिए क्या टू रेशियो थ्री आएगा टाइम रेशियो? ध्यान से देखो, यस, ये टाइम रेशियो हो गया। तो मैं कहूँगा एफिशिएंसी रेशियो क्या होगा, आप कहोगे टाइम रेशियो अगर किसी पर्टिकुलर काम के लिए दो एजेंट्स का टू रेशियो थ्री है तो एफिशिएंसी रेशियो उसका उल्टा होता है, क्योंकि efficiency into time work done होता है। जब भी आपका एफिशिएंसी और टाइम टेकन का प्रोडक्ट वर्क डन है और वर्क डन सेम होता है तो दोनों रेसिप्रोकल्स होते हैं, ये निकल गया। अब आप कहोगे देखो ए और बी की मिला के एफिशिएंसी थ्री है और ए की एफिशिएंसी टू है, तो मैं आपसे बोलूँगा कि ए और बी की एफिशिएंसी का रेशियो क्या है, तो आप कहोगे ए की एफिशिएंसी तो आपने यहाँ दिखाया कि ए टू को करस्पॉन्ड कर रहा है और ए प्लस बी अगर थ्री को कर रहा है तो बी कितना करेगा, वन को करस्पॉन्ड करेगा। अगर इनकी कार्य क्षमता यानी एफिशिएंसी का रेशियो टू रेशियो वन है तो मुझे पता लग गया कि जितना टाइम ए को लगेगा बी को डबल लगेगा, क्योंकि बी की एफिशिएंसी क्या है, हाफ है। तो अगर ए का क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये अकेले लगाता है सिक्सटी मिनट, ये अगर अकेले सिक्सटी मिनट्स लगाता है तो क्या बी आपको पता है कितना लगाएगा, ये आपका लगाएगा वन ट्वेंटी मिनट्स। सो वन ट्वेंटी मिनट आपका कौन सा ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन शत प्रतिशत सही है। इस क्वेश्चन में आप देखो तीसरा अप्रोच, मैं आपका इसी के थ्रू सारा रिवीजन करा दे रहा हूं कि परसेंटेज अप्रोच से एक क्वेश्चन कैसे हो सकता है। आप कहोगे देखो ए प्लस बी लगाते हैं फोर्टी मिनट्स, फोर्टी मिनट्स अगर हंड्रेड परसेंट आप मानते हो टोटल वर्क या total tank capacity, so hundred upon forty लिखोगे तो ये आ जाएगा टू पॉइंट फाइव परसेंट। और अगर मैं केवल ए की बात करूं तो वह है one upon sixty. One upon sixty को अगर आप परसेंटेज में लिखते हो तो वन अपॉन सिक्स होता है सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, तो ये हो जाएगा वन पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसे करके। अब आप कहोगे कि देखो यहाँ पर अगर मैं ए की वैल्यू इतनी उठा के रख दूं परसेंटेज में तो बी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आप जरा देखो। अगर टू पॉइंट फाइव में आप ये घटाओगे तो आपको मिलेगा point eight three three onwards like that. और ये जो वैल्यू है आपको पता है वन अपॉइंट ट्वेल्व होता है एट पॉइंट थ्री थ्री, ये आपका है वन अपॉइंट वन ट्वेंटी। तो बी की वैल्यू वन अपॉइंट वन ट्वेंटी है, इसका मतलब बी कितना समय लगाएगा, आपका लगाएगा वन ट्वेंटी मिनट्स। लगाएगा या नहीं लगाएगा, यस राइट। तो देखिए मेरा कहने का यहाँ सिंपल सा मतलब ये है कि अगर आप इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं तो ये तीन अप्रोचेज जो आपके सामने हैं, ये तीनों अप्रोचेज आपको आंसर दे रही हैं और इससे कहीं ना कहीं आपका थोड़ा रिवीजन हो रहा होगा कि अच्छा ये तीनों अप्रोच हमने टाइम एंड वर्क में क्वेश्चन करने में यूज़ करी है। तो ये बेसिकली सबका रिवीजन हो गया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि ए और बी दो टैप्स हैं जो इंडिविजुअली टेन मिनट्स और ट्वेंटी मिनट्स में इसको भर सकते हैं, और फिर कह रहा है however there is a leakage at the bottom. अब लीकेज का मतलब क्या हो गया, पानी बाहर निकलेगा। तो कह रहा है जो लीकेज है वो फोर्टी मिनट्स में इसको टैंक को क्या कर सकता है, एम्प्टी कर सकता है। तो बताना है कि अगर टैंक एम्प्टी है इनिशियली तो how much time will both taps take to fill the tank with leakage. कह रहा है टैंक खाली है, टैंक खाली है, तीनों आप दोनों टैप्स को ऑन कर दो और लीकेज भी है, अगर तीनों एक साथ ऑपरेट कर रहे हैं तो बताना है कितना टाइम लगेगा इसको भरने में। तो let's understand this particular question. पहला अप्रोच एलसीएम लेके आप चलो। अगर आप एलसीएम अप्रोच से चलते हो तो आप क्या कहोगे, आप कहोगे टेन, ट्वेंटी और फोर्टी का एलसीएम मैं मान सकता हूँ फोर्टी। अगर मैंने फोर्टी माना तो आप बताओ एक ही कहानी क्या हो जाएगी। मैं बार बार यूनिट नहीं लिख रहा हूँ, फोर यू नहीं लिखना आप। ए आ जाएगा फोर्टी अपॉन टेन फोर, बी आपका कितना आ जाएगा, आपका हो गया forty upon two, forty upon twenty, ये टू आ गया। सी आपका कितना आ जाएगा, आपको हो गया सी जो मैंने टैंक बोला है जिसको बोलते हैं लीकेज बोल रहे हैं बेसिकली, तो लीकेज कितना आएगा आपका forty upon forty minus one. इसको माइनस में इसलिए लिख रहा हूँ बिकॉज ये एम्प्टी कर रहा है। अब आप क्या कहोगे कि अगर तीनों एक साथ ऑपरेट करेंगे तो फोर और टू सिक्स और माइनस वन कितना बनेगा, फाइव, यानी फाइव यूनिट्स हो जाएगा पर मिनट अगर तीनों ऑपरेट करते हैं। फोर और टू सिक्स भर रहा है और वन लीक हो रहा है, फाइव हो गया। अब आप सिंपल सी बात बोलोगे कि फोर्टी हमें भरा, इसको भरना है, तो आप कहोगे टोटल आपको पता है कि फोर्टी यूनिट्स भरना पड़ेगा, और अगर तीनों एक साथ ऑपरेट कर रहे हैं तो नेट फाइव यूनिट्स पर मिनट, तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी एट मिनट्स, एट मिनट्स लगेगा और एट मिनट्स आपने आंसर कहाँ दिया हुआ है, डी। आसानी से हम मार्क कर सकते हैं, कोई तकलीफ या समस्या नहीं होनी चाहिए। अच्छा, अब एफिशिएंसी रूट में अगर जाओगे तो वो आपको बिल्कुल एलसीएम रूट ही दिखेगा, कुछ नया नहीं दिखने वाला है, ठीक है। एफिशिएंसी रूट में कैसे होगा, आप कहोगे एफिशिएंसी रेशियो जो होता है वो रिवर्स टाइम रेशियो होता है, तो आप कहोगे वो कैसे मिलेगा, one upon ten ratio one upon twenty ratio one upon, यहाँ आपको ध्यान रखना कि माइनस लिखूंगा मैं लीकेज के साथ फोर्टी। अब जब आप करोगे एफिशिएंसी तो ये मिलेगा फोर, ये मिलेगा आपको टू, ये मिलेगा माइनस वन, ये एफिशिएंसी रेशियो हो गया। माइनस का मतलब, माइनस एफिशिएंसी का मतलब है कि नेगेटिव वर्क हो रहा है। अब आप सिंपल सी बात क्या कहोगे, आप कहोगे इसको कितना टाइम लगता है, टेन मिनट्स, तो टोटल जो वर्क यूनिट्स आते हैं वो आती है एफिशिएंसी इनटू टाइम, यानी मैंने कहा फोर्टी यूनिट्स हो गया, क्लियर, ऑल राइट। हमें क्या करना है, तीनों को कंबाइन करना है। तीनों को अगर कंबाइन करते हो एफिशिएंसी कितनी बनेगी, फाइव, और फाइव से फोर्टी लाने के लिए मुझे एट मिनट्स लगेंगे, तो आपने कहा एट। मेथड टू। तीसरा परसेंटेज का तरीका, आपने कहा ए जो है वो बनाएगा प्लस टेन परसेंट क्योंकि टेन मिनट्स में पूरा भर रहा है। बी कितना बनाएगा, फाइव परसेंट क्योंकि ट्वेंटी मिनट्स में पूरा भर रहा है। व्हाट अबाउट जो लीकेज है, लीकेज आपका फोर्टी मिनट्स में पूरा खाली कर रहा है तो माइनस टू पॉइंट फाइव परसेंट लिख दिया मैंने सब कुछ। अब तीनों को अगर आप कंबाइन कर दो तो आपको वैल्यू कितनी मिलेगी, ten five fifteen, fifteen minus two point five कितना हो गया, ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट, वो भी प्लस के साथ, तो यानी ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट पर मिनट ये भरेगा, इसकी वैल्यू वन बाई एट होती है, तो आंसर क्या हो गया आपका एट मिनट, ठीक है। सो आप खुद देखो इसको कि वैरायटी ऑफ थिंग्स से अगर आप इसको ट्राई करते हो, राइट, तो आप आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हो, मतलब कोई भी चैलेंज आपको यहाँ पर नहीं आने वाला है। तीन तरीके हो गए, क्या हम इसमें कुछ और भी सोच सकते हैं? बिल्कुल, ठीक है। अभी हमने किसी भी ऐसे मेथड की बात ही नहीं करी जो लॉजिक से ही खाली हो सकता है, क्योंकि ऑप्शंस कई बार बहुत पुअर दिए होते हैं। इस क्वेश्चन में ऐसा हो रहा है, जरा उसकी बात कर लेते हैं। आपसे मेरा छोटा सा सवाल है, और वो छोटा सा सवाल है कि अब मैं प्योरली लॉजिक पे आ रहा हूँ, जिसको हम अभी बोलेंगे रहमो मंत्रा, बेस्ड ऑन जो ऑप्शन दिए हैं उसके हिसाब से कुछ हम करने जा रहे हैं। आप मुझे बताओ कि यहाँ टेन मिनट्स लगते हैं ए को भरने में, टेन मिनट्स लगते हैं, बी को कितना लगता है भरने में? ट्वेंटी मिनट्स लगते हैं। अब आप मुझे बताओ कि अगर ए और बी खाली भरने का काम करेंगे तो टाइम क्या जो लगने वाला है वो फाइव मिनट से ज़्यादा होगा या नहीं? जो टाइम लगने वाला है अगर ए और बी दोनों एक साथ काम करें, ए प्लस बी का जो टाइम आने वाला है वो ग्रेटर देन फाइव मिनट्स होगा कि नहीं होगा? यस, कैसे मैं सोच रहा हूँ, देखो अगर ए बी दस मिनट में भरता और बी भी टेन मिनट्स में भरते तब दोनों मिला के फाइव मिनट्स में भर पाते, लेकिन एक टेन मिनट है और एक ट्वेंटी मिनट है, तो डेफिनेटली जो टाइम आने वाला है अगर ए प्लस बी एक साथ भर रहे हैं तो उसको पाँच मिनट से ज़्यादा लगेगा, पाँच मिनट से ज़्यादा लगेगा ए और बी को अकेले भरने में इसको। यहाँ तो सी कुछ बाहर भी फेंक रहा है, बाहर फेंक रहा है तब तो सोच ही लो आप, वैसे इसी से आंसर आ चुका है, ठीक है, कि ए प्लस बी अगर खाली भर रहे होते तो पाँच मिनट से ज़्यादा लगते, यहाँ सी खाली भी कर रहा था तो टाइम और ज़्यादा लगेगा, तो आंसर तो डी ही है। खाली अगर यही पूछ लेते आपसे कि बताओ ए और बी भरने में कितना टाइम लगेंगे तो भी फाइव मिनट से ज़्यादा ही आता, क्योंकि जब दोनों टेन और टेन होते तब इनको फाइव मिनट्स लगते। तो ये लॉजिक से भी आंसर सीधा मार्क कर सकते हो, इसमें आपको कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं है। तो जस्ट मेक श्योर कि keep on thinking in questions, सोचते रहो बस, ठीक है। देखो ये सवाल क्या कह रहा है आपसे, कह रहा है चार फोर टैप्स हैं आपके पास और वो एक सिस्टर्न को यानी एक टैंक को भर रहे हैं, कितने समय में, वन टू थ्री सिक्स आवर्स में, ये आपको दिया हुआ है। और कह रहा है अगर सारे टैप्स को खोल दिया जाए एक साथ साइमल्टेनियसली तो बताना क्या है कि cistern can be filled in how many minutes, कितने मिनट में इसको हम भर सकते हैं। देखो सबसे पहले चीज़ तो आपको ये अंडरस्टैंड करनी है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कि अप्रोच यहाँ क्या लगाएंगे। आप सोच सकते हो एलसीएम अप्रोच, राइट। पहले तो चारों का एलसीएम क्या होगा, सिक्स, तो आपको ये आ जाएगा वन यूनिट पर आवर, राइट। ये कितना आ जाएगा, वन यूनिट पर आवर आएगा नहीं, अगर आपने सिक्स यूनिट वर्क माना है टोटल सिक्स यूनिट्स, तो आपका पहला वाला देगा सिक्स यूनिट पर आवर, दूसरा देगा थ्री यूनिट्स पर आवर, तीसरा देगा टू यूनिट्स पर आवर। सिक्स से डिवाइड कर रहा हूँ, six by one, six by two, six by three, ऐसे आ जाएगा सिक्स थ्री टू वन। इसका सम करो six three nine two eleven and one twelve, यानी आपको क्या आ रहा है कि एक घंटे में अगर हम बात करते हैं तो ट्वेल्व यूनिट से लोग भर देंगे। सो, है कितना भरना, सिक्स यूनिट ही, ट्वेल्व यूनिट वन आवर में हो जाएगा, तो थर्टी मिनट्स में कितना हो जाएगा आपका, थर्टी मिनट में आपके सिक्स यूनिट हो जाएंगे। यह है मेथड वन। मेथड टू आप परसेंटेज के टर्म में सोच सकते हो, एक घंटे में पूरा यानी हंड्रेड परसेंट, दो घंटे में पूरा यानी एक घंटे में कितना फिफ्टी परसेंट, यहाँ देखो तीन घंटे में पूरा यानी एक घंटे में कितना thirty three point three three percent, six hours में पूरा तो एक घंटे में कितना वन बाई सिक्स यानी sixteen point six seven percent, अब अगर इनको आप जोड़ोगे तो एक घंटे में चारों के द्वारा कितना हो रहा है, आप कहोगे ये मिला के 50 हुआ, 50 50 100 और 100 कितना हो गया 200%। 200% हो गया कितनी देर में, 1 आवर में। हमें कितना चाहिए भरने के लिए, 100%। तो 100% के लिए टाइम कितना लगेगा, 100% के लिए टाइम कितना लगेगा, सिंपली 30 मिनट्स। कितना टाइम लगेगा, that's very simple to understand कि आपको 30 मिनट्स लग जाएंगे, जिसमें आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए, आसानी से आप देख सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कह रहा है पाइप ए जो है एक टैंक को 10 मिनट्स में भर सकता है और पाइप बी उसको एम्प्टी कर सकता है 15 मिनट में। अगर कह रहा है कि दोनों पाइप्स को ओपन कर दिया जाए एक एम्प्टी टैंक में, तो बताना क्या है, कोई टैंक एम्प्टी है और दोनों पाइप को एक साथ खोल दिया गया तो कितने टाइम में ये भर जाएगा, ये हमें निकालना है, राइट। अब देखो सिंपल सी बात क्या है, इसके करने का तरीका एलसीएम पहला ले लो। आप कहोगे एलसीएम मेथड लेंगे तो हम कहेंगे एलसीएम इसका आएगा 10 और 15 का कितना, कितना आएगा, 30 आएगा। सो आप कहोगे ए कितना हो गया, ये हो गया आपका 2, या 2 हुआ, 30 बाई 10 कितना हो गया, 3 हो गया। बी कितना आ गया, एम्प्टी वाला केस है तो आप कहोगे 15 है, ये माइनस टू बोलेंगे इसको सीधे, ताकि माइनस लिख लो गलती ना हो। अब अगर आपने इन दोनों को मिला लिया तो क्या मिल रहा है, 1 यूनिट्स। सो 30 यूनिट्स भरना है, नेट कितना आ रहा है 1, तो कितना लगेगा आपको, 30 मिनट लग जाएगा। पहला method. Method 2 efficiency. Efficiency में आप कहोगे ए रेशियो बी की अगर एफिशिएंसी लिखना है तो टाइम का रिवर्स होगा, और अगर आप टाइम का रिवर्स लिखोगे तो ये वैल्यू हो जाएगी 3 और ये वैल्यू हो जाएगी 2। मैं 15 रेशियो 10 कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ माइनस टू मैंने जानबूझ के लिखा है क्योंकि यहाँ पर चक्कर जो है वो आपको पता है क्या है, एफिशिएंसी इसके नेगेटिव है। ये आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में कि 10 मिनट्स लगाता है तो टोटल वर्क कितना हो गया, 30 यूनिट्स। टाइम और एफिशिएंसी का प्रोडक्ट, और इन दोनों को अगर आपने जोड़ दिया तो 1 यूनिट मिलेगा, तो 1 यूनिट से आपको कितना लगेगा, 30 मिनट्स। मेथड 2 हो गया। परसेंटेज लगाना है लगा लो। आप कहोगे ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1/10 को बोलते हैं 10 परसेंटेज। बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, आपको पता है कि minus six point six seven percent हो जाएगा, और वो भी आउटलेट है इसलिए एम्प्टी कर रहा है। तो ए और बी को अगर साथ में जोड़ दोगे आप तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, 3.33% आ जाएगी। ये वैल्यू क्या होती है, 1/30 के बराबर होती है, तो आंसर कितना हो गया, 30 minutes. Whatever you use you can get the answer बिना किसी चैलेंज के। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि पाइप ए और बी क्या है, फिलिंग पाइप्स हैं, और जो आपका पाइप सी है वो आपका एम्प्टिंग पाइप है। देखो ड्रेन पाइप को एम्प्टिंग पाइप भी बोल सकते हैं, लीक पाइप भी बोल सकते हैं, तो ये नाम ध्यान रखना, एम्प्टिंग पाइप का मतलब जो खाली कर रहा है। तो कह रहा है कि फिलिंग पाइप्स हैं और सी आपका एम्प्टिंग पाइप है। ए और बी कह रहा है इसको फिल कर सकते हैं 72 और 90 मिनट्स रेस्पेक्टिवली।
और कह रहा है जब तीनों को ओपन किया जाता है एक साथ तो टैंक जो है आपका टू आवर्स में फिल हो जाता है। तो हमें बताना क्या है कि ए और बी अगर एक साथ खोले गए हैं ट्वेल्व मिनट्स के लिए, they are open for twelve minutes, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है, और फिर इनको क्लोज कर दिया गया है और अब सी को खोल दिया गया है, तो बताना है कि जो टैंक है वो कितने समय में एम्प्टी हो जाएगा। मतलब जितना भी ए और बी ने भरा ट्वेल्व मिनट्स में, सी उसको कितने कितनी देर में खाली कर देगा, ये हमें बताना है। तो देखिए इसमें फिर से एलसीएम तरीका लगा सकते हैं। आप कहोगे ए और बी की वैल्यूज दी हैं सेवेंटी टू और नाइन्टी, तो अगर मैं इसकी एलसीएम निकालने की कोशिश करूं तो सेवेंटी टू और नाइन्टी का एलसीएम कितना आएगा, थ्री हंड्रेड सिक्सटी। ये होता है आपका थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी। तो आप सिंपल से कहोगे कि ए जो है थ्री सिक्सटी बाई सेवेंटी टू निकालोगे तो आपको मिलेगा फाइव, बी जो है वो थ्री सिक्सटी अपॉन नाइन्टी आपको कितना देगा, that will give you four. C के बारे में कुछ पता नहीं है, लेकिन उन्होंने ये बता दिया है कि अगर ए बी सी तीनों खुले तो दो घंटे लगते हैं। अगर दो घंटे लग रहे हैं तो क्या आप यहां से मुझे बता सकते हो कि पर आवर या पर मिनट एक्चुअली कितनी फिलिंग हुई है नेट। सी की वैल्यू जो भी होगी माइनस एक्स होगी, minus x units per minute, ठीक है, ये five unit per minute, four unit minus x. तो आप कहोगे थ्री सिक्सटी है, दो घंटे में पूरा टैंक फिल हुआ है, सो इफ टू आवर्स में पूरा कंप्लीट फिल हुआ है, तो क्या मैं इसको अगर मैं डिवाइड करूँ वन ट्वेंटी से तो मुझे मिलेगा थ्री, मिलेगा कि नहीं पर मिनट? यस, वन ट्वेंटी थ्री सिक्सटी से डिवाइड करो, थ्री सिक्सटी को वन ट्वेंटी से थ्री आ गया, तो आप कहोगे फाइव प्लस फोर माइनस एक्स की वैल्यू अगर थ्री के बराबर है तो एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई कि नहीं? एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई। एक्स की वैल्यू अगर सिक्स आ गई तो आपको ड्रेन पाइप के बारे में पता चल गया कि ड्रेन पाइप की जो कैपेसिटी है, ध्यान से देखना, ड्रेन पाइप की जो कैपेसिटी है वो कितनी है, सिक्स है। अब आप कहोगे कि ए और बी जाके भर रहे हैं, ए और बी ने कितना भरा, ट्वेल्व मिनट तक भरा, सो ट्वेल्व से ए और बी अगर भरेंगे तो नौ भरेंगे, twelve into nine one zero eight भरेंगे। इसको सी को अगर खाली करना है, सी की कैपेसिटी क्या है, सिक्स की है, तो आप डिवाइड कर लो यहाँ से, तो कितना आ गया आपका एटीन मिनट्स यहाँ से कैलकुलेट होके आ गया eighteen minutes, right. Coming to second method जो आपका एफिशिएंसी का रूट है, एफिशिएंसी का रूट है वो आप देखो ध्यान से। एफिशिएंसी के रूट में आप कैसे सोचोगे, देखिए आपको पता है कि कम से कम इन दोनों की अगर आप बात करोगे तो इन दोनों का टाइम रेशियो आपको पता है, इन दोनों का टाइम रेशियो कितना पता है, एटीन फोर ज़ा एटीन फाइव ज़ा, फोर रेशियो फाइव, टाइम रेशियो पता है, तो इनका एफिशिएंसी रेशियो मुझे पता है फाइव रेशियो फोर, रेशियो एक है जो माइनस एक्स है नहीं पता। फिर आपने कहा इसको कितना टाइम लग रहा है, आपने कहा सेवेंटी टू मिनट, या इसको कितना टाइम लग रहा है नाइन्टी मिनट्स। यहाँ से efficiency into time work unit आपको मिल जाएगी थ्री सिक्सटी यूनिट्स।
क्लियर मिला कि नहीं मिला? अच्छा, क्वेश्चन में एक चीज़ आपको और भी दिया हुआ है कि इनकी जो कंबाइंड एफिशिएंसी है, अगर आप उसको ज़रा थोड़ा सोचने की कोशिश करें तो 360 यूनिट टोटल अगर वर्क है, 360 यूनिट अगर टोटल वर्क है, तो यहाँ पर वही दो घंटे के हिसाब से आप निकालोगे तो आपको वही मिलेगा कि थ्री यूनिट्स आना चाहिए नेट। थ्री देखते ही आपने कहा कि ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस सिक्स। अब जरा एक बात बताओ मुझे कि ए और बी की जो कंबाइंड एफिशिएंसी है वो कितनी है, नाइन है या नहीं है? इसकी एफिशिएंसी कितनी है, माइनस सिक्स है। आप खुद देख के कहोगे कि इसकी जो एफिशिएंसी है, इसकी जो एफिशिएंसी का रेशियो आपस में दिया हुआ है, अगर ये नाइन रेशियो माइनस सिक्स है तो टाइम रेशियो क्या होगा? Essentially you can say it is three ratio two. तो टाइम रेशियो क्या होगा, टू रेशियो थ्री होना चाहिए। मतलब ये वैल्यू अगर ट्वेल्व मिनट्स है, देखो टाइम में नेगेटिव लिखने की जरूरत नहीं है, वो तो आपकी अंडरस्टैंडिंग है कि खाली करने में कितना टाइम लगेगा, पॉजिटिव वैल्यू पूछ रहा है आपसे। तो टू अगर, अगर ये एफिशिएंसी रेशियो है ए बी का मिला के सी से, तो टाइम रेशियो टू रेशियो थ्री हो गया। तो ये अगर ट्वेल्व मिनट्स है टू पार्ट्स, तो थ्री पार्ट्स कितना हो गया आपका, एटीन मिनट्स। तो कोई हार्म नहीं है, आप सीधे इस अप्रोच से कर लो, एलसीएम अप्रोच से, that's not harmful, you can easily do it. Percentage यहाँ अगर आप लगा रहे हो तो आपको थोड़ा सा केयरफुल होना पड़ेगा। केयरफुल इसलिए होना पड़ेगा कि कहीं आप गलती ना कर बैठो। अब, अब देखिए यहाँ पर परसेंटेज जो मेथड है आपका 72 और 90 की वजह से कॉम्प्लेक्स हो जाएगा। वन अपॉन सेवेंटी टू आपको नहीं पता, ठीक है, वन अपॉन नाइन्टी आपको पता है, लेकिन it will make little complex, फिर बाद में 12 से मल्टीप्लाई करना। सो आई वुड से कि इन दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन, एक क्वेश्चन इतना आसान है, परसेंटेज वैल्यूज फ्रैक्शनल स्टैंडर्ड नहीं दिए हुए हैं, you can skip percentage approach here, it will take more time. So आपको अस्त्र सारे दे रहा हूं मैं, राइट, बट कहीं कहीं क्या होगा कि परसेंटेज शायद आपको आसानी से लगेगा कि नहीं, it will consume more time, तो आपको वहां पर स्किप करना है, परसेंटेज नहीं यूज करना है, क्योंकि one upon seventy two will be complex thing for you, ठीक है। देखिए क्वेश्चन कह रहा है आपके पास एक टैंक है जिसको फिल किया जा सकता है पाइप एक्स के द्वारा दो घंटे में और पाइप वाई के द्वारा सिक्स आवर्स में। ऑलराइट, आपको एफिशिएंसी रेशियो पता चल गया यहाँ पर एक्चुअली एक्स और वाई का, यहाँ टू आवर्स यहाँ सिक्स आवर्स, तो आप कहोगे three ratio one efficiency ratio है, नीड पड़ेगी तो यूज़ करेंगे। फिर कह रहा है टेन ए एम पे आपने पाइप एक्स को ओपन किया, पता ना है at what time will tank be filled if pipe Y was open at eleven A M. Pipe Y को क्या किया है हमने, इलेवन ए एम पे ओपन किया है। आप सिंपल सी एक बात अगर ध्यान से यहाँ समझने की कोशिश करो तो ये आपको दिया हुआ है कि थ्री रेशियो वन आपका एफिशिएंसी रेशियो हो गया, सिंपल, एक्स और वाई का। तो अगर मैं वर्क यूनिट निकालना चाहता हूँ तो आप कहोगे कि थ्री यूनिट से अगर दो घंटे लगते हैं तो टोटल कितना काम है, सिक्स यूनिट का।
Right, that's, that's what the work is. Okay, कि छः यूनिट में भर जाएगा पूरा। मैंने छः यूनिट आकर टोटल वर्क यूनिट निकाल लिया। अब कह रहा है कि आपने पहले क्या खोला, पाइप एक्स को, फिर आपने खोला पाइप वाई को। आप मुझे बताओ पहला चीज़ कि अगर केवल पाइप एक्स खुला हुआ है तो टू आवर्स में पूरा भर देगा ये। टू आवर्स में अगर ये पूरा भर देगा, so I am just asking a simple question कि टेन ए एम पे खुला है तो अगर खाली पाइप एक्स होता तो ट्वेल्व पी एम पे ये पूरा पूरा भर जाता खाली एक्स से। लेकिन यहाँ तो दिया है कि वाई भी है, वाई भी खुल गया इलेवन पे, तो ये दोनों ऑप्शंस एब्सर्ड हैं। ट्वेल्व के बाद नहीं जाना है, ट्वेल्व के पहले ही भर जाएगा, राइट। अब आपको एक बात बतानी है कि केवल एक्स होगा तो थ्री एफिशिएंसी होगी, एक्स प्लस वाई दोनों अगर आ गए तो एफिशिएंसी मिला के फोर हो गई, क्लियर। अब मुझे बताओ आप कि पहले एक घंटे केवल एक्स ने अकेले किया, कोई समस्या नहीं है। अगला अगर एक घंटा अकेले एक्स को मिलता तो एक्स अकेले इसको भर देता, लेकिन अब मेरे पास एक्स प्लस वाई है, एफिशिएंसी फोर बाई थ्री है, तो टाइम कितना लगेगा, three by four of one hour, मतलब अगले घंटे का पूरा नहीं लगेगा, थ्री फोर्थ ही लगेगा। तो ये आंसर हो जाएगा one hour forty five minutes लगेंगे स्टार्ट से इसको भरने में। One hour forty five minute का मतलब क्या है, टेन ए एम पे अगर एक्स खुला था, इलेवन ए एम पे आपका वाई खुला हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, ठीक है, गेटिंग माई पॉइंट और नॉट। तो जो अगला घंटा है उसमें एक्स और वाई दोनों है, therefore one hour forty five minutes is the right answer. Clear, that is the best approach. Efficiency के टर्म में आपको सोचना है, मैंने बोला थ्री रेशियो वन। अब आपको पता है जब एक्स प्लस वाई आ गए तो एफिशिएंसी फोर हो गई है, अगर फोर हो गई है तो एफिशिएंसी फोर बाई थ्री हो गई है, टाइम थ्री बाई फोर होगा, three by four of one hour, X अकेले एक घंटे में कर देता, इसलिए आंसर क्या होगा इलेवन फोर्टी फाइव ए एम। बहुत आसान सवाल है, कुछ भी मुश्किल इसमें है ही नहीं है। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि दो पाइप्स हैं ए और बी, और वो टैंक को सिक्सटी मिनट और सेवेंटी फाइव मिनट में भर सकते हैं, और एक आपका आउटलेट भी है सी। कह रहा है ए बी और सी जो है अगर एक साथ खोले जाते हैं तो टैंक क्या होगा, फिफ्टी मिनट्स में फुल हो जाएगा। बताना है how much time will be taken by C to empty the full tank. आपसे एक छोटा सा सवाल है कि यहाँ पर आउटलेट पाइप सी की बात कर रहा है और यहाँ बात कर रहा है कि टैंक फिफ्टी मिनट में फुल हो जाएगा। आप सिंपली इसमें एलसीएम सोचो, राइट। तीसरा अननोन है, एलसीएम सोचेंगे क्वेश्चन आपका आसानी से होगा। कैसे, थ्री हंड्रेड एलसीएम निकलेगा इन दोनों का, सिक्सटी और सेवेंटी फाइव का। तो आप कहोगे ए की बात करेंगे तो आ जाएगा फाइव यूनिट्स थ्री हंड्रेड बाई सिक्सटी, बी की बात करेंगे थ्री हंड्रेड बाई सेवेंटी फाइव आपका फोर हो गया। अगर मैं सी की बात करूं जिसके बारे में भी मुझे कुछ पता नहीं है बट निकल जाएगा, क्योंकि A plus B plus C का इन्होंने दिया हुआ है कि फिफ्टी मिनट्स लगते हैं, तो थ्री हंड्रेड मिनट अगर मैंने एलसीएम माना है तो सिक्स हो गया कि नहीं। तो ये अगर फाइव हुआ, ये अगर फोर हुआ, नाइन हुआ, तो ये वैल्यू कितनी आ गई, माइनस थ्री आ गई, सी की वैल्यू भी निकल गई, A plus B plus C six होना है, तो ये माइनस थ्री हो गया। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपसे कि how much time will C take to empty. आप कहोगे तीन सौ यूनिट्स या तीन सौ यूनिट आपका वर्क है और थ्री यूनिट से अगर एम्प्टी करना है तो क्या आपको हंड्रेड मिनट्स लगेंगे या नहीं।
यस, सो हंड्रेड मिनट लगेंगे तो इसका ऑप्शन क्या सही होगा? A. That's very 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 simple, इसमें कुछ भी ऐसा मुश्किल सवाल है ही नहीं है, इसको आप आसानी से कर सकते हो, ठीक है। तो देखिए इसका हंड्रेड मिनट करेक्ट आंसर है, नथिंग कॉम्प्लेक्स। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है आपसे कि पाइप ए है वो एक टैंक को थ्री आवर में फिल कर सकता है, लेकिन एक लीकेज भी उसमें है, इसकी वजह से इसको थ्री एंड हाफ आवर्स लगते हैं टैंक को भरने में। तो बताना है how much time will the leakage take in emptying the tank if tank is filled initially. Tank अगर भरा हुआ है तो कितना टाइम लगेगा। पहला तरीका आप ऐसे कहोगे कि देखो पाइप ए थ्री आवर्स में टैंक को भर सकता है, ठीक है, तो पाइप ए का अगर मैं वन आवर का काम पूछूं तो वन बाई थ्री हो गया। लीकेज है तो मैं मान लेता हूं कि लीकेज एक्स आवर्स में टैंक को पूरा खाली कर देता है, तो आप कहते हैं माइनस वन अपॉन एक्स। ये हो गया लीकेज प्लस जो पाइप इसको फिल कर रहा है उसका नेट वन आवर का वर्क, और दिया हुआ है कि थ्री पॉइंट फाइव आवर्स में पूरा भर सकता है, तो ये वन अपॉन थ्री पॉइंट फाइव के बराबर हो गया। आप इसको लिख सकते हो सेवन अपॉन टू, तो ये बन जाएगा टू अपॉन सेवन। यहाँ से आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपको मिलेगा one upon x is equal to one upon three minus two upon seven. ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और सेवन माइनस सिक्स आपका वन हो गया। यहाँ से आपको एक्स कितना मिल गया, ट्वेंटी वन आवर्स। तो ये हो गया तरीका नंबर एक। क्या मिला आपको, तरीका नंबर एक। ऑलराइट, चलते हैं अब देखते हैं तरीका नंबर दो क्या है। देखिए तरीका नंबर दो अगर आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में पूछना है तो मैं आपको थोड़ा सा बहुत लॉजिकल समझाऊंगा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में। आपको अगर एलसीएम से करना है तो आप एलसीएम मान के भी इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, राइट, कि मे बी आप वर्क को मान लो कितना, समथिंग एनीथिंग वन जीरो फाइव यूनिट्स मान लो, राइट। अगर आप वर्क को वन जीरो फाइव यूनिट्स मानोगे तो आपको कैसे मिलेगा सवाल देखो, आप कहोगे थ्री आवर्स में पाइप फिल कर सकता है, तो जो फिलिंग पाइप है फिलिंग वाला, तो ये थर्टी फाइव इंटू थ्री है, तो ये थर्टी फाइव यूनिट्स हो जाएगा पर, पर आवर, ठीक है। आपका टोटल जो है वो कितना होगा, थ्री पॉइंट फाइव से अगर आप डिवाइड करोगे तो ये आपको थर्टी दे देगा। तो फिलिंग थर्टी फाइव है, टोटल थर्टी है, तो जो आउटलेट या लीक है वो लीक कितना हो जाएगा आपका माइनस फाइव, तभी थर्टी फाइव माइनस फाइव थर्टी मिलेगा। लीक अगर माइनस फाइव है तो one zero five upon minus five कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन सीधा निकल आया। तो आप एलसीएम अप्रोच से भी निकाल सकते हो, जहां पर एलसीएम आपको ध्यान रखना है कि थ्री और थ्री पॉइंट फाइव पे फोकस करना है, राइट। सो बेहतर है कि आप वन जीरो फाइव ले लो, टेन पॉइंट फाइव लोगे तो डेसिमल में रहेगी वैल्यू, वन जीरो फाइव ले लो, है ना, थ्री और थर्टी फाइव का एलसीएम, और फिर आप सॉल्व कर लो, आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। मैं आपको इसका एक बहुत लॉजिकल अप्रोच बताऊंगा जिसको आपको बहुत बेहतर तरीके से समझना है और वो बहुत इफेक्टिव है। आपसे मेरा छोटा सवाल है कि पाइप ए अगर केवल इस टैंक को भर रहा होता तो तीन घंटे में भर जाता, लेकिन चूंकि एक लीक भी है, लीक रहा है, हाउ मच टाइम लेगा अगर ये कि लीकेज जो है वो भी खाली करने में कितना टाइम लगेगा अगर टैंक पूरा भरा हुआ है तो। कह रहा है लीक की वजह से साढ़े तीन घंटे लगे। मेरा एक छोटा सवाल है कि थ्री एंड हाफ आवर्स क्यों लगे? आप कहोगे कि अगर लीक नहीं होता तो ये पूरा टैंक थ्री आवर्स में भर जाता, भरता कि नहीं भरता, राइट? लीक नहीं होता तो। लेकिन लीक होने की वजह से क्या हुआ होगा कि पहले तीन घंटे बाद की अगर सिचुएशन में बोलूं तो लीक की वजह से काफी पोर्शन, लेट से इतना पोर्शन लीक हो गया तीन घंटे में। सो तीन आवर्स में इतने की डेफिशिएंसी आ गई कि नहीं आ गई? ऑलराइट। अगले आधे घंटे में क्या होगा, अगले आधे घंटे इस फिलिंग टैंक को एक्स्ट्रा काम करना पड़ रहा है, फिलिंग पाइप को एक्स्ट्रा काम करना पड़ रहा है। उसमें क्या करेगा वो, इसकी भरपाई करेगा। उस अगले आधे घंटे में क्या होगा कि ये लीक थोड़ा पानी और निकालेगा, थोड़ा पानी और निकालेगा, लेकिन अगले आधे घंटे में नेट क्या हो जाएगा कि ये टैंक फिर से पूरा भर जाएगा। तो क्या मैं ऐसा बोल सकता हूं कि लीक ने जितना 3.5 आवर्स में निकाला, यहां लीक लिख रहा हूं और यहां पाइप लिख रहा हूं, कि लीक ने जितना 3.5 आवर्स में निकाला, इस पाइप ने उसको 0.5 आवर्स में मेकअप कर दिया। अगर नहीं करेगा तो साढ़े तीन घंटे में टैंक नहीं भरेगा। आप इमेजिन करो कि लीक तो शुरुआत से है, थ्री एंड हाफ आवर्स लगे। मैं आपसे ये बोल रहा हूं कि पाइप ने अगर 3.5 आवर काम किया, लीक ने अगर 3.5 आवर काम किया, तो पाइप का जो तीन घंटे का काम है वो इक्विवेलेंट है पूरे टैंक को भरने के। तो पाइप का जो एक्स्ट्रा पॉइंट फाइव का काम है वो क्यों है? क्योंकि लीक ने 3.5 आवर्स तक ऑपरेट किया। क्लियर? तो ये सेम वॉल्यूम के करस्पॉन्डिंग लीक का टाइम है और पाइप का टाइम है। तो टाइम रेशियो अगर आप यहां से निकालोगे तो आपको सेवन रेशियो वन मिलेगा। तो जो एफिशिएंसी रेशियो है, एफिशिएंसी ऑफ लीक और एफिशिएंसी ऑफ पाइप, वो वन रेशियो सेवन बनेगा। अब मुझे आप बताओ कि केवल अगर पाइप है तो वो लगाता है थ्री आवर्स इसको भरने में, उसी वॉल्यूम को खाली करने में लीक कितना टाइम लगेगा? अगर एफिशिएंसी वन बाई सेवन तो टाइम सेवन टाइम्स लगेगा, ट्वेंटी वन आवर, जो कि ए ऑप्शन है। ये जो तरीका मैं बता रहा हूं ये जब तक समझ में नहीं आएगा आगे मत बढ़ना, इसको अच्छे से सोच के समझो क्योंकि ये बहुत लॉजिकल है। 3.5 आवर्स में लीक ने जितना भरा, जितना निकाला, पाइप ने हाफ एन आवर में कवर किया होगा, तभी थ्री एंड हाफ आवर में टैंक भर गया। बस इतना लॉजिक क्लियर है। एफिशिएंसी रेशियो पता है, ये कोई इक्वेशन इक्वेशन कोई एलसीएम एचसीएफ कुछ नहीं करना है, सीधा आंसर आ जाएगा आपका, क्योंकि रेशियो मिल गया आपको। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आएगा। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक टैप है, वो एक टब को फिल कर सकता है टेन आवर्स में, और कह रहा है कि जब इसको खोला गया तो पाँच घंटे के बाद ये पता चला कि एक स्मॉल आउटलेट है बॉटम में, उस टब में वो खुला रह गया है और जिससे पानी लीक हो रहा था। तो उम्मीद ये थी कि फाइव आवर्स में फिफ्टी परसेंट भर जाएगा, बट ऑब्वियसली लीक हुआ है तो लीक ने काफ़ी कुछ निकाल भी लिया है।
फिर कह रहा है कि it was then immediately close, फिर हमने इसको इमीडिएटली क्लोज कर दिया जब पता चला तो। तो फिर कह रहा है it took seven hours to fill the tub after closing the outlet. So outlet close करने के बाद सेवन आवर्स लग गए इसको भरने में। तो बताना हमें क्या है कि what will be the time taken by the outlet to empty the full tub of water. वही आउटलेट अगर एक भरे हुए टब को खाली कर रहा होता तो कितना टाइम लगता। सिंपल सी बात बताओ आप, जो काम दस घंटे में होना था, ऐसे आप समझ सकते हो कि अगर बाद में उसको सेवन आवर्स और लगे, ऑलराइट, तो एक बात बताओ मुझे कि ये जो एक टैप है जो भर रहा है, इसने टोटल कितने घंटे काम किया? शुरू में पांच, फिर सात, बारह घंटे लगे कि नहीं लगे इसको? यस, यूजुअली दस घंटे लगते हैं लेकिन यहाँ बारह लगे। वो दो घंटे इसको जो एक्स्ट्रा लगे उसमें इसने कितना भरा होगा? ट्वेंटी परसेंट। इसका मतलब वो जो फाइव आवर्स का टाइम आपने दिया था उस फाइव आवर्स में ट्वेंटी परसेंट लीक ने खाली किया होगा, इसीलिए इनको दो घंटा ज्यादा चल के बीस परसेंट भर के भरपाई करनी पड़ी। लीक कितने टाइम तक खुला था? पांच घंटे तक। तो आप मुझे बता सकते हो कि लीक की कैपेसिटी कितनी हो गई? Minus four percent per hour. तो how much time will it take to completely empty a full tank? आपको हो गए twenty five hours, because twenty five into four कितना होता है? हंड्रेड परसेंट। तो आंसर क्या हो गया? बी। ये तो मैंने इतना समझाने के लिए बोला आपको, अब मैं दूसरे तरीके से समझा रहा हूँ। आप सिंपल सी बात ये बोलोगे कि फाइव आवर्स में जो दो घंटे इनको एक्स्ट्रा लगे, that must be equivalent to, अगर मैं ये लिख रहा हूं यहां पर कि ये आपका पाइप है और ये आपका लीक है, दो घंटे एक्स्ट्रा लगे पाइप को, तो ये दो घंटे का इनका जो टाइम होगा that must be equivalent to जितना एग्जिट ने, आउटलेट ने पांच घंटे में खाली किया होगा। क्लियर है नॉट? समझ रहे हो? तो क्या इनकी एफिशिएंसी का रेशियो फाइव रेशियो टू है? Yes, that's, that's the efficiency ratio five ratio two. या मैं कह सकता हूं कि इनका टाइम रेशियो क्या है? टू रेशियो फाइव है। यस, है कि नहीं है? जो ये पांच घंटे में इसने खाली किया लीक ने, उसी को भरने के लिए दो घंटे एक्स्ट्रा लगे पाइप को। क्लियर है नॉट? तो जो ये टाइम रेशियो मैंने आपके सामने लिखा हुआ है, जो टाइम रेशियो मैंने आपके सामने लिखा हुआ है, मैं उसी से आपसे पूछने की कोशिश कर रहा हूं कि क्या आप एफिशिएंसी रेशियो के बारे में भी सोच सकते हैं या नहीं। यस, आप कहोगे आप कि ये अगर टेन डेज लगाता है तो फाइव टाइम्स एफिशिएंसी की सोचने की जरूरत ही नहीं है। टू रेशियो फाइव अगर टाइम रेशियो हो गया सेम वॉल्यूम का, तो ये अगर लगाता है टेन आवर्स, टू इंटू फाइव, तो ये फाइव इंटू फाइव लगाएगा, ट्वेंटी फाइव आवर्स हो गया। सीधा लॉजिकल है, इसमें कोई एलसीएम लगाने की जरूरत नहीं है, आप बस क्वेश्चन को देखो, समझो और आंसर लगा दो। That's how you can do it without any problem.
देखिए सवाल क्या कह रहा है, दो टैप्स हैं एक्स और वाई, ये एक वाटर टैंक से फिक्स्ड हैं और कह रहा है अगर केवल एक्स ओपन किया गया है तो ये ड्रेन आउट करता है पूरे टैंक को, भरे हुए टैंक को 20 मिनट्स में, 5% पर मिनट। और ये कह रहा है अगर एक्स और वाई दोनों ओपन किए गए हैं तो ये क्या है, then they drain out the full tank in 15 minutes. Clear. अब देखो कम टाइम में ही ड्रेन आउट हो गया, इसका मतलब वाई भी क्या है, ड्रेन पाइप है। यहाँ ये लिखा नहीं हुआ था कि दोनों क्या है, ड्रेन पाइप हैं या फिर इनलेट पाइप्स हैं, टैप्स हैं, नहीं पता था, लेकिन यहाँ लिखा हुआ है कि एक्स को ओपन किया गया तो ये ड्रेन आउट कर देता है तो एक्स ड्रेन पाइप हो गया। फिर जब वाई को ओपन किया गया है तो देखो जल्दी ड्रेन हो रहा है, 15 मिनट में ही हो गया पूरा, इसका मतलब वाई भी ड्रेन पाइप है, दोनों एग्जिट पाइप्स हैं, दोनों निकाल रहे हैं पानी। पूछ भी रहा है आगे कि अगर केवल वाई को ओपन किया जाएगा तो how long does it take to drain out the full tank of water. Alright, कितना टाइम लगेगा उसको ड्रेन आउट करने में पूरा। तो देखो क्या करना है आपको इस क्वेश्चन में, एलसीएम अप्रोच लगा सकते हो, परसेंटेज अप्रोच भी लगा सकते हो। जैसे परसेंटेज से देखते हैं पहले, आप कहोगे एक्स की बात करें तो 20 मिनट्स लगते हैं यानी 5% पर मिनट। एक्स प्लस वाई की बात करें तो 15 मिनट लगता है यानी 6.67% पर मिनट, है कि नहीं है? तो अगर मैं केवल वाई की बात करूं तो क्या ये 1.67% मिला, क्या ये वन अपॉन सिक्सटी होता है, तो क्या आंसर 60 होगा? यस, पहला मेथड। दूसरा मेथड क्या है, आप कहोगे कि x और x प्लस वाई का मैं टाइम रेशियो लिख सकता हूँ, कितना है ये, अगर 1 है तो यहाँ टाइम कितना लग रहा है, सॉरी अगर आप 5 से डिवाइड करोगे तो ये फोर रेशियो थ्री आएगा टाइम रेशियो। अगर ये टाइम रेशियो है तो एफिशिएंसी रेशियो क्या है, थ्री रेशियो फोर। तो अगर x की एफिशिएंसी 3 है तो y की एफिशिएंसी कितनी है, 1 है। तो अगर आपका एफिशिएंसी रेशियो थ्री रेशियो वन है तो क्या आपको टाइम रेशियो पता चल गया, क्या आपको टाइम रेशियो पता चल गया कि टाइम रेशियो क्या होगा, ये जो 3 एफिशिएंसी लेके बैठा हुआ है और ये 1, तो टाइम रेशियो वन रेशियो थ्री होगा। इसको अगर 20 मिनट लगा तो इसको 20 टाइम्स 3 क्या लगेगा, 60 मिनट्स लगेगा। आपको अगर इसको एलसीएम अप्रोच से करना है तो एलसीएम अप्रोच से कर लो, क्या करना है आप 20 और 15 का एलसीएम क्या होता है, 30 यूनिट्स। तो वर्क को अगर आप 30 यूनिट्स मानते हो तो आप कहोगे एक्स कितना होगा, एक्स कितना होगा, क्या 30 यूनिट मानोगे एलसीएम यहाँ पर, नहीं 60 यूनिट्स मानो। 60 अगर मानते हो तो ये आपको देगा 3 यूनिट्स, एक्स प्लस वाई कितना देगा आपको 4 यूनिट्स, यहाँ से एक्स 3 हो गया, वाई आपका 1 आ गया, 60 यूनिट का वर्क है तो इसको कितना लगेगा, 60 मिनट्स। कुछ भी कर लो आसानी से आंसर आ जाएगा, नथिंग चैलेंजिंग, राइट, बिल्कुल ईजिली आप आंसर निकाल सकते हो। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि पाइप ए बी सी है वो एक टैंक को 30 आर, 40 आर, 60 आर में भर सकते हैं और कह रहा है ए बी सी इनको ओपन किया गया है 7, 8 और 10 पे। ए खुला है 7 ए एम पे, बी खुला है 8 ए एम पे, सी खुला है आपका 10 ए एम पे, उसी दिन सेम डे पर। तो बताना क्या है कि ये टैंक कब भर जाएगा, कब ये टैंक फुल हो जाएगा।
अब देखिए, अब सिंपल सी जो बात है आपको समझनी है, अगर आप ऑप्शन ध्यान से देखोगे सो टेन ए एम के बाद की अगर मैं बात करूं तो जो ऑप्शन दिए हैं ten P M, ten twenty, nine twenty, nine forty. तो बेसिकली हम ट्राई करते हैं कि जो हमारा टारगेट टाइम है जहां ये भर रहा है, मान लेते हैं दस पी एम पे भर रहा है, तो टेन पी एम पे देखो सी कितना ऑपरेट कर लेगा, टेन से टेन ट्वेल्व आवर्स, ये कितना ऑपरेट कर लेगा फोर्टीन आवर्स, ये कितना कर लेगा फिफ्टीन आवर्स। जरा देखते हैं कि क्या हो रहा है इस सिनेरियो में। अब देखो थर्टी, फोर्टी और सिक्सटी, इसमें अगर मैं यूनिट्स निकालूंगा, एलसीएम निकालूंगा तो वन ट्वेंटी आएगा। वन ट्वेंटी आएगा तो ये मिलेगा four units, thirty into four, forty into three, sixty into two, four three two मिल गया। अब फिफ्टीन इंटू फोर कितना यूनिट्स हो गया, आपको हो गया सिक्सटी यूनिट्स। फोर्टीन इंटू थ्री कितना हो गया, forty two units. Twelve into two कितना हो गया, ट्वेंटी फोर यूनिट। तो देखिए जरा इसका सम निकालो, जो हमने दस ए एम को टारगेट किया है तो दस ए एम पे कितना काम हो गया है, आपको हो गया वन ट्वेंटी सिक्स यूनिट्स काम हो गया। अगर वन ट्वेंटी सिक्स यूनिट काम हो गया तो हमें तो वन ट्वेंटी कराना था, नहीं काम पहले पूरा हो गया, यानी ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, इन दोनों में से कुछ सही है। अब इन दोनों में से क्या सही है कैसे पता करें? आप कहोगे ये तीनों मिला के नाइन यूनिट काम कर देते हैं एक घंटे में, मुझे सिक्स यूनिट माइनस करना है, यानी हाफ एन आवर से ज़्यादा माइनस करना पड़ेगा। आधे घंटे में साढ़े चार यूनिट करते हैं, यहाँ मुझे सिक्स यूनिट कम करना है तो आधे घंटे से ज़्यादा माइनस करना है, यानी आंसर क्या होगा नौ बीस। आप ऐसे सोच सकते हो कि देखो ट्वेल्व आवर्स ये जो वैल्यू है ना ten P M, ten P M में कितना माइनस करना है, आप कहोगे माइनस सिक्स अपॉन नाइन इतना माइनस करना है आवर्स। तो आप कहोगे ये वैल्यू कितनी है आप बताओ मुझे, तो ये आपका two by three hours. Two by three hour का मतलब होता है ये दस बज रहा है, माइनस फोर्टी मिनट्स माइनस करना है, फोर्टी मिनट्स माइनस करोगे तो कितना आ जाएगा नाइन ट्वेंटी आएगा। वही मैंने आंसर मार्क किया था सी ऑप्शन नाइन ट्वेंटी पी एम। अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि ए और बी जो पाइप है वो एक टैंक को सिक्सटीन आवर्स और ट्वेंटी फोर आवर्स में फिल कर सकते हैं रेस्पेक्टिवली, और जो पाइप सी एलोन है वो एम्प्टी कर सकता है इस पूरे टैंक को एक्स आवर्स में, जो एक्स की वैल्यू मुझे नहीं पता है। कह रहा है इन सारे पाइप्स को एक साथ टेन थर्टी ए एम पे ओपन किया गया है, लेकिन सी को क्लोज किया गया है टू थर्टी पी एम पे। तो बताना है कि अगर टैंक जो है फुल हो गया था एट थर्टी पी एम पे उसी दिन, तो हमें बताना है कि एक्स की वैल्यू क्या है। देखो पहले पहला काम क्या करना है हमें, हमें देखना है कि जो पाइप्स हैं उन्होंने अलग अलग कितना काम किया। सारे पाइप्स को टेन थर्टी पे खोल दिया गया, तो ए बी और जो सी पाइप्स हैं इनको ध्यान से देखना। अगर टेन थर्टी पे ओपन किया गया और यहाँ पर दिया हुआ है कि ए और बी ये तो एट थर्टी तक खुले होंगे जब ये भरा, तो कितना कितना इन्होंने समय दिया, टेन थर्टी से एट थर्टी टेन आवर्स होते हैं, तो ये हो गया टेन आवर्स, ये हो गया टेन आवर्स। लेकिन सी को टू थर्टी पे बंद किया गया, टू थर्टी और टेन थर्टी के बीच में गैप कितना है फोर आवर्स, यानी इसने फोर आवर्स ही काम किया।
अब इसमें क्या हुआ, टैंक पूरा भर गया है। टैंक अगर पूरा भर गया है तो हमें अब ये निकालना है कि अगर x की वैल्यू क्या है, यहाँ पर दिया हुआ है इसकी जो कैपेसिटी ये 16 आवर्स में पूरा भर लेता है, ये 24 आवर्स में पूरा भर लेता है, ठीक है। तो हमें यही बताना है कि C, C जो है अगर x आवर्स में पूरा भर लेता है, ये 24 आवर्स में पूरा भर लेता है, ये आपका 16 आवर्स में पूरा भर लेता है, x की वैल्यू क्या है, कैसे करोगे आप? LCM is the best approach here. कैसे? 16 और 24 का एलसीएम अगर आप सोचते हो तो क्या नंबर मिलेगा, 48। सो 48 के हिसाब से अगर आप सोचते हो तो आप कहोगे ये हो जाएगा 3 यूनिट्स, ये हो जाएगा आपका 2 यूनिट्स, ऑल राइट, हुआ कि नहीं हुआ? और यहाँ पर अभी मुझे पता नहीं है बट वो निकल जाएगा। कैसे? देखो 10 घंटे में इसका कितना हो जाएगा 30 यूनिट्स, इसका कितना हो गया आपका 20 यूनिट्स, हुआ कि नहीं हुआ? लेकिन मुझे ये 4 घंटे चला के मुझे टोटल कितना चाहिए, टोटल बस टैंक भर गया है तो 48 यूनिट चाहिए। तो आप कहोगे ये 4 आवर्स में मुझे माइनस टू यूनिट्स दे, माइनस टू यूनिट्स दे, तभी जाके ये 48 बनेगा। अब 4 आवर्स में अगर माइनस टू यूनिट है सर, 4 आवर्स में माइनस टू यूनिट है, तो अगर आपको x की वैल्यू चाहिए तो x क्या है, x है कि ये इसको कितने टाइम में पूरा खाली कर देगा, यानी 48 यूनिट माइनस में। तो 48 यूनिट अगर माइनस में करना है तो 24 से इधर मल्टीप्लाई होगा, 24 से इधर होगा, तो ये कितना आ जाएगा आपका 96 यूनिट्स। आंसर क्या हो गया आपका, डी। आंसर क्या आ गया आपका, डी आ गया। Nothing complex, easily you can mark these answers, कोई चैलेंज नहीं है। LCM is the best approach here, आसानी से आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। देखो ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, कह रहा है एक स्विमिंग पूल है जो 70 मीटर लंबा है, 44 मीटर वाइड है और 3 मीटर डीप है। इसको क्या कर रहे हैं हम, पानी से भर रहे हैं, जो पानी एक पाइप से भर, बह रहा है। रेट आपको दिया है 30,800 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड, रेट दिया हुआ है पर सेकेंड सेंटीमीटर क्यूब। तो कह रहा है कि कितना टाइम लगेगा इस स्विमिंग पूल को भरने में। तो आप क्या कहोगे, देखो आप कहोगे कि वॉल्यूम क्या है स्विमिंग पूल का, वॉल्यूम लिखो आप स्विमिंग पूल का, और इस वॉल्यूम को डिवाइड आप करोगे किससे, रेट से। रेट किसमें है, सेंटीमीटर क्यूब अपॉन सेकेंड। तो वॉल्यूम यहाँ पर अगर आप सेंटीमीटर क्यूब में लिखते हो और जिस रेट से भर रहा है वो सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड है, तो देखो सेंटीमीटर क्यूब कैंसिल होगा, सेकंड ऊपर जाएगा, सेकंड में आंसर आ जाएगा। तो इसका वॉल्यूम क्या है, स्विमिंग पूल जो लॉन्ग वाइड डीप दिया है तो क्यूबॉइडल शेप का होगा, तो आपको हो गया 70 metres into 44 metres into 3 metres, ये मीटर क्यूब बनेगा। अब मीटर क्यूब, एक मीटर जो आपका होता है वो 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है। तो अगर मुझे इसको सेंटीमीटर क्यूब में कन्वर्ट करना है, इसको आप ऐसे भी बोल सकते हो कि 10 की पावर 2 सेंटीमीटर, तो ये आपका बनेगा 10 की पावर 6 डिवाइडेड बाई रेट जो आपको दिया है, ये दिया है 308 और ये आपकी वैल्यू है 00 सेंटीमीटर क्यूब पर सेकेंड। अब देखो 44 308 को 7 टाइम्स जाता है, 280 प्लस 28 ये हो गया 700। 700 को अगर आप डिवाइड करोगे 70 से तो यहाँ पर वो एक 6 को गायब करेगा, 5 पावर्स बचेंगी केवल। ध्यान से देखना, देखना वैल्यू क्या हुई। मैंने आपको सिंपल सा क्या बोला कि 700 है, 70 वन बाई टेन बनेगा और वो 10 का एक जीरो कटाओगे तो 10 की पावर 5 बचेगा। सो देखिए अब आपके पास क्या वैल्यू बची है, आपके पास वैल्यू बची है सिंपल सा 3 और 3 के बाद नंबर ऑफ कितने जीरोस होंगे, 5, 1 2 3 4 5 सेकेंड्स। अब जोश में आके नन ऑफ दीज मत लगा देना। यहाँ देखो जो ऑप्शन दिए हैं वो आवर्स में दिए हैं। अगर ऑप्शंस आवर्स में दिए हैं तो मुझे इसको आवर्स में कन्वर्ट करने के लिए पहले 60 से डिवाइड करूंगा तो मिनट में बनेगा ये। पहले 60 से डिवाइड किया तो मिनट बना, फिर मैं 60 से डिवाइड करूंगा तो ये सेकंड जो है अब आवर्स में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये वैल्यू है, तो देखो दो जीरो आपके यहाँ से कटेंगे, थ्री थाउजेंड बाई ट्वेल्व, और आप टू इस थ्री से डिवाइड कर लो तो आपको मिलेगा यहाँ 2, राइट। तो अब आप देखो आपको क्या मिल रहा है, थाउजेंड बाई ट्वेल्व और ये मिल रहा है आपको आवर्स। थाउजेंड बाई ट्वेल्व अगर आवर्स में दिया हुआ है तो क्या इसको 4 से डिवाइड करके मैं two fifty by three hours लिख सकता हूँ? यस। तो आंसर क्या है आपका, सी। सी ऑप्शन करेक्ट है। जोश में आके डी नहीं लगाना था, नन ऑफ द एबव, वरना आप गलत हो जाते। अब देखिए ये क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, बड़ा सवाल है बट आप डरना मत, डिफरेंट टाइप का सवाल है बट एग्जाम में आपके आ सकते हैं, इसलिए इनको अच्छे से करेंगे। कह रहा है कि एक वाटर टैंक है जिसमें फिट किया गया है दो टैप्स पी और क्यू और एक ड्रेन पाइप है आपका आर। कह रहा है टैप पी और क्यू जो है फिल करते हैं इसको किस रेट से, 12 लीटर पर मिनट और 10 लीटर पर मिनट से। और कुछ स्टेटमेंट दिए हैं S one, S two, S three, और आपको ये बताना है कि टंकी की क्षमता जानने के लिए, कैपेसिटी जानने के लिए टैंक की, इसमें कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। ए ऑप्शन कह रहा है कि केवल एस टू वाली इंफॉर्मेशन यूज करके हम निकाल सकते हैं टैंक की कैपेसिटी। बी कह रहा है S one, S two, S three तीनों की जरूरत पड़ेगी। सी कह रहा है कि S one, S two, S three में से कोई भी दो अगर हम ले लें तो हम टैंक की कैपेसिटी निकाल सकते हैं। या डी कह रहा है नन ऑफ दीज। थोड़ा देखते हैं। आपको ये दिया हुआ है कि पी और क्यू फिल कर रहे हैं। सो, अब देखिए इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। देखो यहाँ पर पाइप पी क्या दिया हुआ है आपको 12 लीटर पर मिनट, क्यू आपको क्या दिया हुआ है 10 लीटर्स पर मिनट, और ये क्या कर रहे हैं इसको फिल कर रहे हैं, और आर आपको क्या दिया हुआ है माइनस सिक्स लीटर पर मिनट। अगर मैं स्टेटमेंट 1 का यूज करूं तो एस वन स्टेटमेंट 1 में दिया हुआ है, तो मैं एस वन के हिसाब से लिख रहा हूं R is equal to minus six. मुझे यही जानना है कि टैंक की कैपेसिटी कैसे निकल सकती है, क्या इस डेटा से निकल पाएगी। तो देखो आप सिंपल से कहोगे कि भाई 12 लीटर पर मिनट से पी भर रहा है, क्यू 10 लीटर पर मिनट से भर रहा है, आर माइनस सिक्स लीटर पर मिनट से भर रहा है, लेकिन क्या इससे मैं टैंक की कैपेसिटी निकाल सकता हूं? नहीं, मुझे नहीं पता ना कि टैंक नेट कितने टाइम में भर रहा है। एस वन स्टेटमेंट यूज करके ये कहीं डेटा दिया हुआ है कि टैंक कितनी देर में भर जाएगा? नहीं। अगर ये डेटा दिया होता कि टैंक कितनी देर में भर जाएगा तो हम निकाल लेते इसको। या फिर मुझे ये डेटा लेट से दिया होता कि सिक्स यू नो मिनट में ये भर रहा है, ठीक है, अगर दिया जाता कि पी इसको ट्वेंटी मिनट्स में भर रहा है तो हम निकाल लेते, तो हम निकाल लेते। ऐसे हम ये नहीं निकाल सकते कि ये टैंक कितने टाइम में भर जाएगा, क्योंकि हमें टैंक की कैपेसिटी नहीं पता है। तो केवल एस वन स्टेटमेंट यूज करके हम नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है। एस टू स्टेटमेंट देखिए कह रहा है कि दोनों जो टैप्स हैं और जो ड्रेन टाइप है उनको अगर एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक फाइव आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स में भर जाता है। एस टू स्टेटमेंट में इसकी वैल्यू नहीं दी हुई है आपको, ये पता ही नहीं है मैं। अब मुझे आप बताओ ये बात कि अगर मैं बोलूं कि फाइव आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स में टैंक भर जाता है, फाइव आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स में पूरा टैंक भर जाता है, ठीक है, और उस समय लेकिन मुझे आर के बारे में कुछ नहीं पता, तो मैं ये निकाल लूंगा कि पी और क्यू ने उतने टाइम में कितना भरा, पर ये नहीं जानता हूं आर ने कितना निकाला। तो केवल एस टू स्टेटमेंट अगर हम यूज करेंगे तो भी हम आंसर नहीं निकाल सकते कि टैंक की कैपेसिटी क्या है, इसलिए बी ऑप्शन, ए ऑप्शन गलत है, जिसमें कह रहा है एस टू ओनली सफिशिएंट, केवल एस टू से निकल जाएगा, नहीं निकलेगा, क्योंकि एस टू सिर्फ ये बता रहा है कि पाइप तीनों खुले हैं, पाइप तीनों खुले हैं, और वो कह रहा है कि जो टैंक है वो पांच घंटे पैंतालीस मिनट में भर जाता है। हम जानते हैं पी और क्यू ने कितना भरा है, आर ने कितना निकाला मुझे नहीं पता, तो मैं एस टू से नहीं निकाल सकता हूँ, एस वन से अकेले भी नहीं निकाल सकता था। तो फिर कह रहा है S one, S two and S three are necessary, तीनों एक साथ जरूरत है क्या? देखो आप, अगर एस वन और एस टू को हम केवल मिला लें तो क्या आंसर आ जाएगा? एस वन कह रहा है कि ये हो जाएगा आपका माइनस सिक्स लीटर पर मिनट, और जो टाइम है वो भी पता है कि कितने टाइम में टैंक जो है आपका भर रहा है, ऑलराइट, दिया हुआ है ना, टैंक इज फिल्ड इन, मतलब टाइम भी पता है फाइव आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स। तो अगर मैं एस वन एस टू दोनों का इस्तेमाल करूं तो देखो आंसर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि मुझे पता है पी ने कितना भरा है इतने टाइम में, क्यू ने कितना भरा है और आर ने कितना निकाला है, उनको नेट निकाल लेंगे, वॉल्यूम मिल जाएगा। वॉल्यूम निकालना नहीं है लेकिन वॉल्यूम निकल सकता है, यही क्वेश्चन पूछ रहा है, निकाल के वैल्यू नहीं पूछ रहा है उसकी, करंट निकल सकता है कि नहीं। तो अगर मैं S one and S two ले लूं तो मेरा आंसर आ जाएगा। क्या मुझे एस थ्री की जरूरत है? नहीं। देखो इसमें दिया हुआ है कि जो आपका एस थ्री है, बहुत इत्मीनान से आपको समझना है, जो आपका एस थ्री है वो क्या कह रहा है कि पाइप आर का जो ड्रेनिंग का रेट है, पाइप आर जो है पूरे टैंक को, जो भरा हुआ टैंक है उसको पंद्रह घंटे बीस मिनट में खाली कर सकता है। ऑलराइट, सो अब मुझे देखो कि केवल एस थ्री इंफॉर्मेशन से भी मैं कुछ नहीं निकाल सकता हूँ कि पंद्रह और बीस मिनट में खाली कर सकता है S three pipe R, but pipe R का रेट भी तो पता होना चाहिए। तो केवल एस थ्री से भी कुछ नहीं होने वाला, तो केवल एस वन, केवल एस टू, केवल एस थ्री से कुछ नहीं हो सकता है। लेकिन अगर मैं देखो ध्यान से एस वन और एस टू पकड़ लूं तो क्या आंसर आ जाएगा? यस, आएगा या नहीं? यस, ऑलराइट।
दूसरा देखिए, मैं आपसे अगर एक सवाल करूं कि मुझे निकालना है कि, ये भी मैंने आपको बताया कि अगर मैं एस वन और एस थ्री ले लूं तो भी आंसर आ जाएगा, क्योंकि मुझे आर का रेट भी पता है और मुझे पता है कि आर कितना टाइम में इसको खाली कर देगा, सीधे मल्टीप्लाई कर दो आंसर आ जाएगा। सिक्स लीटर पर मिनट और टोटल कितने मिनट्स हैं, कैपेसिटी आ जाएगी एस वन एस थ्री से। अब देखिए यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट अगर हो सकता है, अगर मैं ये भी दिखाऊं यहाँ पर कि एस टू और एस थ्री से भी मेरा आंसर आ जाएगा, वरना नन ऑफ दीज होगा। तो जरा एस टू और एस थ्री को बहुत इत्मीनान से आपको देखना है। एस टू ये कह रहा है आपसे, एस थ्री कह रहा है कि ये कितनी देर में इसको पूरा खाली कर देगा अकेले, ऑलराइट। एस टू आपसे कह रहा है कि जो टैंक है वो पांच घंटे पैंतालीस मिनट में भर जाएगा, अगर पांच घंटे पैंतालीस मिनट भर जाएगा अगर तीनों पाइप्स खुले हों तो। अब देखना ये कि क्या एस टू एस थ्री से भी आपका आंसर आ जाएगा, क्लियर। तो देखो कैसे आप इसको अंडरस्टैंड कर सकते हो। लेट से आपने कहा कि जो रेट है एस थ्री का नहीं पता मुझे, लेकिन उसका जो रेट है वो मुझे वॉल्यूम नहीं पता कि टोटल वॉल्यूम कितना है, लेकिन आप मान लो कि टोटल वॉल्यूम वी है, टोटल वॉल्यूम मान लेते हैं वी है, या टोटल वॉल्यूम आप मान लो कि वन है। तो अगर टोटल वॉल्यूम वन है तो एक इन्फॉर्मेशन तो आपको ये दी है कि यहाँ पर पंद्रह घंटे बीस मिनट में इसको पूरा खाली कर देगा। तो मैं यहाँ से रेट निकाल सकता हूँ कि नहीं? <clears throat> मैं आपसे ये कहूँगा कि एक मिनट की अगर बात करेंगे कि एक मिनट में ये कितना खाली करता है, तो वो आप निकाल लोगे कि नहीं निकाल लोगे, राइट। यानी आपको पर मिनट रेट मिल सकता है एस थ्री का एक्स के टर्म में, मे बी ऐसे आ जाएगा एक्स लीटर पर मिनट, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? ये आ गया यहाँ से, ओके। जहां पर वॉल्यूम निकालने के लिए मुझे एक्स पता होना चाहिए, एक्स अभी मालूम नहीं है। अब आप यहां जाओगे तो आप कहोगे पांच घंटे पैंतालीस मिनट में यही चीज भर सकती है पूरी। तो मैंने अगर लेट से वॉल्यूम वी मान लिया है, वी वॉल्यूम अगर माना है तो आप कहोगे यहां से अगर मैं रेट सॉल्व करूंगा तो मिलेगा वी अपॉन यह है फिफ्टीन आवर्स ट्वेंटी मिनट्स, इसको मिनट में कन्वर्ट कर लेना तो इसका रेट वी के टर्म में आ जाएगा। फिर आप यहां जाओगे तो आप कहोगे पूरा वी वॉल्यूम कौन भर रहा है, वी वॉल्यूम भर रहा है ट्वेल्व की रेट से पांच घंटे पैंतालीस मिनट, टेन के रेट से पांच घंटे पैंतालीस मिनट, तो इसको मैं फाइव आवर्स फोर्टी फाइव मिनट से मल्टीप्लाई करूंगा और इसका जो रेट है वी अपॉन पंद्रह बीस, और वो भी ड्रेन पाइप है तो माइनस में जाएगा, इंटू ये पाँच पैंतालीस आ जाएगा, फाइव आवर्स फोर्टी फाइव मिनट्स। एक ही वेरिएबल है, वी सॉल्व हो जाएगा कि नहीं? यस। इसका मतलब एस टू और एस थ्री को मिलाने से भी आंसर आ जाएगा। यानी ये क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था कि कोई भी दो स्टेटमेंट अगर आप पकड़ते हो एस वन एस टू या फिर एस टू एस थ्री या फिर एस थ्री और एस वन, तो आपका आंसर आ जाएगा। यानी क्वेश्चन में जो आंसर करेक्ट है वो है any two out of S one S two and S three are sufficient. ठीक है, तो इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इस तरह के डेटा सफिशिएंसी क्वेश्चन SSC में यूजुअली नहीं आते हैं, बट फिर भी आ सकते हैं। ठीक है, so you have to be ready कि आप आंसर्स लगा पाएं बिना किसी प्रॉब्लम के। तो उम्मीद करता हूँ लेसन आपको पसंद आया होगा और आपको थोड़ी सी क्लैरिटी पाइप्स एंड सिस्टम में जरूर मिली होगी। Thank you, have a great time. आप सभी को रामो का नमस्कार। पाइप्स एंड सिस्टर्न्स के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं और क्वेश्चंस करते हैं।
तो देखिए क्वेश्चन जो आपकी स्क्रीन पे क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि एक पाइप है जो एक टैंक को सिक्स आवर्स में फिल कर सकता है, तो बताना है कि टैंक 1.5 आवर्स में कितना फिल होगा। बहुत ही आसान सवाल है, जानबूझ के रखा गया कि आपका रिएक्शन थोड़ा बेहतर हो। 1.5 आवर्स का मतलब one fourth of the total time, तो अगर 1.5 is one fourth of the total time, तो जो टैंक भरेगा वो भी वन फोर्थ ही भरेगा, ठीक है। That simple, one by four is the answer. Next question देखिए आपसे क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि एक पाइप है, वो क्या कर सकता है कि एक टैंक को एट आवर्स में एम्प्टी कर सकता है, तो बताना है कि part of the tank emptied in three hours, तो थ्री आवर्स में कितना एम्प्टी होगा, तो आप कहोगे थ्री बाई एट एम्प्टी हो जाएगा, ठीक है। That's very simple. अब देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि एक पाइप है, वो एक टैंक को एट आवर्स में फिल कर सकता है और दूसरा पाइप है जो इसको एम्प्टी कर सकता है सिक्सटीन आवर्स में, तो बताना है कि अगर दोनों पाइप्स को ओपन कर दिया जाए तो कितनी देर में टैंक फिल हो जाएगा। आंसर क्या होगा सिक्सटीन। कैसे निकाला मैंने, देखिए सिंपल सी बात है, अगर आप एफिशिएंसी रेशियो देखो तो ये एट आवर्स में फिल कर सकता है, तो मैं इसकी बोलूँगा अगर एफिशिएंसी टू है और ये सिक्सटीन आवर्स में खाली कर सकता है तो इसकी एफिशिएंसी क्या है वन। बेहतर है मैं इसको लिखूँ माइनस वन, क्योंकि ये खाली कर रहा है। अब आपको पता है कि अगर ये टू फिल करेगा तो उतने टाइम में ये वन बाहर निकाल देगा, तो नेट फिलिंग कितनी होगी वन की, तो जितना टाइम इसको लग रहा है उसका डबल टाइम लगेगा नेट फिलिंग में, क्योंकि ऐसे आप सोच सकते हो कि इसने जितना भरा एक घंटे में, इसने उसका हाफ खाली कर दिया। वन बाई एट आपका बताओ क्या होता है परसेंटेज में, twelve point five percent. One by sixteen आपका परसेंटेज में क्या होगा, सिक्स पॉइंट टू फाइव परसेंट। तो आप खुद देखो कि अगर ये फिल कर रहा है और ये खाली कर रहा है, तो आपने जितना भी फिल किया उसका हाफ इसने खाली कर दिया, तो पहले अगर एट आवर्स लग रहे थे तो इसके साथ आपको डबल टाइम लगेगा, यानी एट के बजाय सिक्सटीन लगेगा, इसलिए इसका आंसर क्या होगा सिक्सटीन। अगर आप देखिए ऑप्शन एलिमिनेशन वाले रूट पे जाते तो आप कहते ए ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि ए ऑप्शन तो तब होता करेक्ट जब खाली पाइप ए होता खुला हुआ, एक ही पाइप खुला हुआ होता जो भर रहा है एट आवर्स में। अगर एक लीक पाइप भी मेरे साथ है जो एम्प्टी भी कर रहा है तो एट आवर्स में तो नहीं भर सकते। एक ऑप्शन एलिमिनेट आप यहाँ पर आसानी से कर सकते थे, पर ये सिंपली आपको ऐसे ओरली एफिशिएंसी के रूट में सोचना है और आसानी से आंसर आ जाएगा, वेरी सिंपल वन। अब देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि ट्वेल्व पंप्स हैं, ये वर्क कर रहे हैं सिक्स आवर्स पर डे और ये एम्प्टी कर सकते हैं कंप्लीटली फिल्ड रिजर्वायर को फिफ्टीन डेज में। How many such pumps working nine hours a day will empty the same reservoir in twelve days. समझना आपको क्या है कि ट्वेल्व पंप्स हैं और ये वर्क कर रहे हैं सिक्स आवर्स पर डे और ये क्या कर रहे हैं फिफ्टीन डेज में इसको खाली कर देते हैं। तो देखो ये क्या हो गया आपका पंप और ये हो गया आवर्स और ये हो गया डेज। तो जैसे आपने पढ़ा होगा मेन डेज आवर, ठीक है, क्या जो गुणनफल होता है, जो प्रोडक्ट होता है, ये आपको क्या प्रोवाइड करता है, ये आपको वर्क यूनिट प्रोवाइड करता है। ऐसे ही यहाँ पर जो है पंप हो गया आपका एक्टिंग एजेंट पंप हो गया Number of hours number of days का जो प्रोडक्ट है ये मैच करना चाहिए। तो यहाँ पर क्या है, हाउ मेनी पंप्स, उसको एक्स मान लिया, working nine hours a day will empty the reservoir in twelve days, ठीक है, ये आपके सामने मैंने लिख दिया। आप कहोगे ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल होगा और ये जो एक्स की वैल्यू आ रही है वो कितनी आ जाएगी, ninety upon nine, ninety upon nine निकालोगे तो आपकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, टेन। तो इसका आंसर क्या हो गया, सी। सिंपल क्वेश्चन है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि अगर थ्री फिफ्थ एक सिस्टम का एक मिनट वन मिनट में फिल होता है तो कितना टाइम लगेगा बाकी को भरने में। तो देखिए इसको आप कैसे जल्दी से सोचोगे, आप कहोगे सिक्स थ्री फिफ्थ का मतलब है सिक्सटी परसेंट, सिक्सटी परसेंट अगर वन मिनट में फिल होता है तो कह रहा है कि बाकी को भरने में कितना टाइम लगेगा। बाकी का मतलब क्या हुआ, फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट को भरने में कितना टाइम लगेगा। आप कहोगे सिक्सटी परसेंट को भरने में अगर सिक्सटी सेकेंड्स लगते हैं वन मिनट का मतलब, तो बाकी फोर्टी परसेंट को भरने में कितना लगेगा, फोर्टी सेकेंड। तो ये भी कुछ भी नहीं था सवाल में, ए ऑप्शन, ठीक है। आसान सवाल जानबूझ के लिए गए ताकि आपको थोड़ा सा रिएक्शन इंप्रूव करने का मौका मिले। अब देखिए क्वेश्चन ध्यान से क्या कह रहा है, कह रहा है एक टैप है जो एम्प्टी कर सकता है एक टैंक को एक घंटे में, वन आवर में, और एक दूसरा टैप है जो एम्प्टी कर सकता है इसको थर्टी मिनट्स में। तो कह रहा है अगर दोनों टैप्स ऑपरेट करेंगे एक साथ तो कितना टाइम लगेगा इसको खाली करने में। अब देखिए इस क्वेश्चन में ऑप्शंस बहुत ही पुअर दिए हैं। एक एम्प्टी करता है वन आवर में, दूसरा एम्प्टी करता है थर्टी मिनट में। तो आप ध्यान से देखो, वन आवर में एक एम्प्टी करेगा, दूसरा एम्प्टी करेगा थर्टी मिनट्स में। अब मैं आपसे एक छोटा सवाल पूछ रहा हूँ कि अगर मैं इन दोनों को काम पे लगा दूंगा तो जो टाइम अब लगेगा वो टाइम आपका ये तो श्योर है कि वो थर्टी मिनट से कम होगा, क्योंकि थर्टी मिनट में तो ये अकेला कर लेता, अभी दो लोग हैं, थर्टी मिनट से कम एक ही ऑप्शन है, उसका सही होना उसकी मजबूरी है, राइट। छोटा सवाल है पर ये एक बात बहुत पते के ध्यान रखना। दूसरा तरीका था आप लिखते एफिशिएंसी रेशियो, तो मैं कहता टैप वन और टैप टू, इसका टाइम सिक्सटी मिनट्स, इसका time thirty minute, reverse time ratio आपका एफिशिएंसी रेशियो होता है। तो ये सिक्सटी और थर्टी, तो जो अगर मैं लिखता एफिशिएंसी रेशियो लेट से efficiency of tap one, efficiency of tap two, तो ये आपका आ जाता वन रेशियो टू, क्योंकि टाइम रेशियो टू रेशियो वन है। अब आप कह रहे हो इन दोनों को ओपन करो, तो आप कहोगे देखो ये लगाता है कितना सिक्सटी मिनट्स, तो आप कह सकते हो कि आपका जो वर्क यूनिट्स हैं, वर्क यूनिट्स कितनी है, सिक्सटी इंटू वन यानी सिक्सटी यूनिट्स। अब अगर इनको आप कंबाइन करोगे तो कितनी यूनिट्स हो जाएंगी, थ्री यूनिट्स हो जाएंगी। तो sixty units upon three units कितना हो गया आपका, ये वैल्यू आपकी हो गई ट्वेंटी। तो ट्वेंटी आपका आंसर कितना हो गया, first option A, simple one and easy one, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि एक टैंक है वो फिल हो सकता है पाइप ए से दो घंटे में और पाइप बी से सिक्स आवर्स में। कह रहा है टेन ए एम पे आपने पाइप ए ओपन कर दिया, तो बताना है कि किस टाइम पे टैंक फिल हो जाएगा अगर पाइप बी को खोला गया है इलेवन ए एम पर। अब देखो ए पाइप आपका खुला है, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ टेन ए एम पर, ये मैंने लिखा टेन ए एम। जो आपका पाइप बी है ये कब खोला गया है आपका, ये खोला गया है आपका इलेवन ए एम पे, ठीक है। आपको पता है कि ये भर देगा इसको दो घंटे में, टू आवर्स में पूरा भर देगा, और ये इसको भर देगा सिक्स आवर्स में।
सो बताना है कि इस सिनेरियो में ये कब भर जाएगा। आप मुझे बताओ, छोटा सा सवाल है कि अगर ए को टू आवर्स पूरे पूरे मिल जाते, यानी अगर ए पूरा ट्वेल्व पी एम तक ऑपरेट करे, अगर ये ट्वेल्व पी एम तक ऑपरेट करेगा तो आपको पता है कि ये पूरा भर जाएगा हंड्रेड परसेंट, राइट। इसका मतलब क्या है, अगर बी इलेवन ए एम पे खुल गया है तो ट्वेल्व पी एम तक जाने की नौबत नहीं आएगी, क्योंकि ए तो अकेले ट्वेल्व पी एम तक भर देता, अभी बी भी है तो this it will take less time, कम समय लगेगा। अब सवाल ये कम समय लगेगा तो कितना कम समय लगेगा, ये बात अलग है कि कितना कम समय लगेगा, पर मुझे ये पता है कि जो आंसर है वो इन दोनों में से तो नहीं हो सकता है, ना ही ये हो सकता है, तीन ऑप्शन हो ही नहीं सकते। ट्वेल्व पी एम होगा नहीं, उससे कम होगा, फाइव पी एम होगा नहीं, और ट्वेल्व फोर्टी फाइव ए एम का क्या मतलब है, वो तो बहुत देर की बात कर रहे हो आप। ये तीनों गलत हो गए तो यानी आंसर क्या होगा, सी। एक ही ऑप्शन इसमें बचा जो सही हो सकता है, ठीक है। तो ये तो हो गया ऑप्शन एलिमिनेट करके इसको लगाना। अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हो तो आप ऐसे कर सकते हो, आप कहोगे देखो एफिशिएंसी रेशियो अगर मैं लिखूं, एफिशिएंसी ऑफ ए और एफिशिएंसी ऑफ बी, तो ये रेशियो है थ्री रेशियो वन का, ठीक है, क्योंकि ये टू आवर्स से सिक्स आवर्स लग रहा है, टाइम रेशियो वन रेशियो थ्री है, थ्री रेशियो वन एफिशिएंसी रेशियो हो गया। अब अगर आपको निकालना है कि भाई वर्क यूनिट्स कितनी है, आपको पता है अकेले ये दो घंटे लगाता है, तो थ्री इंटू टू कितना हो गया, सिक्स यूनिट्स का टोटल काम हो गया। अब आप कहोगे कि टेन से लेके इलेवन तक केवल ए काम कर रहा है, थ्री यूनिट्स काम हो जाएगा, ठीक है, थ्री यूनिट्स काम हो जाएगा। कितना हो जाएगा, थ्री यूनिट्स होगा या टू यूनिट्स होगा? आप कहोगे एफिशिएंसी उसकी अगर थ्री है तो थ्री यूनिट्स काम हो जाएगा। फिर इलेवन पे दोनों काम करने लगे तो आप कहोगे फोर काम करने लगे, थ्री और वन मिला के फोर हो गया। अब टोटल अगर मुझे सिक्स चाहिए तो मुझे थ्री ऑलरेडी मिल चुका है, मुझे थ्री और चाहिए, और थ्री और के लिए मुझे थ्री बाई फोर चाहिए, और थ्री बाई फोर आर का मतलब क्या होता है, अगर टाइम थ्री बाई फोर है तो थ्री बाई फोर का मतलब होता है आपका सिंपली फोर्टी फाइव मिनट्स, क्योंकि वन बाई फोर आपका क्या होता है fifteen minute, one by four of one hour is fifteen minutes, तो थ्री बाई फोर आपका कितना हो गया फोर्टी फाइव मिनट्स, इसलिए आपका आंसर हो गया eleven twenty five forty five A M. Easy सवाल है, अगर आप ट्रेडिशनली करोगे तो ऐसे होगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि दो पाइप्स हैं ए और बी, वो एक सिस्टर्न को फिल कर सकते हैं थ्री आवर्स में और फाइव आवर्स में रेस्पेक्टिवली, और एक पाइप सी है वो एम्प्टी कर सकता है इसको टू आवर्स में। अगर तीनों पाइप को खोल दिया जाए तो कह रहा है in how many hours the cistern will be full. अब आंसर है कैन नॉट बी फिल्ड, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आपसे एक छोटा सा सवाल इन्होंने किया है, कह रहे हैं कि ए जो है थ्री आवर्स में भर सकता है और बी आपका फाइव आवर्स में भर सकता है, और एक पाइप सी है वो इसको एम्प्टी कर सकता है दो घंटे में पूरा, तीनों को खोला गया। आप बताओ थ्री आवर्स में अगर ये फिल कर सकता है तो परसेंटेज के टर्म में आप क्या बोलोगे कि वन आवर में thirty three one by three percent ये भर सकता है। प्लस यहाँ देखो फाइव आवर्स दिया हुआ है, तो क्या आपको ये पता है कि ये ट्वेंटी परसेंट लगेगा, वो भी प्लस साइन के साथ? यस। पाइप सी इसको दो घंटे में खाली कर सकता है, सो आप कहोगे कि इसका मतलब ये minus fifty percent per hour हुआ। अब आप मुझे बताओ कि अगर इन दोनों को मैं जोड़ दूं और जोड़ने पर वैल्यू अगर मेरी पॉजिटिव आ रही है, जैसे यहाँ पर देखो आप पॉजिटिव आ रही है three one by three percent, तो पॉजिटिव आ रही है, इसका मतलब क्या है कि इसको भरा जा सकता है। एक घंटे में अगर three one by three percent fill होगा, सो आप थर्टी आवर्स इसको दे दो तो ये क्या करेगा, ये इसको पूरा भर देगा। तो answer is D. Can not be filled तब आता जब डेटा कुछ ऐसा हो जाता लेट से कि आप कहते हैं लेट से मेरे पास है यहाँ प्लस ट्वेंटी फाइव परसेंट, यहाँ है आपका प्लस ट्वेंटी परसेंट और यहाँ मान लिया होता आपका माइनस फिफ्टी परसेंट, तो नेट आपका नेगेटिव आ गया, यानी आप जिससे जितना भर रहे हो उससे ज़्यादा उसकी निकालने की क्षमता है तो कभी नहीं भरेगा। लेकिन यहाँ इस केस में ये टैंक भर जाएगा थर्टी आवर्स में, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है आपसे कि दो पाइप्स हैं एक्स और वाई, और आपको ये दिया गया है कि ये 24 मिनट्स और 32 मिनट्स में एक टैंक को भर सकते हैं। कह रहा है अगर दोनों पाइप को खोल दिया जाए एक साथ तो बताना है कितने समय के बाद मिनट में, आपको बताना है कि वाई को बंद किया जाए कि टैंक जो है 18 मिनट्स में फुल हो जाए। तो देखिए ये इंटरेस्टिंग केसेस होते हैं कि कब बंद किया जाए कि टैंक जो है 18 मिनट में फुल हो जाए। आपसे एक छोटा सा सवाल है कि इस क्वेश्चन को आप कैसे करोगे। दो तरीके हैं, एक तो एलसीएम अप्रोच लगाओ आप, आप कहोगे 24 और 32 का मैं एलसीएम खोजने की कोशिश करता हूँ। सो आप कहोगे ये देखो है एट इंटू थ्री और ये आपका क्या है एट इंटू फोर। तो अगर आप एलसीएम निकालने जाओगे यहाँ पर तो आपको मिलेगा eight into three into four, ये आपका एलसीएम बनेगा। सो ये हो गया आपका 96 आपका एलसीएम। आप डायरेक्टली भी अगर नंबर्स में अच्छे हैं तो आपको दिखेगा कि 96 एलसीएम है, वरना ऐसे निकालो। 96 एलसीएम होगा तो आपको एक्स क्या देगा, 4 यूनिट्स राइट पर मिनट मिलेगा। वाई आपको क्या देगा, 32 times three, so 3 units per minute, ये आपका हो गया वाई। एक हो गया एक्स, एक हो गया वाई। अब आपसे क्या कह रहा है कि पहले तो इनको एक साथ खोल दिया गया है, दोनों पाइप्स को एक साथ खोल दिया गया है। अब कह रहा है कितने समय के बाद मिनट में वाई को बंद किया जाए कि टैंक 18 मिनट्स में फुल हो जाए। तो आपको पता है कि इसमें बंद वाई को किया गया है, एक्स को तो पूरे टाइम चलाना है। तो आप बताओ कि 18 मिनट्स में एक्स कितना भरेगा, तो आप कहोगे 18 फोर जा 72 यूनिट्स, क्योंकि 18 मिनट तक अगर पूरा एक्स चल रहा है, आपने एक्स को तो बंद नहीं किया तो 72 यूनिट्स इसने भरा, इसका मतलब वाई ने कितना भरा। सो 96 में आप 72 माइनस करो तो आपको मिलेगा कि 24 यूनिट्स किसने भरा है, वाई ने। अब क्वेश्चन है कि वाई 24 यूनिट्स कितने टाइम में भरेगा, ये अगर आपको निकालना है तो आप कहोगे ये होगा 24 अपॉन 3 यूनिट पर मिनट लगाता है तो 8 मिनट्स में भरेगा। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप y को 8 मिनट्स के बाद अगर बंद कर देंगे तो ये 24 यूनिट भरेगा और x चूंकि पूरे समय के लिए है तो वो 72 यूनिट भरेगा और आपका आंसर क्या हो जाएगा, बी।
दूसरा तरीका देखिए इस क्वेश्चन को करने का कुछ ऐसा हो सकता है, मैं आपको बताता हूँ कि आपको पता है कि आपके पास 18 मिनट्स का टाइम है। आप थोड़ी देर के लिए एज्यूम कर लो कि एक्स और वाई दोनों 18 मिनट्स तक काम करेंगे। एक आपको पता है थ्री यूनिट्स है, एक आपको पता है फोर यूनिट्स है, ये वाई है ये एक्स है। तो अगर आप दोनों को कराते हो एटीन मिनट्स तक काम, तो फोर और थ्री कितना बना सेवन, और सेवन इंटू एटीन कितना हो गया वन ट्वेंटी सिक्स यूनिट्स। आपको पता है कि आपका काम नाइन्टी सिक्स यूनिट्स का ही था, लेकिन आप यहाँ कह रहे हो कि वन ट्वेंटी सिक्स यूनिट भर जाएगा। सो मैं कहूँगा कि इसमें कितना एक्स्ट्रा आ गया ओरिजिनल वर्क से, तो आपको ओरिजिनल वर्क से थर्टी यूनिट एक्स्ट्रा आ गया। आया या नहीं आया? थर्टी यूनिट एक्स्ट्रा आ गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं ये निकालूं कि ये एक्स्ट्रा कितने मिनट के इक्विवेलेंट है, तो आप इसको थ्री से डिवाइड करोगे, वाई के करस्पॉन्डिंग थ्री है, तो आप कहोगे टेन मिनट्स, राइट। वाई को आपने दस मिनट एक्स्ट्रा यहाँ पर रखा है, इसलिए थर्टी मिनट का एक्स्ट्रा वर्क आया, थर्टी यूनिट का। तो टेन मिनट अगर आपने एक्स्ट्रा रखा है वाई को, तो वाई को कब बंद कर देना था? एटीन मिनट्स में अगर टेन मिनट एक्स्ट्रा आ रहा है तो आपको वाई को एट मिनट में बंद करना था। एट मिनट में आपको वाई को बंद कर देना था, इसलिए आंसर क्या हो गया इसका? बी, विच इज एट। ठीक है, अब देखिए ये क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि अगर दो पाइप हैं जो साइमल्टेनियसली अगर फंक्शन करते हैं तो एक टैंक को ट्वेल्व आवर्स में भरते हैं। अगर एक पाइप जो है वो टैंक को टेन आवर्स तेज भरता है दूसरे की तुलना में, तो बताना है how many hours does the faster pipe alone take to fill the tank. देखिए इस क्वेश्चन को अगर आपको करना है तो आपको बेहतर तरीका इसका ये होता है कि आप वैल्यूज़ के बारे में सोचो। अगर ये ट्वेल्व आवर्स में फिल कर रहा है दोनों मिलके, तो क्या ये eight point three three percent है वन आवर में? यस, सिंपल। ट्वेल्व आवर्स में टोटल हंड्रेड परसेंट, तो वन आवर में eight point three three percent. अब यहाँ पर आपको पता है कि दोनों के टाइम में टेन का गैप है। अगर टेन का गैप है तो क्या आप ऐसा सोच सकते हो कुछ कि अगर एक ट्वेंटी है और एक थर्टी है, टेन का गैप है, ट्वेंटी वाला मुझे क्या देगा फाइव परसेंट पर आवर, और थर्टी वाला क्या देगा three point three three percent per hour. क्या इन दोनों को मिला के मुझे eight point three three percent मिल रहा है? यस। और ये गैप इनके बीच में दस है, यस, टेन है। तो इस तरह का जो अप्रोच है जिसमें हम लोग टोटली वैल्यूज़ को गेस कर रहे हैं, क्योंकि गैप टेन का है, तो एट पॉइंट थ्री थ्री परसेंट कैसे बन रहा है, फाइव परसेंट और three point three three percent, इसको अगर टाइम में कन्वर्ट करोगे तो one by twenty, one by thirty में टेन का गैप है। तो ये आपको आसानी से सारे आंसर देगा। क्या पूछ रहा है कि फास्टर पाइप कितना टाइम लगेगा? फास्टर पाइप डेफिनेटली इन दोनों में से ये है फाइव परसेंट वाला जो फाइव परसेंट पर आवर भर रहा है, तो ये कितना टाइम लगेगा आपका? ट्वेंटी। तो तरीका नंबर एक है ये, जिसमें हम वैल्यूज़ को खुद ही गेस करेंगे। दूसरा तरीका इस क्वेश्चन को करने का यह है कि आप इसको एक क्वेश्चन बना के ही सॉल्व करो। One upon x plus one upon x plus ten, alright. Faster pipe को मैंने मान लिया कि एक्स आवर्स में भर रहा है तो slower pipe x plus ten हो गया, ये वन अपॉन ट्वेल्व के बराबर हुआ। अब आपको क्या करना पड़ेगा, अब आपको एलसीएम लेना पड़ेगा, x into x plus ten, तो ये वैल्यू आपको दे देगा टू एक्स प्लस टेन, ये वैल्यू आपकी होगी वन अपॉइंट ट्वेल्व और आगे आप बढ़ोगे तो आपको होगी ये हो जाएगा x into x plus ten is equal to ये हो गया आपका twenty four x plus one twenty और ये वैल्यू आप देखना क्या बना आपका x square plus ten x is equal to twenty four x plus one twenty. यहाँ से आप सिंप्लीफाई करोगे तो आपको मिलेगा x square minus twelve x minus twelve x minus fourteen x minus fourteen x plus की जगह यहाँ हो जाएगा minus one twenty equal to zero. Now the next task is आपको अब करना पड़ेगा इसको simplify. X square plus ten x यहाँ मिला और हाँ आपको दिख गया कि टू एक्स प्लस टेन मिल रहा है, तो ऐसे मिल गया। अब देखिए अगला टास्क क्या है कि आप इसके बारे में सोचिए कि इसको फैक्टराइज करें, तो आपको दिख रहा होगा कि ट्वेंटी और सिक्स से काम बनेगा। तो यहाँ पर x की वैल्यू आ जाएगी ट्वेंटी और माइनस सिक्स। आपको पता है कि आपको पॉजिटिव वैल्यू लेनी है तो x की वैल्यू ट्वेंटी आ गई। ये कॉम्प्लेक्स प्रोसेस हो गया, ये क्वेश्चन बना के इसको सॉल्व करना बेहतर है। इस क्वेश्चन को हम कैसे करें, सिंपली ऐसे, right. Will simply go through the question और उसके बाद हम वैल्यूज़ को गेस करने की कोशिश करेंगे और आसानी से हो जाती है क्योंकि गैप पता है तो we can randomly try out various combinations, ठीक है, है ना, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि तीन पाइप्स हैं पी क्यू और आर, ये सेपरेटली एक सिस्टर्न को फोर एट ट्वेल्व आवर्स में भर सकते हैं और एक पाइप आपके पास एस है वो एम्प्टी कर सकता है कंप्लीटली फिल्ड सिस्टर्न को टेन आवर्स में। तो बताना इसमें कौन सा अरेंजमेंट फिल करेगा एम्प्टी सिस्टर्न को कम समय में देन द अदर्स, दूसरे की तुलना में। ये आपके ऑप्शंस हैं। तो देखिए यहाँ पर करेंगे क्या हम, हमें ऑप्शंस के हिसाब से ये वेरीफाई करना पड़ेगा कि कहाँ पर हमारा तेज फिलिंग होगा जो हमें निकालना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, मेनी ऑप्शंस आर देयर. जैसे आ, मैं आपको अभी जो बताने जा रहा हूँ उसको बहुत इत्मीनान से आप देखिएगा। इसमें हम पहले तो मानते हैं वर्क यूनिट्स। अगर आप वर्क यूनिट एज्यूम करोगे तो फोर एट ट्वेल्व और टेन का वर्क यूनिट निकालो, एलसीएम निकालो। So what number can be there, one twenty, है ना, वन ट्वेंटी सबका एलसीएम हो जाएगा। तो आप कहोगे पी जो है मुझे दे देगा वन ट्वेंटी बाई फोर यानी थर्टी यूनिट्स, क्यू मुझे दे देगा one twenty by eight, one twenty by eight अगर आप निकालते हो तो ये हो जाएगा फिफ्टीन। आर आपको क्या दे देगा वन ट्वेंटी बाई ट्वेल्व यानी टेन। और अगर आप यहाँ से एस निकालोगे जो कि निगेटिव में देगा क्योंकि वो एम्प्टी कर रहा है, तो ये हो जाएगा आपका माइनस ट्वेल्व, ठीक है। अब जिस ऑप्शन में total number of units per hour सबसे ज़्यादा आएंगी वो इसको जल्दी फिल करेगा। सो अगर क्यू की बात करेंगे एलोन, तो क्यू एलोन मुझे कितना दे रहा है फिफ्टीन। पी और एस अगर ओपन है तो मुझे कितना दे रहा है ये एटीन। पी आर एस अगर ओपन है, आप खुद देखो P R S, so P और एस के साथ आर भी है तो ये वैल्यू मुझे कितना देगा, आप कहोगे एटीन प्लस टेन ट्वेंटी एट, फिर आपसे कह रहा है P Q and S are open, P Q अगर ओपन है तो 45 माइनस ट्वेल्व ये आपका हो गया 37, ऑलराइट 37। तो आपका आंसर यहाँ से क्या हो गया, डी ऑप्शन, पहला तरीका, फर्स्ट मेथड। पर आपको देखिए ध्यान से देखना है कि क्या ये बेस्ट मेथड है इस क्वेश्चन को करने का। अब देखिए इस क्वेश्चन को करने का दूसरा ज़्यादा लॉजिकल तरीका क्या हो सकता था। सबके टाइम पता है मुझे, है ना, 4 8 12 और इसका टाइम है 10। तो अगर मैं टाइम के टर्म्स में इनको अरेंज करूं तो सबसे कम टाइम कौन ले रहा है, आप कहोगे सबसे कम टाइम ले रहा है पी, तो मैं यहाँ लिखूंगा पी, फिर कौन ले रहा है क्यू, फिर कौन ले रहा है एस, फिर ले रहा है आर। तो ये ऑर्डर है जिसमें इनका टाइम इंक्रीज कर रहा है। जब टाइम इंक्रीज करता है तो एफिशिएंसी डिक्रीज करती है, तो यानी पी क्यू एस आर ये ऑर्डर है इनकी एफिशिएंसीज का। जहां पर आपको पता है कि एस नेगेटिव है, एस एम्प्टी कर रहा है इसको। अब लेकिन आप मुझे एक बात बताओ कि अगर मैं इसमें ऑप्शंस कंपेयर करूं, आपको ध्यान से देखना है यहाँ पर, तो अगर मैं पी आर एस देखूं और पी क्यू एस देखूं तो देखो इसमें कॉमन क्या है, पी और एस दोनों में कॉमन है कि नहीं, पी और एस दोनों में कॉमन हो गया, तो इसका तो कोई इंपैक्ट ही नहीं है। अब क्यू और आर में कौन तेज है वो डिसाइड करेगा कि किसकी टोटल एफिशिएंसी ज़्यादा है। मैं कह रहा हूं आप देखो ऑप्शन सी और ऑप्शन डी, अगर आप ऑप्शन सी और ऑप्शन डी देख रहे हो, इवन आप ऑप्शन बी भी देखो, राइट, गेटिंग माय पॉइंट not. ये तीन ऑप्शन अगर आप देखते हो तो इन तीनों में पी और एस तो है ही है सब में, तो पी और एस को हटा दो, एक में क्यू बचा, एक में आर बचा और एक में कुछ बचा ही नहीं। आपको पता है क्यू भी फिल करता है, आर भी फिल करता है, तो अब इन तीनों में अगर कोई हाईएस्ट होगा तो कौन हाईएस्ट होगा, जिसमें क्यू है। कंपेयर ही तो करना है, तो डी हो गया। अब सवाल यह है कि क्या डी की वैल्यू ए से ज़्यादा है, डी की वैल्यू क्या ए से ज़्यादा है? तो अब देखो ध्यान से कि पी और एस का नेट पॉजिटिव है नेगेटिव है, P Q S D option है और ए ऑप्शन केवल क्यू है। क्लियर क्लियर। अब देखो जो केवल क्यू है आपको कैसे अंडरस्टैंड करना है कि पी क्यू एस उससे ज़्यादा डेफिनेटली है, क्यों? क्योंकि पी और क्यू को अगर आप मिलाते हो और एस उसमें माइनस करते हो तो एस की एफिशिएंसी इवन क्यू से कम है, तो इवन क्यू जितना भरेगा उतना भी एस खाली नहीं कर पाएगा। तो एक ऑप्शन में खाली क्यू लिखा है और एक ऑप्शन में लिखा है P plus Q minus S, और क्यू माइनस एस को अगर हम साथ में मिलाएंगे तो ये डेफिनेटली पॉजिटिव देगा, तो ओवरऑल वैल्यू पी से भी ज़्यादा आएगी, तो that means D is more. तो ये ज़्यादा लॉजिकल है, केवल ऑप्शन देख के आंसर लगाना इस क्वेश्चन में संभव है। आपको ये सब लिखना नहीं है, बट अगर आपको कोई भी तकलीफ है तो आप लिखो, कोई तकलीफ नहीं है, आसानी से आंसर आएगा। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक सिस्टर्न है, उसमें दो पाइप प्रोवाइडेड है ए और बी। ए कह रहा है फिल कर सकता है इसको 20 मिनट में और बी इसको एम्प्टी कर सकता है 30 मिनट में। कह रहा है इन दोनों को ओपन रखा गया है alternatively for 1 minute each. बड़े इंटरेस्टिंग केसेस होते हैं अल्टरनेट वाले। बताना है how soon will the cistern be filled, alternate का केस है। पहला काम आपको समझना यह है कि भाई 20 और 30 का एलसीएम क्या है। आप कहोगे कि एलसीएम हम इसका ले सकते हैं 60। 60 यूनिट्स अगर आपने मान लिया कि टोटल वर्क यूनिट है या सिस्टर्न की यूनिट है, तो आप कहोगे ए निकालेंगे तो 60 बाई 20 आएगा जो कि होगा आपका 3 यूनिट्स, बी निकालेंगे तो 60 अपॉन 30 आएगा जो कि हो गया 2 यूनिट्स पर मिनट।
आपको ये दिया हुआ है कि ए भर सकता है और बी खाली कर सकता है, तो ये कहानी हुई। अब अल्टरनेटिवली इनको वन मिनट के लिए छोड़ा गया है, इस क्वेश्चन में बोल रहा है अल्टरनेटिवली वन मिनट के लिए, कोई ऑर्डर नहीं दिया है, ठीक है। तो हम ये मान के चलेंगे ए पहले खुलेगा फिर बी बंद होगा, क्योंकि कोई डेफिनेट ऑर्डर नहीं दिया इन्होंने, ठीक है, बताया नहीं है। लेकिन यहाँ लिखा हुआ है ना A and B are kept open alternatively for one minute each, तो हम मानेंगे ए पहले है फिर बी बाद में। तो आप कहोगे पहले मिनट में क्या होगा, ए करेगा, दूसरे मिनट में क्या करेगा, बी करेगा। ए क्या करेगा, भरेगा तीन यूनिट, और बी क्या करेगा, खाली करेगा दो यूनिट। तो मैं ये कहूँगा कि ये हो गया दो मिनट की कहानी, ये हो गया आपका ए, ये हो गया आपका बी, और ये दोनों की कहानी क्या है, वन मिनट और वन मिनट की है, ठीक, वन मिनट और वन मिनट की है, क्लियर। तो ये दोनों की कहानी आपकी एक एक मिनट की हो गई। अब आप मुझे बताओ कि नेट इन दो मिनट में क्या हो रहा है, नेट क्या हो रहा है इसमें, वन यूनिट फिल हो रहा है, ठीक है। अब जैसे ही आप ये देखोगे और आप कहोगे कि सिक्सटी यूनिट का मामला है, तो आप कहोगे वन यूनिट टू मिनट्स में फिल हो रहा है, तो मैं ऐसे लिखूंगा कि टू मिनट्स में ये फिल हुआ आपका वन यूनिट। तो आप कहोगे अगर मुझे टोटल सिक्सटी यूनिट्स फिल करना है तो मैं यहाँ लिखूंगा सिक्सटी यूनिट्स, और इसको मैं सिक्सटी से मल्टीप्लाई करूंगा तो सिक्सटी इंटू टू कितना हो गया, वन ट्वेंटी मिनट्स। और आप प्रॉम्प्ट होकर आंसर मार्क करोगे डी, जो कि है सरासर गलत। अब देखिए आपको ये समझना है कि आखिर 120 मिनट को मैंने गलत क्यों बोला है, कि ये रॉन्ग क्यों है। रॉन्ग इसलिए देखिए कि आप देखो ध्यान से कि अगर 120 मिनट आपने आंसर मार्क किया तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि वन ट्वेंटियथ मिनट में क्या हुआ होगा। आपको पता है वन ट्वेंटियथ मिनट में ये दो यूनिट खाली हुआ होगा। अब आप कह रहे हो कि दो मिनट, दो यूनिट खाली हुआ है वन ट्वेंटियथ मिनट में, तो वो खाली होने के बाद आपका टोटल सिक्सटी यूनिट फिल्ड है। तो क्या मैं आपसे ये सवाल नहीं करूंगा, इसका मतलब ये टैंक पहले ही भर गया। जब टैंक पहले ही भर गया तभी तो आप कुछ खाली करके इसका नेट सिक्सटी यूनिट दिखा रहे हो, टैंक तो इसका मतलब पहले ही भर चुका है। तो आप कहोगे इसका मतलब ये हुआ कि वन हंड्रेड नाइनटीन्थ यूनिट में, वन हंड्रेड नाइनटीन्थ मिनट की अगर हम बात करेंगे, इसमें तो थ्री यूनिट आपका फिल हुआ होगा, क्लियर। अब थ्री यूनिट प्लस करके टू यूनिट माइनस करने पे वन ट्वेंटी अगर आपका आंसर सिक्सटी यूनिट दे रहा है, इसका मतलब इसकी फिलिंग इससे पहले भी हो चुकी है। ट्राई टू अंडरस्टैंड, इससे पहले इसकी फिलिंग हो चुकी है। तो ये अब हमें फाइंड आउट करना पड़ेगा कि फिलिंग पहले कब हो जाएगी। तो देखिए इसका बेस्ट प्रोसेस क्या है कि आप पहले सिक्सटी यूनिट में से थ्री यूनिट माइनस कर लो। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि अगर मैं एक पूरा मिनट फिलिंग के लिए दूं तीन मिनट का, तो उसमें भरना नहीं चाहिए। अगर मैं केवल फोकस करूंगा सिक्सटी यूनिट्स, फिफ्टी सेवन यूनिट्स को भरने में पहले, तो मुझे पता है कि देखो अगर लेट से कि कोई क्वांटिटी फिफ्टी सेवन यूनिट भर भी गई है तो मैक्सिमम एक मिनट में थ्री यूनिट भरता है और दो यूनिट निकलता है। तो अगर मैं केवल फिफ्टी सेवन यूनिट पे फोकस कर रहा हूं तो इसमें कोई चांस नहीं है कि इसके पहले टैंक फिल हुआ होगा।
कि खाली होके ये 57 यूनिट मुझे दिखा रहा है, नहीं, 57 तक टैंक कभी भरा नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि इसको एक पूरा मिनट चाहिए थ्री यूनिट भरने के लिए। और ठीक है, तो 57 यूनिट पे फोकस करो आप, तो आप कहोगे कि ये वैल्यू 57 यूनिट भरने में मुझे कितना लगेगा, डबल ऑफ इट, यानी 114 मिनट्स इतना लगेगा। अब आपको पता है कि अगर तीन यूनिट आपको और भरना है, थ्री यूनिट्स अगर आपको और भरना है तो कितना टाइम लगेगा आपको, एक मिनट और लगेगा, क्योंकि वन हंड्रेड फिफ्टींथ मिनट में, वन हंड्रेड फिफ्टींथ मिनट में आपका टैंक क्या करेगा, इसको फिल करेगा, थ्री यूनिट फिल करेगा, टैंक का 120 यूनिट और 60 यूनिट पहली बार पूरा हो गया, कब, 115 मिनट के बाद, इसलिए इसका करेक्ट आंसर है 115 मिनट। तो आप ध्यान रखिएगा ऐसे सवालों में कि ये मिस्टेक ना हो कि आप नेट निकाल के और तुरंत आंसर मार्क कर दें। ये दोनों जब हमने यूनिट बना ली तो हमें लग रहा है दोनों एक साथ हो रहा है, नहीं, दोनों एक साथ नहीं हो रहा है, एक मिनट पे फिलिंग हो रही है फिर अगले मिनट में खाली हो रहा है। जब हम इनको साथ में लेके चल रहे हैं तो हम नेट वन मिनट जो लेके चल रहे हैं इसमें हम कई बार मिस्टेक कर जाएंगे अगर हम डायरेक्टली ऐसे करेंगे तो। हमें सोचना पड़ेगा कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो मेरा आंसर आ रहा है उसके पहले ही फिलिंग हो चुकी हो। यहाँ ये आंसर 60 यूनिट कब आया, 2 यूनिट इसके पहले वाले मिनट में निकलने के बाद, इसका मतलब फिलिंग पहले हुई है, तब मैंने ये पूरा प्रोसेस अपनाया और आंसर निकाला। तो उम्मीद करता हूँ ये लेसन आपको, ये क्वेश्चन आपको काफ़ी कुछ सिखाएगा। अब देखिए क्वेश्चन ध्यान से देखिए, कह रहा है दो पाइप्स हैं ए और बी, उनको 36 मिनट 45 मिनट में भर सकते हैं। एक पाइप सी है जिसको एम्प्टी कर सकता है 30 मिनट में। पहले ए और बी खोला गया है, फिर कह रहा है 7 मिनट्स के बाद सी को भी खोल दिया गया, तो टैंक कितनी देर में फिल हो जाएगा। देखिए सबसे पहले आप करो एलसीएम निकालो इन तीनों नंबर्स का, 36, 45 और 30, तो ये आपका आ जाएगा 180 यूनिट्स। अब आप कहोगे कि जो ए है वो 36 इंटू फाइव देगा तो 5 यूनिट्स होगा, बी जो होगा वो 45 इंटू फोर आएगा तो 4 यूनिट्स होगा, सी आपका 30 इंटू सिक्स होगा तो माइनस सिक्स बनेगा, ठीक है, क्योंकि वो एम्प्टी कर रहा है। अब यहाँ पर कहा है ए और बी को खोला गया, 7 मिनट्स के बाद सी को खोला गया। मैं इसको कैसे अंडरस्टैंड कर सकता हूँ कि ए और बी को सी से 7 मिनट्स ज़्यादा मिले हैं। तो मैं पहले निकालूंगा कि इन 7 मिनट्स में ए और बी क्या करेंगे। तो आप कहोगे ए और बी मिलके इन 7 मिनट्स में 5 और 4 कितना है, 9 यूनिट्स। सो 9 यूनिट्स से अगर आप ध्यान से देखो तो ए और बी 9 इंटू सेवन मिनट्स यानी 63 यूनिट्स फिल कर चुके होंगे। अब कितना बाकी है, आप कहोगे 117 यूनिट्स, क्योंकि 180 टोटल है। ये कौन कर रहा है, ए बी सी मिला के। तो ए बी सी को अगर आप मिलाओगे तो आपको मिलेगा 5 4 9 minus 6 3 units. So 3 unit से अगर आप डिवाइड करोगे तो यहाँ से आपको टाइम मिलेगा। आप तो आप कहोगे ये 40 तो नहीं है, ध्यान से देखना ये 40 तो नहीं है, तो अगर ये 40 नहीं है तो 40 से कितना कम है, एक कम है, तो ये 39 मिनट्स यहाँ आ गया, ठीक है। अब देखो अगर मुझे टोटल टाइम निकालना है कि टैंक कितने टाइम में फिलअप हुआ है, तो आप कहोगे 39 मिनट्स तो 7 मिनट्स के बाद और लगेंगे, तो यानी 39 प्लस 7 अगर आप करते हो तो आपको 46 मिनट आंसर मिलेगा, जो कि 20 का करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बट आपको सही तरीके से करना या आना चाहिए, तभी आप इसको आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, वरना अननेसेसरी टाइम कंज्यूम कर लेगा आपका, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि दो पाइप्स हैं एक सिस्टम में और एक फिल कर सकता है इसको वाटर से एट आवर्स में, दूसरा एम्प्टी कर सकता है फाइव आवर्स में। कह रहा है कितने घंटे में सिस्टम को खाली हो जाएगा अगर दोनों पाइप को ओपन किया जाए एक साथ, जब थ्री बाई फोर सिस्टम का फुल है, थ्री बाई फोर ही फुल है। तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है सर, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि यहाँ पर आंसर कैलकुलेट करने के लिए आप कहोगे एट आवर्स और फाइव आवर्स। आप अगर एलसीएम का रूट यूज़ करोगे तो आप कहोगे forty units total work units हो गई। तो ये हो गया आपका पहला वाला फाइव यूनिट्स, ये फिल कर रहा है, और एक हो गया आपका फाइव, तो ये हो गया माइनस एट यूनिट्स जो खाली कर रहा है। ठीक है, यानी खाली करने वाले का एक्चुअली रेट ज़्यादा है। क्लियर है कि नहीं है? इनका नेट कितना बनेगा आपका, बनेगा माइनस थ्री यूनिट्स। अब कह रहा है कि थ्री फोर्थ फुल है, थ्री फोर्थ फुल का मतलब क्या है, थर्टी यूनिट्स फिल्ड है। थर्टी यूनिट अगर फिल्ड है और आपने कहा है इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि दोनों पाइप को खोल दिया गया, अगर आपने दोनों पाइप्स को खोल दिया तो थ्री यूनिट के रेट से खाली होना शुरू हो जाएगा, टेन आवर्स लगेंगे इसको खाली करने में। इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका, टेन आवर्स। ठीक है, सिंपल इजी। अब देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे कि तीन पाइप्स ए बी सी हैं, वो एक टैंक को six hours, nine hours, twelve hours में फिल कर सकते हैं। बी और सी को ओपन किया गया है हाफ एन आवर के लिए, देन ए को खोला गया है। बताना है कि, कि तीनों पाइप को कितना टाइम लगेगा रिमेनिंग पार्ट को भरने में। ध्यान से समझिएगा, बी और सी को अगर आपने हाफ एन आवर के लिए एक्स्ट्रा खोल रखा है तो आप पहले तो इन तीनों का एलसीएम निकालो। तो क्या इसका एलसीएम थर्टी सिक्स आएगा? यस। इसका सिक्स नाइन ट्वेल्व का एलसीएम अगर थर्टी सिक्स है, तो ए की एफिशिएंसी हो गई सिक्स यूनिट्स, बी की एफिशिएंसी हो गई आपकी फोर यूनिट्स, सी की एफिशिएंसी हो गई कितना, थ्री यूनिट्स। क्लियर? अब आपसे कहा गया हाफ एन आवर के लिए बी और सी को आपने खोला है, तो ये फोर और थ्री बनेगा सेवन, सेवन को अगर पॉइंट फाइव यानी हाफ एन आवर से मल्टीप्लाई करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव यूनिट्स भर चुका है। टोटल वर्क यूनिट आपने कितना माना है, थर्टी सिक्स। थ्री पॉइंट फाइव अगर भर चुका है बी और सी ने अकेले मिलके, तो thirty six minus three point five कितना हुआ आपका, ये हो गया आपका थर्टी टू पॉइंट फाइव। ये कौन भरेगा आप, ए बी सी तीनों मिलके, तो सिक्स फोर टेन और थ्री कितना हुआ आपका, थर्टीन हुआ। इसको अगर आप डिवाइड करोगे तो ये आपको देगा टू पॉइंट फाइव आवर्स। यही पूछ रहा था कि रिमेनिंग को भरने में कितना टाइम लगेगा, इसका आंसर है टू पॉइंट फाइव आवर्स। सो उम्मीद करता हूँ लेसन आपको पसंद आया होगा। Thank you, have a great time. आप सभी को रेमो का नमस्कार। pipe and cistern के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं और क्वेश्चंस का डिस्कशन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि पाइप एक्स और वाई को साइमल्टेनियसली ओपन किया गया है और कह रहा है कि can fill a tank in six minutes. अगर वाई जो है फाइव मिनट्स लेता है ज़्यादा एक्स से टैंक को फिल करने में, तो बताना है the time in which X and Y will fill the tank separately will be respectively. एक साथ सिक्स मिनट्स। ये भी दिया हुआ है कि वाई और एक्स में अगर कंपैरिजन करेंगे तो वाई फाइव मिनट्स ज़्यादा लेता है एक्स से। अब ये बताओ मुझे कि अगर सिक्स मिनट्स टोटल लगते हैं तो क्या आप ये सोच सकते हो कि नेट अगर पर मिनट में निकालूंगा तो सिक्सटीन पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट आना चाहिए?
वन अपॉन सिक्स एक मिनट में। अब आप चाहो तो ऑप्शन चेक करो और ऑप्शन में आपको पता है कि निकालना है कि एक्स और वाई रेस्पेक्टिवली कितना टाइम लेंगे। आपको पता है वाई एक्स से ज़्यादा टाइम ले रहा है, वाई एक्स से ज़्यादा टाइम ले रहा है तो सेकंड वाली वैल्यू फर्स्ट वाले से बड़ी होनी चाहिए। वाई ज़्यादा टाइम ले रहा है एक्स से, ये दिया हुआ है कि वाई फाइव मिनट ज़्यादा ले रहा है, तो जो वाई का टाइम है जो बाद में लिखा हुआ है वो पहले वाले से बड़ा होना चाहिए। ये केवल दो ऑप्शन में हो रहा है, ए और बी, तो आप सी और डी को ऐसे ही गलत कर सकते हो कि ये सही नहीं है, एक्स बड़ा नहीं हो सकता है, एक्स कम टाइम ले रहा है। अब इन दोनों में से देख लो कौन सा ऑप्शन ऐसा फुलफिल करेगा। तो आप कहोगे ये है टेन और फिफ्टीन, आप बताओ टेन के लिए वन बाई टेन करोगे तो आपको टेन परसेंट मिलेगा और वन अपॉन फिफ्टीन आपको six point six seven percent देता है या नहीं देता है? यस। तो क्या टोटल वैल्यू आपकी sixteen point six seven percent हो गई? तो क्या पहला ऑप्शन सही हो गया? यस, पहला सही हुआ तो दूसरा अपने आप गलत हो गया। तो आपको यहाँ पर वैल्यूज रख के देखना है, इस तरीके से अगर करोगे तो कम समय लगेगा, वरना फिर आपका ट्रेडिशनल तरीका काम करेगा कि वन अपॉन सिक्स और आपने कहा कि y जो है अगर x वाले को मैंने बोला x टाइम ले रहा है तो y कितना लगेगा, इससे फाइव मिनट ज़्यादा, तो ये बनेगा x प्लस फाइव। अब या तो आप ऑप्शन से वेरीफाई करोगे कि कौन सी वैल्यू मैच करेगी, या फिर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे और क्रॉस मल्टीप्लाई करके आप देखोगे क्या वैल्यू मिलेगी। तो ये आपको मिलेगा six into two x plus five और यहाँ पर ये वैल्यू हो जाएगी आपकी x into x plus five, ऐसे हो जाएगा। अब फिर आप इसको क्वाड्रेटिक सॉल्व करोगे तो आपको मिलेगा x square plus five x is equal to twelve x plus thirty. यहाँ से आपको मिलेगा x square minus seven x minus thirty is equal to zero. Clear मिला। अब आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से आपको फैक्टराइज करना पड़ेगा। अब फैक्टराइजेशन में आपको ये देखना पड़ेगा कि आपको यहाँ पर क्या वैल्यूज मिलने वाली है। मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि आपने अभी जो कुछ वैल्यू ली है, अभी जो कुछ वैल्यू ली है इसके हिसाब से आप फैक्टराइजेशन आप करोगे तो आपको यहाँ पर टेन और थ्री मिल जाएंगे। टेन और थ्री अगर मिलेंगे तो आप इसको सॉल्व करोगे तो ये एक्स माइनस टेन और x plus three is equal to zero बनेगा। तो आपको बताया यहाँ एक्स की वैल्यू टेन आ जाएगी और माइनस थ्री, माइनस थ्री लेना नहीं है तो एक्स की वैल्यू क्या हो गई आपकी टेन, एक्स की वैल्यू टेन हो गई तो ए ऑप्शन टेन और फिफ्टीन करेक्ट हो गया। तो that's the right answer here. देखिए क्वेश्चन करा कि एक पंप है can fill a tank with water in two hours, water से दो घंटे में भर सकता है। फिर कह रहा है लेकिन एक लीक की वजह से टैंक में लीक है तो इसको सेवन बाई थ्री आवर्स लगते हैं इसको फिल करने में। तो बताना है कि leak can drain all the water of the tank in how many hours. अब देख ध्यान से समझो कि टू आवर्स इसको आइडियली लगते, टू आवर्स इसको आइडियली लगते, लेकिन सेवन बाई थ्री आवर्स लगे, यानी two one by three hours यहाँ पर आपको लगे। कितना लगा है आपको? Two one by three hours यहाँ पर लगे। अब ये वन बाई थ्री आवर्स जो एक्स्ट्रा लगा वो क्यों लगा? वन बाई थ्री आवर्स जो एक्स्ट्रा लगा वो क्यों लगा?
वो इसलिए लगा होगा क्योंकि लीक शुरू से काम कर रहा है। तो लीक ने क्या किया होगा कि जितना फिलिंग हुई है टू आवर्स में, अगर टू आवर्स की बात करें तो टू आवर्स के एंड में टैंक पूरा भरा हुआ नहीं होगा, लीक ने कुछ वाटर निकाल भी दिया होगा। ए extra one by three hours इसलिए लग रहा है ताकि नेट जो फिलिंग हो वो उसको बैलेंस आउट कर ले। अब मैं क्या समझ सकता हूं कि अगर two one by three hours तक ये पूरा टैंक ने काम किया है तो देखो फिलिंग टैंक ने कितना भरा होगा इसको, जो फिलिंग पाइप है, फिलिंग पाइप ने या पंप ने क्या किया होगा, फिलिंग पंप ने इसको कितना भरा होगा। आपको पता है कि टू आवर्स में तो ये पूरा भर ही देता, लेकिन plus one by three hours उसने एक्स्ट्रा काम किया है। अब ध्यान से देखो कि यहाँ पर अगर मैं बोलूँ कि जो लीक पाइप है उस लीक पंप ने कितना काम किया है, लीक पाइप ने, तो लीक पाइप ने आप कहोगे कि पूरा two one by three hours तक काम किया या नहीं किया, यस पूरा काम किया। तो अब जरा मेरी बात आप एक समझ लो कि इसका ये मतलब हुआ कि अगर मैं फिलिंग की बात करूं तो टू आवर में टैंक फिल हो गया होता, लेकिन इसने one by three extra filling करी है अपनी कैपेसिटी से। वो क्यों करी है? क्योंकि लीक ने इतने टाइम तक ऑपरेट किया है। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि टाइम जो फिलिंग पंप का इक्विवेलेंट है लीक पाइप से वो कितना है, वो आप कहोगे कि इसका जो two one by three time में फिलिंग है वो इसका वन बाई थ्री के बराबर है, ये सेवन बाई थ्री आप लिखोगे तो यहाँ से आपको रेशियो मिलेगा वन रेशियो सेवन। क्या रेशियो मिलेगा? One ratio seven. ये टाइम रेशियो हुआ तो मैं कहूँगा कि क्या एफिशिएंसी रेशियो आएगा, एफिशिएंसी रेशियो आपका आ गया सेवन रेशियो वन, आया या नहीं आया? एनीवेज देखिए क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि लीक को अगर ड्रेन करना है पूरे वाटर को तो कितना टाइम लगेगा। आप सिंपल सी एक बात बताओ कि अगर इसको टू आवर्स लगता है, ये जो चीज़ दो आवर्स में कर सकता है फिल, इसको पूरा खाली करना है तो कितना टाइम लगेगा? अगर एफिशिएंसी रेशियो वन रेशियो सेवन है, टाइम रेशियो वन रेशियो सेवन है तो ठीक है, जितना ये वन आवर में खाली भरेगा उतना ये सेवन आवर में खाली करेगा, तो जितना ये टू आवर्स में भरेगा इतना ये फोर्टीन आवर्स में खाली करेगा। तो आंसर क्या हो गया आपका? डी। डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। इसमें आपको कोई पैनिक होने की आवश्यकता नहीं थी, ऐसे आसानी से हो जाएगा। अगर आपको इसको ट्रेडिशनल प्रोसेस सॉल्व करना है तो आप कहोगे वन अपॉन एक्स, ठीक है, वन अपॉन एक्स बोलोगे नहीं, आप बोलोगे सीधे one upon two. One upon two हो गया रेट ऑफ फिलिंग, और जो लीक है उसको मैं कह सकता हूँ वन अपॉन एल, वो वन अपॉन एल इससे निकाल रहा है, ये वैल्यू हो गई one upon seven by three, हुआ कि नहीं हुआ? ये one upon seven by three हुआ, देखो क्या मिला आपको, one upon two minus one upon L is equal to three upon seven. यहाँ से देखना one upon L is equal to one upon two minus three upon seven is equal to यहाँ पर आपका फोर्टीन हुआ, सेवन माइनस सिक्स कितना हुआ वन। सो लीक का जो कैपेसिटी आपको मिला यहाँ पर वो मिला फोर्टीन आवर्स। ट्रेडिशनल प्रोसेस से ऐसा लगेगा, पर अगर आप ये लॉजिक समझते हो मेरा तो आप आसानी से इसको जल्दी लगा पाओगे, क्योंकि आप सीधे टाइम रेशियो लिख दोगे और आपका आंसर भी आ जाएगा, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि एक टैप है वो एक टैंक को सिक्स आवर्स में फिल कर सकता है और कह रहा है after half the tank is filled, जब हाफ टैंक इसका फिल हो जाता है तो कह रहा है three more similar taps are open, तीन ऐसे ही और टैप्स खुल जाते हैं आधा टैंक ओपन होने के बाद। तो बताना है what is the total time taken to fill the tank completely. अब देखो ध्यान से, सिक्स आवर्स में ये पूरा भर जाता है, ये क्लियर है। हाफ टैंक जब फिल होगा तो कितना टाइम लग चुका होगा, थ्री आवर्स लग चुका होगा। यानी अगर वही टैंक मैं सेम तरीके से आगे बढ़ूं तो थ्री आवर्स और लगेंगे और ये पूरा भर जाएगा। लेकिन कह रहा है कि three more similar taps are open, अगर तीन और टैप्स खुल गए तो अब आप कहोगे कि जो एफिशिएंसी है वो फोर टाइम्स हो गई। एक टैप ऑलरेडी था, थ्री और टैप्स सिमिलर खुल गए तो एफिशिएंसी चार गुना हो गई। सो जब एफिशिएंसी फोर टाइम्स होती है तो टाइम वन फोर्थ हो जाता है। तो जो आपको अब टाइम लगेगा वो लगेगा three hours plus forty five minutes. तो आप ऐसे लिख सकते हो थ्री आवर्स और यहाँ पर आप लिख सकते हो फोर्टी फाइव मिनट्स, यानी आपका आंसर क्या हो गया, डी ऑप्शन। सिंपल है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, नहीं बस सोचना सोचना आपको आना चाहिए, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक टैंक है उसमें दो टैप्स लगे हैं और कह रहा है कि जो पहला टैप है वो टैंक को 45 मिनट्स में फिल कर सकता है और जो दूसरा टैप है आपका वो इसको एम्प्टी कर सकता है एक घंटे में, ठीक है। तो पहला टैप कह रहा है कि इसको फिल कर सकता है 45 मिनट में और सेकंड टैप इसको एम्प्टी कर सकता है वन आवर में। अब कह रहा है कि अगर दोनों टैप को ओपन किया जाए अल्टरनेटिवली एक मिनट के लिए तो बताना है in how many hours the empty tank will be filled completely, ठीक है। तो इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है और ऑप्शंस को आप देखोगे तो काफी अच्छा खासा टाइम में गैप है, राइट, काफी अच्छा खासा टाइम में गैप है। तो जरा पहले अंडरस्टैंड करते हैं कि इस क्वेश्चन को आप कैसे करोगे। आप पहले एज्यूम करो कि देखो एक दिया है 45 मिनट्स में फिलिंग और एक आपको दिया है वन आवर में, यानी 60 मिनट्स में एम्प्टिंग, 60 मिनट्स में एम्प्टिंग। अब अगर मैं एलसीएम की बात करूं तो मैं कहूंगा 180 यूनिट एज्यूम करूंगा। तो ये जो पहला वाला टैंक है टैंक वन, तो टैंक वन से आपको क्या मिलेगा, आई मीन टैप वन, सो आपको मिलेगा, ये रेट आपको देगा 45 टाइम्स फोर, तो ये हो जाएगा आपका फोर यूनिट्स पर मिनट। और ये जो आपका टैप टू है ये आपको देगा थ्री यूनिट्स पर मिनट, तो ये हो गया आपका। अब आप कहोगे कि ये एम्प्टी वाला है, ये फिलिंग वाला है, तो प्लस माइनस कर दिया। अब अगर मैं कंबाइन करूं लेट से दो मिनट को, तो टू मिनट अगर मैं कंबाइन करता हूं तो आपको नेट मिलेगा वन। टू मिनट कंबाइन करोगे तो आपको क्या मिलेगा, नेट फोर माइनस थ्री वन। अगर आपको वन एट्टी मिनट्स बनाना है तो आप अब सिंपल सा आपको समझ में आ रहा होगा कि अगर वन एट्टी मिनट्स के बाद वन एट्टी यूनिट्स जाना है तो मुझे इस वन वन के वन इंटू वन एट्टी कर लूँ, वन एट्टी स्लॉट्स। सो वन एट्टी स्लॉट्स अगर मिल जाएंगे तो वन यूनिट के वन एट्टी स्लॉट्स में हमारा फिल हो जाएगा। तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि आपका आंसर टू इंटू वन एट्टी।
हो जाएगा, क्योंकि एक स्लॉट आपका 180 मिनट्स का है तो ये आपका 360 मिनट हो गया। तो देखिए जब ये वैल्यू 360 मिनट आ गई तो आपको ये लग रहा होगा कि 360 बाई सिक्स आपका होगा सिक्स आवर्स। पर देखो एग्जामिनर इतना अच्छा है कि उसने सिक्स आवर्स ऑप्शन ही नहीं दिया है। अगर आप सिक्स आवर्स कहीं ऑप्शन में देखते और ऐसे निकाल के मार्क कर देते तो आप गलत हो जाते, क्योंकि जब भी ध्यान रखना कि फिलिंग हो रही है फिर एम्प्टिंग हो रही है, तो ऐसे केसेस में कई बार फिलिंग थोड़ा पहले हो जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये कैसे पता करें, ये कैसे पता करें कि फिलिंग कब हो गई इसकी कंप्लीट। अब मैं आपसे कहूंगा कि देखो 180 के पहले अगर आप जाओगे तो आप कहोगे इसके जस्ट पहले क्या हुआ होगा 180, जैसे आपने सिक्स आवर्स की बात करी तो मैं अगर बात करूं एक एक मिनट की, टोटल 360 मिनट है, तो आप जरा बताओ थ्री सिक्सटीएथ मिनट में क्या हुआ होगा। आप कहोगे थ्री सिक्सटीएथ मिनट में तीन यूनिट गया होगा। इवन मिनट में खाली होता है, ऑड मिनट में भरता है। तो आप कहोगे इसके पहले, यानी मैं कहूं अगर कि स्टोरी जो होगी जब थ्री फिफ्टी नाइन्थ मिनट खत्म हुआ होगा तब आपके पास 177 रहा होगा कि या 183 रहा होगा, आपके पास ऑलरेडी 183 होगा। क्लियर? तो मैं कहूँगा आप देखो साफ साफ यहाँ पर अगर ध्यान समझने की आवश्यकता है आपको यही कि ये जो वैल्यू 183 है ये 180 से ज़्यादा है, यानी फिलिंग पहले कंप्लीट हो चुकी है। आप कहोगे इस मिनट में एक्चुअल में फोर फिल हुआ होगा, अगर ये फोर फिल हुआ होगा तो आप कहोगे थ्री फिफ्टी एट्थ मिनट के एंड में मेरे पास कितना रहा होगा, आप कहोगे 179 रहा होगा। अब देखिए थ्री फिफ्टी एट मिनट में क्या हुआ होगा, थ्री खाली हुआ होगा, तो ये वैल्यू यहाँ पर कितनी रही होगी आपकी 182 रही होगी, तो थ्री कम होके ये मिला, यानी फिलिंग पहले ही हो चुकी है। आप कहोगे इसके पहले तो ये चार ऐड होके यहाँ आए होंगे हम, तो यहाँ पर जो वैल्यू होगी आपकी वो वैल्यू आपकी 178 होगी। आप कहोगे 178 कैसे मिला होगा, इसके पहले थ्री लेस हुआ होगा और थ्री लेस हुआ होगा तो ये वैल्यू ऑलरेडी 181 रही होगी। फिर आप कहोगे यहाँ पर आपका फोर ऐड हुआ होगा तो ये वैल्यू आपकी वन सेवेंटी सेवन पहले होगी। फिर आप कहोगे इसके पहले तो थ्री खाली हुआ होगा तो ये वैल्यू ऑलरेडी 180 होगी। तो मेरा कहने का मतलब अगर आप ध्यान से देखो या तो इस तरह से आप वापस जाओ तो यहाँ पर जब आपको 180 मिलेगा तो आप कहोगे इसके पहले वाले मिनट में ये वैल्यू कितनी रही होगी, एक सौ छिहत्तर प्लस चार, इसके पहले वाले मिनट में तीन ज़्यादा था यानी 179। इसका मतलब पहली बार जो फिलिंग कंप्लीट हो रही है वो यहाँ हो रही है। अब अगर आप काउंट बैक करोगे तो आपको क्या मिलेगा, देखो one two three four five six seven minute वापस गया हूं मैं, यानी पहली बार फिलिंग कहाँ कंप्लीट हो गई, सेवन मिनट्स पहले ही, यानी फाइव मिनट्स फाइव फिफ्टी थ्री पे हो गई। पर सवाल यह कि एग्जाम में क्या ऐसे बना बना के देखना पड़ेगा? नहीं, ऐसा नहीं करना है। देखिए आपको करना क्या है, मैं आपको बता रहा हूँ एग्जाम में। जब भी आपके पास ऐसी वैल्यू है 180 यूनिट्स आपको भरना है और आपको पता है कि इसके लास्ट वाले मिनट में खाली हुआ है कुछ, आप सेफली पहले इसमें क्या करो ना, फोर माइनस कर दो। फोर मैं इसलिए माइनस कर रहा हूँ, इसका रीजन मैं आपको बता रहा हूँ। आपको यहाँ वैल्यू मिल जाएगी 176। देखिए फोर इसलिए मैंने माइनस कर दिया है कि मुझे पता है कि अगर इसके बाद इसके बाद अगर मेरे पास इवन मिनट है, इसके बाद मेरे पास अगर इवन मिनट है लेट से, या ऑड मिनट होगा, अगर 176 की बात करूं मैं, 176 की बात करूं, मैंने 4 माइनस किया तो बेसिकली 176 तक भरने में हमें इवन नंबर ऑफ मिनट लगेंगे। अगला प्लस फोर होगा और उसके अगला माइनस थ्री होगा। अगर मैं इसके पहले बात करूं तो इसके पहले माइनस थ्री होगा और फिर प्लस फोर होगा। आप खुद देखो, अगर इसमें माइनस थ्री करोगे और प्लस फोर करोगे तो भी ये वन एट्टी पहले नहीं होगा। ध्यान से देखना, अगर हम 176 तक ही भरते हैं, यानी जो प्लस फोर है उसको पहले ही हटा दें, तो 176 तक वैल्यू अगर हम निकालते हैं कि 176 भरने में कितना टाइम लगेगा, तो इसमें इसके पहले फिलिंग नहीं हुई होगी। आप करके देख लो, इसके पहले मिनट में जाके आपको समझ में आ जाएगा, उसके पहले चले जाओ, 180 पहले नहीं हो सकता है। तो जब 4 आप सबसे पहले माइनस कर लोगे तो आपको अब देखना है कि 176 को भरने में कितना टाइम लगेगा, 176 कैपेसिटी कब होगी। तो आपको 176 कैपेसिटी अगर मुझे निकालनी है तो 1 आपको पता है एवरी 2 मिनट भरा जाता है, तो आप कहोगे 176 से मल्टीप्लाई करो इसको, अगर आप 176 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये वैल्यू आ जाएगी 352 मिनट्स। आई या नहीं आई? सो 352 मिनट्स में आपने कितना भर लिया, 176 यूनिट। अगला मिनट जैसे ही इसको आप दोगे, अगला मिनट जैसे ही आप दोगे तो 4 यूनिट इसमें और ऐड हो जाएगा फिलिंग वाला। खत्म हो गई कहानी। आपका टोटल 353 मिनट्स आपको लगेगा। इसमें 180 भर गया पहली बार। और ये वैल्यू किसके बराबर है, ये 5 आवर्स 53 मिनट्स के बराबर है, इसलिए आपका जो आंसर है वो आपका आंसर है डी, 5 आवर्स 53 मिनट्स। देखो ये सवाल अब देखो कह रहा है टू पाइप्स हैं, कह रहा है एक्स और वाई, और ये एक टैंक को 16 और 24 आवर्स में फिल कर सकते हैं। दोनों पाइप्स को ओपन किया गया है एक साथ, लेकिन लीक की वजह से इसे 2.4 आवर्स ज़्यादा लगे इस टैंक को फिल करने में, लीक की वजह से। तो बताना है कि how many hours can the leak empty the tank, तो लीक कितने टाइम में इस टैंक को एम्प्टी कर सकता है अकेले। क्लियर? अब देखो दोनों पाइप क्या है, फिलिंग है या नहीं है, तो एक 16 से फिलिंग है और एक आपको 24 से फिलिंग है। क्लियर और नॉट? यही तो दिया हुआ है। अब दोनों पाइप को कह रहा है ओपन किया गया, इन दोनों को हमने ओपन कर लिया और साथ में एक लीक भी है। तो आपको सबसे पहले ये पता लगाना है कि अगर ये दोनों पाइप्स हैं एक साथ तो कितने देर में ये एक्चुअल में भर जाता, पहले ये पता करो। ठीक है, तो आपको पता है कि इसकी एफिशिएंसी रेशियो अगर आप लिखोगे, टाइम रेशियो आपको दिया हुआ है, टाइम रेशियो कितना है आपका two ratio three, efficiency ratio कितना हो जाएगा आपका three ratio two. Alright, clear और नॉट? तो अगर वो आपको टाइम निकालना है तो टाइम निकालने के कई तरीके हैं, आपको फार्मूला भी पता है, एक फार्मूला होता है A B upon A plus B, तो उस फार्मूले से भी आप निकाल सकते हो कि दोनों को अगर मिला देंगे तो जो टाइम लगेगा वो लगेगा sixteen into twenty four upon sixteen plus twenty four forty. तो ये वैल्यू अगर आप सिंप्लीफाई यहाँ से करोगे तो आपको वैल्यू दे देगा एट फाइव ज़ा और एट थ्री ज़ा, तो ये हो गया आपका फोर्टी एट अपॉन फाइव। तो देखिए फोर्टी एट अपॉन फाइव कितना निकल के आ जाएगा आपका नाइन पॉइंट सिक्स आवर्स, मतलब नाइन पॉइंट सिक्स आवर्स में भर देता। एक तरीका। दूसरा तरीका आप ऐसे कर सकते हो कि आपको टाइम रेशियो पता है तो आपको एफिशिएंसी रेशियो पता है थ्री रेशियो टू, ओके, तो अगर आपको एफिशिएंसी रेशियो पता है तो आप वर्क यूनिट लगा सकते हो कि वर्क यूनिट मेरा कितना है, sixteen into three forty eight units. और अगर ये दोनों मिल गए तो 16 वाला दे रहा है 3 यूनिट्स पर डे, दे रहा है फाइव, टू यूनिट्स पर डे, मिला के कितना हो गया 5 यूनिट्स पर डे, forty eight upon five, यहाँ से भी आ गया 9.6 आवर्स। अब आपको पता है 9.6 आवर्स में पूरा भर जाता, लेकिन यहाँ पर फिलिंग 2.4 आवर्स ज़्यादा लग रही है। इसका मतलब अगर मैं एक्स और वाई बात करूं कि ये दोनों पाइप्स ने कितना देर तक काम किया, तो आप कहोगे 9.6 तो किया ही किया, 2.4 और किया बैलेंस आउट करने के लिए, तो ये हो गया आपका 12 आवर्स। ये 12 आवर्स तक काम कर रहा है। एक्स और वाई को अगर ध्यान से देखें टोटल, अब इस 12 आवर्स में आप कहोगे क्या है कि इन्होंने 9.6 आवर्स में तो उतनी कैपेसिटी भर दी होगी जितना टैंक की कैपेसिटी है, लेकिन लीक भी हो रहा था। तो इन्होंने जो 2.5 आवर्स एक्स्ट्रा लगाया वो क्यों लगाया? इन्होंने जो 2.5 आवर्स एक्स्ट्रा लगाया एक्स और वाई ने मिलके, वो इसलिए लगाना पड़ा 2.5 आवर्स, 2.4 आवर्स, क्योंकि 12 आवर्स तक लीक ने जो खाली किया है उसको बैलेंस करने के लिए। तो ये हो गया लीक। अब इसका टाइम रेशियो आपको क्या मिल गया, वन रेशियो फाइव। क्या पूछ रहा है आपसे कि कितने घंटे में जो लीक है आपका वो पूरे टैंक को खाली कर देगा। ये आपको पता है कि जब x प्लस वाई साथ में काम करते हैं तो x प्लस वाई को तो forty eight by five time लगता है, तो क्या ये 5 गुना टाइम लेगा या नहीं? ये तो लिखा है मैंने, टाइम रेशियो लिखा हुआ है, ये 5 टाइम्स टाइम लेगा उतनी ही कैपेसिटी को खाली करने में। तो ये आंसर हो जाएगा forty eight upon five into five, यानी वैल्यू कितनी होगी आपकी 48, राइट। एक तरीका। अब देखिए ट्रेडिशनल तरीका आप कैसे लगाओगे। आप कहोगे पहला वाला पाइप वन अपॉन सिक्सटीन एक घंटे में कर रहा है, ये वन अपॉन ट्वेंटी फोर कर रहा है एक घंटे में, लीक वन अपॉन एल कर रहा है, ये नेट कितना बना रहा है आपको? आपको ये बता रहा था, मैंने कैलकुलेट किया था कि इस तरह के प्रोसेस में 12 घंटे में फिलिंग होगी, यानी वन अपॉन ट्वेल्व के बराबर होगा, क्योंकि 2.4 एक्स्ट्रा। तो आप लगा सकते हो कि इन दोनों से अकेले कितना होता, 9.6 आ रहा था, 2.4 12 हुआ। अब यहाँ से हम एल की वैल्यू सॉल्व करेंगे, तो एल की वैल्यू अगर आप सॉल्व करोगे यहाँ से तो आप कहोगे कि वन अपॉन सिक्सटीन ट्वेंटी फोर है, मैं यहाँ पर फोर्टी एट एल सी एम ले सकता हूँ। साथ ही साथ ये वन बाई ट्वेल्व भी मैं इधर लेके आऊँगा, तो वन बाई ट्वेल्व ले आओ पहले इधर, फिर आप एल सी एम लो एक्चुअली। तो आप जब आप एल सी एम लोगे 48 तो आपका ये मिलेगा 3, ये मिलेगा 2 और ये देगा आपको 4। तो वन अपॉन एल कितना हो गया आपका, वन अपॉन फोर्टी एट के बराबर हो गया, तो एल कितना हो गया आपका 48 के बराबर हो गया। तो ये भी सिंपल है, एक बार आप अंडरस्टैंड कर लोगे देन आपको कोई तकलीफ नहीं होगी, अंडरस्टैंड कर लोगे फिर आपको दिक्कत नहीं होगी, एल की वैल्यू आपकी 48 हो जाएगी, ठीक है। देखिए क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए, कह रहा है एक टैंक है जिसमें एक लीक है जो कंप्लीटली फिल टैंक को 10 आवर्स में खाली कर सकता है, और कह रहा है कि अगर टैंक वाटर से भरा हुआ है और एक टैप उसमें ओपन किया जाए जो 4 litres of water per minute डालेगा, तो लीक को इसको खाली करने में 5 घंटे ज़्यादा लगेंगे। तो how many litres of water does the tank hold? Tank की कैपेसिटी आपको इसमें निकाल देनी है।
अच्छा एक बात आप बताओ कि अगर 15 आवर्स लगे, the leak takes 15 hours to empty the tank, तो क्या आपको ये समझ में आ रहा है कि ये 150% टोटल का वॉल्यूम बाहर फेंक देगा? 15 घंटे 10 घंटे में पूरा फेंकता था 100%। 15 आवर्स अगर आपने लीक हो जाए तो लीक ने पूरे टैंक का 150% वॉल्यूम थ्रो आउट किया होगा। देन ये वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए जरा आप बताओ, ये वैल्यू किसके बराबर होनी चाहिए? ये वैल्यू किसके बराबर होगी? सिंपली जो टैंक का वॉल्यूम ऑलरेडी फिल्ड था प्लस जो एडमिट हुआ, जो एडमिट हुआ वो है आपका four into four litres of water per minute into कितना एडमिट हुआ 15 घंटे के लिए, इसको मिनट में कन्वर्ट करो आप, तो यहाँ से आपको मिलेगा कि 50% की वैल्यू आ गई आपकी 3600, तो 100% की वैल्यू आपकी आ गई 7200। मैं फिर से समझाऊंगा आपको, आपको ज़्यादा बेहतर समझ में आएगा कि देखिए अगर टैंक में कोई टैप नहीं खुला होता, कोई टैप नहीं खुला होता तो आप कहते सिंपल सी स्टोरी क्या है, 100% खाली करता, टेन मिनट, टेन आवर्स में हो जाता। लेकिन अगर इसको 15 आवर्स लगे हैं तो वो 5 घंटे एक्स्ट्रा इसलिए लगे हैं क्योंकि जो ये 4 के रेट से इसने फिल किया है ना, 4 के रेट से जो इसने फिल किया है ना 15 आवर्स तक, इसको खाली करने में लगा होगा जो कि 50% ऑफ द वॉल्यूम होगा, तभी उसको 5 आवर्स एक्स्ट्रा लग रहे हैं 10 की जगह। तो ये इसके इक्वेट अगर आप करोगे तो आपको सीधा यहाँ से वैल्यू हो जाएगी कि 100 इज इक्वल टू 7200। ये भी आप लगा सकते हो, दैट्स सिंपल। ऑलराइट, आपको 150 एक क्वेश्चन मैंने इसलिए लिखवाया था कि आपको बेहतर समझ में आए। तो सही सवाल है, आसान सवाल है, बट कई लोग गलत कर जाते हैं, इसलिए आपको डिटेल में इसको समझना आवश्यक है। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक टैप है वो एक सिस्टर्न को 40 मिनट में फिल कर सकता है और एक दूसरा टैप है वो इसको 60 मिनट्स में एम्प्टी कर सकता है। फिर कह रहा है कि बाई मिस्टेक क्या हुआ कि without closing the second tap, second tap को क्लोज नहीं किया गया, फर्स्ट टैप को खोल दिया गया, यानी कह लो एम्प्टी वाला भी काम कर रहा है और फिल करने वाला भी काम कर रहा है। तो बताना है कि in how many minutes will the empty cistern be filled, कितनी देर में ये भर जाएगा। तो देखिए यहाँ पर समझना आपको क्या है कि आपने कहा दूसरा टैप को क्लोज नहीं किया, पहले को खोल दिया, इसका मतलब यही है सिंपली कि दोनों काम कर रहे हैं। अगर दोनों काम कर रहे हैं तो आप इसको ऐसे कर लो कि एलसीएम रूट अपना लो। एलसीएम रूट में 120 यूनिट आपका एलसीएम हो जाएगा, तो पहला वाला आपको प्लस में देगा 3 यूनिट्स, दूसरा वाला आपको देगा माइनस टू यूनिट्स। इन दोनों को अगर मिला दोगे आप तो मिलेगा 1 यूनिट, और 1 यूनिट से 120 यूनिट, 120 यूनिट अगर आपको भरना है, ठीक है, तो आप कह रहे हो कि पर मिनट की बात करूं तो 3 भरता है, 2 खाली करता है सेम मिनट में, तो 1 यूनिट नेट मिलता है, तो आपको कितना टाइम लगेगा, 120 मिनट्स। बहुत ही आसान है, कुछ भी मुश्किल नहीं है। अगर आप एफिशिएंसी रेशियो से देखोगे तो भी आंसर आ जाएगा। आप कहोगे कि टाइम रेशियो है two ratio three, efficiency ratio बनेगा थ्री रेशियो टू और ये होगा माइनस टू। तो आपने कहा 3 से टाइम लगता है 40, यानी 120 टोटल होता है। अगर दोनों को मिला दूंगा, अगर दोनों को मिला दूंगा तो मुझे मिलेगा 1, और 1 से कितना टाइम लग जाएगा मुझे 120 मिनट्स। तो आंसर क्या हो गया आपका डी। सिंपल है और ईजी है।
देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक पाइप है, वो एक एम्प्टी कर सकता है एक टैंक को 40 मिनट्स में, और एक दूसरा पाइप है जिसका जो डायामीटर है वो ट्वाइस है as much as that of the first, also attached with the tank to empty it. अब यहाँ पर ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, आपको ये चीज़ समझना है कि डायामीटर से हम क्या समझें। एक पाइप को बताया गया, दूसरे पाइप को बोल दिया कि उसका डायामीटर दुगना है पहले वाले से, और वो भी लगा दिया गया एम्प्टी करने में, तो दोनों एक साथ कैसे एम्प्टी करेंगे। एक चीज़ आप ध्यान से अंडरस्टैंड करो कि लेट से मैंने कहा एक पाइप है मेरा, और उस पाइप का जो डायामीटर है या रेडियस है, कॉन्सेप्ट को अच्छे समझो, आर वन है, और एक दूसरा पाइप है मेरे पास, उसका जो रेडियस है वो आर टू है। अब हम कैसे इसकी एफिशिएंसीज को रिलेट करेंगे, रेट ऑफ वाटर का जो थ्रो है वो कैसे रिलेट होगा। देखिए आप ध्यान से, मैं कहता हूं कि हम कंपेयर करते हैं लेट से कि वन मिनट में, वन मिनट में कितना जो है पानी बाहर जाएगा। लेट्स कंपेयर. सो आप कहोगे पहली बात तो आपको ये अंडरस्टैंड करना है कि आपका जो ये एरिया है जिससे ये वाटर थ्रू आउट कर रहा है, वाटर ये थ्रू आउट कर रहा है, ये जो एरिया है, ये एरिया पहले निकालोगे तो आप कहोगे एरिया होगा पाई आर वन स्क्वायर, होगा या नहीं होगा? That will be pi R one square. यहाँ पर जो एरिया है आपका पाई आर टू स्क्वायर, तो ये कितना वॉल्यूम थ्रू आउट करेगा ये एक्चुअली किस पे डिपेंडेंट है, आर वन स्क्वायर और आर टू स्क्वायर यानी रेडियस स्क्वायर पे। तो अगर आप चाहते हो ये निकालना क्रॉस सेक्शन एरिया, लेट से आपने कहा कि रेडियस डबल है, तो आपको पता है कि इसकी एफिशिएंसी चार गुना होगी इसकी। गेटिंग माय पॉइंट और नॉट? वन मिनट में कौन कितना थ्रो करेगा, रेडियस डबल होने से ऐसा नहीं कि आप होगे डबल, चार गुना वॉल्यूम थ्रो आउट कर देगा, क्योंकि जिस क्रॉस सेक्शन से ये थ्रो कर रहा है, जिस क्रॉस सेक्शन ये थ्रो कर रहा है उसका एरिया चार गुना हो गया, राइट। सो फोर टाइम्स वॉल्यूम बाहर आ जाएगा। इसलिए आपको बस ये अंडरस्टैंड करना है कि यहाँ पर इस केस में डायमीटर ट्वाइस होने का मतलब चार गुना एफिशिएंसी। तो पहले आपके पास था एक पाइप, तो ये इसको खाली होने में लग रहा था फोर्टी मिनट्स। अब आप ऐसे कह सकते हो कि आपके पास फोर की कैपेसिटी और आ गई तो ये फाइव हो गया। तो पहले वन इंटू फोर्टी था, अब ये था फाइव इंटू एट आपका फोर्टी बनेगा। तो ये वैल्यू अब आपको एट मिनट ही लगेगी। एक अकेला फोर्टी मिनट ले रहा था, वन इंटू फोर्टी, अब फाइव इंटू एट फोर्टी दे देगा, तो यानी एट मिनट ही लगेगा इसमें टाइम। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग केस था, ये समझ लेना आप, राइट, ओके। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि तीन पाइप्स हैं ए बी सी, अगर उनको एक साथ आप चलाओगे तो एट आवर्स में किसी सिस्टर्न को खाली कर देगा। अब कह रहा है कि तीनों पाइप्स को खोल दिया गया है साइमल्टेनियसली फॉर टू आवर्स और उसके बाद बी को क्लोज किया गया है। कह रहा है जो सिस्टर्न है वो एम्प्टी हो जाएगा, नौ घंटे और लगेंगे लेकिन उसके बाद एम्प्टी हो जाएगा। तो बताना है कि time taken by B to empty the cistern alone.
तो बी के द्वारा सिस्टर्न को खाली करने में कितना टाइम लगेगा अकेले? तो देखिए ध्यान समझते हैं, ए बी सी एट आवर्स लगाते, ठीक है। अब ये कह रहा है, आप ध्यान से अगर समझो तो कह रहा है कि अगर इनको टू आवर्स के लिए आपने ऑपरेट कराया, आप इसको बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से हमें समझना है। ए बी सी कितना लगा रहा है टाइम, ध्यान से देखना, एट आवर्स लगा रहा है। आपने क्या किया, इसको टू आवर्स के लिए ओपन रखा। तो अगर आपने इसको टू आवर्स के लिए ओपन रखा तो ये कितना खाली कर देगा, वन फोर्थ, यानी थ्री फोर्थ बाकी बचेगा। तो देखो अगर मैं कहूं कि थ्री फोर्थ बाकी है और इस थ्री फोर्थ को आप कौन कर रहा है, आपने बी को बंद कर दिया है, तो ए और सी कितना टाइम और लगा रहे हैं, नौ घंटे लगा रहे हैं, नौ घंटे लगा रहे हैं। अब आपको ये देखिए अंडरस्टैंड यहाँ पर इस पर्टिकुलर केस में करने, करना पड़ेगा कि जो तीन चौथाई है, अगर ए और सी उसको भरने में नौ घंटे लगा रहे हैं तो मैं पूछूँगा कि अगर इनको पूरा भरना होता तो कितना लगाते। आप कहोगे सेवेंटी फाइव परसेंट को ही भरने में इन्होंने खाली करने में नौ घंटे लगाए, क्योंकि जो बाकी है वो थ्री फोर्थ बाकी है, वन फोर्थ भर गया है, खाली हो गया है। सो नाइन आवर से लगा रहे हैं थ्री फोर्थ में, तो अगर मैं फुल टाइम बोलूं कि फुल खाली करना है इनको, फुल खाली करना है, सो आप कहोगे कि ये जो वैल्यू है इसमें मुझे इसका वन थर्ड और ऐड करना पड़ेगा तो ये फुल बन जाएगा। एक्चुअली मैं आपसे सिंपल सा ये कह रहा हूँ कि थ्री बाई फोर जो आपका है सेवेंटी फाइव परसेंट को करने में इन्हें नौ घंटे लग रहे हैं, नाइन आवर्स। तो हंड्रेड परसेंट खाली करने में वन थर्ड और जोड़ रहा हूँ, ट्वेंटी फाइव परसेंट वन थर्ड जोड़ेगा, थ्री और जोड़ेगा, तो ये वैल्यू आपकी मिल जाएगी ट्वेल्व आवर्स। तो ये वैल्यू होगी ट्वेल्व आवर्स, यानी ए प्लस सी को ही केवल करना हो तो इनको ट्वेल्व आवर्स लग जाएगा। अब ध्यान से समझो, अगर मैं एफिशिएंसी रेशियो लिखूं ए बी सी का और ए और सी का, आपको यहीं से पूरी स्टोरी दिख जाएगी। क्या दिख जाएगी कि ये वैल्यू हो जाएगी आपकी ट्वेल्व रेशियो एट, यानी आपकी वैल्यू हो गई टू और ये रेशियो हो गया थ्री। आपको पता है यहाँ से बी की वैल्यू कितनी आ गई, बी की वैल्यू आपकी आ गई वन, बी की वैल्यू वन आ गई एफिशिएंसी में, क्योंकि ये ए प्लस सी है और ये आपका A plus B plus C है। अब थ्री की एफिशिएंसी से ए बी सी को एट लग रहा था, यानी टोटल वर्क यूनिट हो गई three into eight twenty four, और बी अगर वन लेके चल रहा है तो इसको अकेले कितना लगेगा, वन इंटू ट्वेंटी फोर। तो आंसर आपका क्या हो गया, B. So you can solve this questions very easily without any problem, okay. पर आपको ये अच्छे से अंडरस्टैंड करना है कि कैसे मैं कर रहा हूँ इस सवाल को। मैंने क्या किया, एबीसी अकेले एट आवर्स, काम कितना बचा है three, three fourth, A plus C कर रहे हैं नाइन आवर्स में, तो ए प्लस सी को अगर फुल करना होता काम तो कितना लगता है ट्वेल्व आवर्स, यानी ए प्लस सी को फुल खाली करने में ट्वेल्व आवर्स लगता, A plus B plus C को एट आवर्स लगता, एफिशिएंसी रेशियो थ्री रेशियो टू हो गया, तो बी की एफिशिएंसी कितनी हो गई वन हो गई, ए बी सी की एफिशिएंसी थ्री है, एट आवर्स लगता है, ट्वेंटी फोर वर्क यूनिट हो गया, तो बी की एफिशिएंसी अगर वन है तो ट्वेंटी फोर लगेगा। आंसर हो गया बी। आसानी से आंसर निकाल लोगे अगर आप सही से करोगे तो। अब देखिए ये क्वेश्चन आपका क्या है, कह रहा है एक सिस्टर्न है उसको फिल कर सकते हैं वाटर से, एक पाइप से फाइव आवर्स में, और ये एम्प्टी हो सकता है एक सेकेंड पाइप से फोर आवर्स में, ठीक है। तो फिलिंग के लिए फाइव आवर्स और इसको खाली कर सकते हैं सेकेंड पाइप से चार घंटे में। अगर दोनों पाइप को ओपन किया जाता है जब सिस्टर्न भरा हुआ है तो, तो बताना है कि टाइम कितना लगेगा जिसमें ये एम्प्टी हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ध्यान से, पाँच घंटे में इसको हम फिल कर सकते हैं, तो ये हुआ आपका ट्वेंटी परसेंट, और इसको खाली कर सकते हैं सेकंड पाइप में फोर आवर्स से, तो ये हो गया आपका twenty five percent in one hour खाली हो सकता है। कह रहा है दोनों को हमने खोला है जब सिस्टम भरा हुआ है, हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी है, दोनों को अगर खोल दिया तो नेट कितना होगा, फाइव परसेंट पर आवर कम होगा। फाइव परसेंट पर आवर अगर कम है तो कितना घंटा लगेगा खाली करने में, ट्वेंटी आवर्स। ट्वेंटी आवर्स में पूरा खाली हो जाएगा। तो ये बहुत आसान सवाल था। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस लेसन से थोड़ी अंडरस्टैंडिंग मिलेगी, स्पेशली जो लीक वाले केसेस है वहाँ लोगों को समस्याएं समस्याएं होती हैं, तो उसको थोड़ा सा जो लॉजिकल तरीका मैंने बताया उससे अगर आप क्लियर करते हो तो आपके लिए बहुत आसानी होगी। Thank you, have a great time. आप सभी को रेमो का नमस्कार। Pipes and Cistern के इस लेसन में आपका हार्दिक स्वागत है, जिसमें हम क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक स्विमिंग पूल है जिसमें थ्री ड्रेन पाइप है। ड्रेन पाइप मतलब क्या है, खाली करने वाले पाइप्स। कह रहा है जो पहले दो पाइप्स हैं, टू पाइप्स हैं, वो ए और बी हैं और वो एक साथ ऑपरेट कर रहे हैं, और कह रहा है ये एम्प्टी कर सकते हैं पूल को in half the time that C, C क्या है आपका थर्ड पाइप है, तीसरा पाइप है, alone takes to empty it. फिर कह रहा है पाइप ए अगर अकेले काम करे तो ये हाफ टाइम लेता है taken by pipe B, pipe B की तुलना में हाफ टाइम लेता है। So together they take six hour forty minutes to empty the pool. अगर सब एक साथ काम करें सिक्स आवर फोर्टी मिनट्स में जो पूल है वो एम्प्टी हो जाएगा। बताना क्या है कि जो टाइम ए लेगा इस पूल को एम्प्टी करने में वो कितने घंटे होंगे। तो देखिए पहली चीज़ तो आपको ये समझनी है कि जो चीज़ें दी हैं इनको ज़रा ध्यान से देखो। ये कह रहा है ए प्लस बी और अगर हम सी की बात करें तो पहले इनका कंपैरिजन किया है इन्होंने। ये क्या कह रहा है कि सी जितना टाइम लेता है ए प्लस बी मिला के उसका हाफ टाइम लेते हैं इसको खाली करने में। इसका मतलब अगर time ratio A plus B का सी से वन बाई टू रेशियो वन है तो एफिशिएंसी रेशियो हाफ टाइम लेने का मतलब होता है एफिशिएंसी डबल है। तो ये हो गया ए और बी की कंबाइंड एफिशिएंसी डबल होनी चाहिए सी से, पहली जानकारी। दूसरी जानकारी इन्होंने कहा है कि पाइप ए जो है अकेला, ये कह रहा है पाइप बी की तुलना में हाफ टाइम लेगा। तो ए और बी का रिलेटिव कंपैरिजन भी दिया है कि इनकी एफिशिएंसीज आपस में टू रेशियो वन में है, आपस में टू रेशियो वन में है। अब मैं आपसे एक छोटा सा सवाल पूछूंगा कि अगर मुझे ए बी सी इन तीनों की एफिशिएंसीज को अलग अलग रखना है तो कैसे कर सकता हूं मैं? इस वन को अगर थ्री बना दूं और इस टू को मैं सिक्स बना दूं, इसलिए क्योंकि मुझे इस ए प्लस बी को भी फर्दर इस रेशियो में डिवाइड करना है, इसलिए मैंने इसको सिक्स बना दिया। तो आपने कहा सी अगर थ्री है तो देखो सिक्स को अगर टू रेशियो वन में आप बांटोगे तो ये फोर रेशियो टू बनेगा। तो देखो ए फोर टू थ्री ऐसे करके बन जाएगा। ये आपकी स्टोरी हो गई, यानी तीनों की अलग अलग एफिशिएंसी का रेशियो आपने लिख लिया। अब क्वेश्चन कह रहा है कि अगर तीनों एक साथ काम करेंगे, तीनों एक साथ काम करेंगे तो सिक्स आवर फोर्टी मिनट्स लगेगा। तीनों की जरा कंबाइंड एफिशिएंसी बताओ कितनी है, फोर टू सिक्स और थ्री नाइन है या नहीं है। सो नाइन इन टू, और जो वैल्यू आपको दी है ना सिक्स आवर फोर्टी मिनट्स, उसको अगर आप कन्वर्ट करोगे आवर्स में तो ये बनेगा six two by three hours, यानी नाइन की एफिशिएंसी से आपको जो टाइम लगेगा वो सिक्स टू बाई थ्री, एफिशिएंसी और टाइम का प्रोडक्ट क्या देता है आपको, वर्क यूनिट्स या वर्क डन। अब यही काम आप चाहते हो कौन करे, आप चाहते हो ए अकेला करे, तो ए अकेला करेगा तो आप इसको फोर से डिवाइड करोगे क्योंकि ए की एफिशिएंसी सिर्फ फोर है। तो अब ये सॉल्व करो आप तो आपका बनेगा नाइन इंटू, ये वैल्यू ध्यान से देखो कितना देगा आपको, twenty by three divided by four. तो आप डिवाइड करोगे तो ये मिल जाएगा फोर फाइव ज़ा थ्री थ्री ज़ा, तो फाइव इंटू थ्री आपका कितना हो गया फिफ्टीन। क्वेश्चन में कोई दम नहीं था, लेकिन लैंग्वेज जो थी उसको सिंप्लीफाई करना था कि ए बी सी के रेशियोज एफिशिएंसी के क्या हैं। अगर वो आपने कर लिया तो ये क्वेश्चन बहुत आसानी से आप इस तरीके से कर पाएंगे। देखिए सवाल आपसे कह रहा है कि इसमें से कौन सा किसी पूल को सबसे तेजी से खाली कर देगा। पहला कह रहा है कि आपके पास वन पाइप है जिसका व्यास डायामीटर 60 सेंटीमीटर है। अब देखिए आपको एक चीज़ समझना है कि अगर हम बात करते हैं पाइप्स की और इसमें अगर फ्लो हो रहा है लेट्स से वाटर, तो जिसका डायामीटर ज़्यादा होगा जाहिर सी बात है उससे फ्लो ज़्यादा होगा, इसमें कोई दो राय नहीं क्योंकि उसका क्रॉस सेक्शन एरिया ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पर जो फास्ट रेट होता है वो एरिया पे डिपेंडेंट होता है, तो हमें देखना है कि कहाँ पर टोटल एरिया ज़्यादा है। जिसका एरिया ज़्यादा है तो आपको पता है कि लेट्स से वन मिनट में बोलता हूँ कि पानी का जो लेंथ निकलता है बाहर वो एल निकलता है, राइट। सो वन मिनट में अगर एल लेंथ बाहर निकलता है तो आपको पता है कि वॉल्यूम क्या होगा, area into L, area into L, area into L. जिसका एरिया ज़्यादा होगा वो ज़्यादा वॉल्यूम बाहर फेंकेगा। तो ये आप मुझे बताओ कि पाइप जो आपको दिया जिसका डायमीटर सेंटीमीटर सिक्सटी सेंटीमीटर आपको प्रोवाइडेड है, पहला केस, तो पहले केस में जो बाहर आएगा एरिया, एरिया किसके प्रोपोर्शनल होगा? देखो पाई तो सब में आता है, आर स्क्वायर होता है, या आप सीधे चाहो तो डायमीटर भी लिख सकते हो सिक्सटी स्क्वायर, या आप रेडियस लिख लो, तो ये हो जाएगा आपका थर्टी स्क्वायर का टर्म इसमें आएगा। मैं यहाँ पर पाई नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि पाई सब में आएगा तो कंपैरिजन के लिए पाई की ज़रूरत नहीं है। दूसरे केस में आपको कह रहा है टू पाइप्स हैं जिनका डायमीटर थर्टी सेंटीमीटर है, सो आप कहोगे कि ये फिफ्टीन स्क्वायर बनेगा प्लस फिफ्टीन स्क्वायर बनेगा, वही pi r square plus pi r square. Total area यहाँ पर आपका हो जाएगा टू इंटू फिफ्टीन स्क्वायर। तीसरा जो केस है वहाँ कह रहा है कि ट्वेंटी सेंटीमीटर डायामीटर है, तीन पाइप्स हैं, तो आप कहोगे ये बनेगा टेन स्क्वायर, क्योंकि एक पाइप का रेडियस टेन हो जाएगा तो ten square plus ten square plus ten square, तो ये बनेगा आपका थ्री इंटू टेन स्क्वायर। आपको ये कंपेयर करना है कि कौन सी वैल्यू सबसे ज़्यादा है। आप देखो पहले केस में नाइन हंड्रेड आ रहा है, दूसरे केस में आपका आ रहा है फोर फिफ्टी, तीसरे केस में आपका आ रहा है थ्री हंड्रेड। तो यहाँ एरिया सबसे ज़्यादा आ रहा है तो ये आपका सबसे तेज खाली करेगा, तो यानी पहला करेक्ट हो गया। अगर मुझसे पूछा जाए सबसे धीमे कौन करेगा तो थर्ड ऑप्शन आप सेलेक्ट करते थ्री, राइट, मतलब तीसरा वाला स्टेटमेंट हम सेलेक्ट करते। तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, इसमें कुछ भी चैलेंज नहीं है, बस आपको देखना है कि हाँ एरिया से रिलेट करना है इसको।
अब देखिए ये सवाल आपसे कह रहा है कि एक टैप है वो ड्रिप कर रहा है, जो रेट है वो है वन ड्रॉप पर सेकेंड, और कह रहा है सिक्स हंड्रेड ड्रॉप जो है हंड्रेड एम एल बनाते हैं। आपको बताना है कि कितने नंबर ऑफ लीटर्स वेस्ट होंगे थ्री हंड्रेड डेज में। ये आपको बताना है कि थ्री हंड्रेड डेज में कितने नंबर ऑफ लीटर्स इस प्रोसेस में आपके वेस्ट होने वाले हैं। अब देखिए सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे मैं ये पूछूँगा कि आप ये बताओ कि एक दिन में कितने सेकंड्स होते हैं, वहाँ से कुछ आइडिया लगेगा मुझे। ऑलराइट, तो आप कहोगे एक दिन में कितने सेकंड्स होते हैं, ये होते हैं twenty four into sixty into sixty, twenty four hour sixty second, और यहाँ भी क्या हुआ आपका, ये आपकी वैल्यू हो गई सिक्सटी सेकेंड्स। क्लियर और नॉट? सो ये वैल्यू अगर आप लिखना चाहो ऐसे तो ये वैल्यू आपकी बनेगी twenty four into thirty six hundred, ऐसा बनेगा। इतने सेकेंड्स होते हैं एक दिन में। अब आप मुझे बताओ, आपको दिया है कि सिक्स हंड्रेड ड्रॉप्स आपके हंड्रेड एम एल बनाएँगे और ये कह रहा है वन ड्रॉप पर सेकेंड, तो इतने नंबर ऑफ ड्रॉप्स हो जाएँगे एक दिन में या नहीं? यस। अब एक दिन की बात मैं कर रहा हूं, इसमें से सिक्स हंड्रेड ड्रॉप हंड्रेड एम एल बनाते हैं, तो क्या मैं इसको ऐसे बोल सकता हूं कि सिक्स थाउजेंड ड्रॉप्स आपके वन लीटर बनाते हैं? एक ही बात है। तो आप इसको सिक्स थाउजेंड से डिवाइड कर दो। अगर आपने डिवाइड किया सिक्स थाउजेंड से तो ये आपको कितना दे देगा, पॉइंट सिक्स, मल्टीप्लाई करोगे तो आपको मिलेगा फोर्टीन पॉइंट फोर एम एल। ये आपको मिल गया fourteen point four M L. M L मिला नहीं, लीटर मिला, क्योंकि हमने कन्वर्ट ही कर लिया था इसको लीटर। अब आप बताओ कि अगर आप इसको तीन सौ से मल्टीप्लाई करोगे, सारे ऑप्शन में जो डिजिट्स हैं four three two, four three two ही आ रहा है, हमें देखना है कि ज़ीरो कहाँ लगाना है, कैलकुलेशन एग्जैक्ट करना ही नहीं है। सो आप कहोगे ये जो वैल्यू है fourteen point four into three hundred, अगर ये टेन होता तो आपका थ्री थाउजेंड के आसपास होता, टेन से ज़्यादा है तो थोड़ा सा ज़्यादा होगा, फोर थ्री टू ज़ीरो। आपको यहाँ पर एग्जैक्ट कैलकुलेशन करने की नीड नहीं थी, यही देखना था कि मेरे ऑप्शन में नंबर ऑफ डिजिट्स कितने हो सकते हैं। That's easily you can mark D option. Multiply करना तो वैसे भी आ जाएगा, फोर्टीन को थ्री हंड्रेड से करोगे तो आपका फोर्टी टू हंड्रेड आएगा, प्लस पॉइंट फोर को थ्री हंड्रेड से करोगे तो कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी, तो ये आपको मिलेगा फोर थ्री टू ज़ीरो। तो ये वैल्यू आपकी हो गई ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि having the same capacity nine tax tanks या टैप्स कह रहा है आपसे, सॉरी। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि having the same capacity nine taps fill up a water tank in twenty minutes, how many taps of the same capacity are required to fill up the same water tank in fifteen minutes. तो देखो यहाँ पर पहले क्या कह रहे हैं कि टाइम है ट्वेंटी और टैप्स हैं आपके नाइन। सो मैं आपसे कहूँ number of taps into minute, ये हो गया आपका बेसिकली टैप डेज, जैसे आपने मेन डेज देखा था, यहाँ टैप मिनट, ये कांस्टेंट रहेगा, ये वर्क यूनिट है। सो नाइन इंटू ट्वेंटी और नीचे क्या करना है आपको फिफ्टीन करना है, तो 15 अगर आपको करना है यहाँ पर, तो आप यहाँ पर आपको ये निकालना है कितने नंबर ऑफ टैप्स लगेंगे। तो देखो 15 अगर आपने कर लिया तो ये वैल्यू आपकी है 180, 15 से आपने डिवाइड किया तो आपको मिला कितना, 12। तो नंबर ऑफ टैप्स दूसरे केस में आपको चाहिए होंगे 12। ये पहला तरीका। दूसरा तरीका आप कहोगे कि देखो टाइम जो है पहले 20 मिनट है, बाद में 15 मिनट है, तो टाइम रेशियो आपका कितना है, 4 रेशियो 3 है, तो एफिशिएंसी रेशियो क्या होगा आपका, 3 रेशियो 4 होगा, होगा या नहीं होगा। तो यहाँ पर जो एफिशिएंसी है आपको करस्पॉन्ड कर रहा है 9 टैप्स, 3 अगर 9 टैप्स को करस्पॉन्ड कर रहा है तो एफिशिएंसी 4 जो होगा वो करस्पॉन्ड करेगा 4 इंटू थ्री, थ्री इंटू थ्री है, 4 इंटू थ्री हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा 12 टैप्स। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। सिंपल है, कैसा भी इस्तेमाल कर लो, ठीक है। ये सवाल क्या कह रहा है कि कितने टाइम में एक सिस्टर्न फिल हो जाएगा। तीन पाइप्स आपको दिए हैं जिनका डायमीटर है 1, 4 बाई थ्री और 2 सेंटीमीटर, रनिंग टुगेदर मतलब एक साथ चल रहे हैं, और कह रहा है कि जो लार्जेस्ट है वो फिल करेगा इसको 61 मिनट्स में, और बताना है जो अमाउंट ऑफ वाटर फ्लोइंग है in by each pipe being proportional to the square of the diameter. तो कह रहा है जो अमाउंट ऑफ वाटर इनसे फ्लो हो रहा है वो डायमीटर के प्रोपोर्शनल है, या फिर आप कह सकते हो सिंपल वही बात है, एरिया के प्रोपोर्शनल है। तो आपसे ये कह रहा है कि आपको ये क्या प्रोवाइडेड है कि जो लार्जेस्ट एलोन है, लार्जेस्ट एलोन जिसका डायमीटर कितना है, 2 है, तो मैं लिख रहा हूँ कि जो लार्जेस्ट एलोन की बात करें उसका डायमीटर है 2 और वो फिल कर रहा है 61 मिनट्स में, ये ध्यान रखना आप। तो अगर आप निकालना चाहो कि टोटल वर्क यूनिट्स कितनी है तो आप कहोगे वो हो जाएगा सिंपल सा ये रेट जो कि 2 है, क्योंकि अगर डायमीटर के प्रोपोर्शनल है या डायमीटर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, डायमीटर स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो आप कहोगे डायमीटर 2 है तो इसके करस्पॉन्डिंग जो एफिशिएंसी होगी वो 4 आएगी क्योंकि स्क्वायर लेना है। तो टोटल वर्क यूनिट्स अगर हम बात करेंगे तो वो हो जाएगा 4 इंटू सिक्सटी वन। अब हमें निकालना है कि ये कितना टाइम लगेगा अगर तीनों एक साथ काम करें। तो देखो इसकी एफिशिएंसी किसके प्रोपोर्शनल होगी, 1 स्क्वायर के, दूसरे की एफिशिएंसी उसके डायमीटर के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल यानी सिक्सटीन बाई नाइन के प्रोपोर्शनल, तीसरे की एफिशिएंसी 4 के प्रोपोर्शनल। तो आपका जो एफिशिएंसी हो जाएगा बाद में वो डिनोमिनेटर में लिख दिया मैंने, तो यहाँ से आपको टाइम मिल जाएगा, ठीक है। सो डिवाइड करके आप इसको सॉल्व करो जरा, 4 into sixty one divided by ये हो गया one plus sixteen by nine आपका कितना हो गया, ट्वेंटी, ये आपका हो गया twenty five plus thirty six divided by nine, अगर मैं एलसीएम ले लूँ तो ये वैल्यू बन जाएगी 61, 61 से कैंसिल होगी और नाइन इंटू फोर आपका आ गया 36 मिनट, जो कि ऑप्शन है सी। कुछ भी मुश्किल नहीं है। यहाँ पर इन्होंने बता दिया कि रेट जो है किस पे डिपेंडेंट है, डायमीटर स्क्वायर पे, तो उसको यूज़ करके हम अपना आंसर आसानी से निकाल सकते हैं।
अब देखिए ये सवाल आपका क्या कह रहा है, कह रहा है दो पाइप्स हैं आपके, वो सेपरेटली एक टैंक को 20 आवर्स और 30 आवर्स में भर सकते हैं। कह रहा है दोनों पाइप्स को आपने ओपन कर दिया है टैंक को फिल करने के लिए, लेकिन कह रहा है कि जब टैंक वन बाई थ्री फुल हो जाता है तो एक लीक डेवलप हो जाता है, एक लीक आ जाता है, और जिसकी वजह से क्या होता है कि one by three of the water supplied by both the pipes leak out. मतलब जितना ये दोनों पाइप फिर लीक डेवलप होने के बाद सप्लाई करेंगे उसका वन थर्ड जो है बाहर निकल जाएगा। तो बताना है what is the total time taken to fill the tank. अब देखो इसको हम करेंगे क्या, ऐसे समझेंगे। यहाँ पर कह रहा है कि पहले तो वन थर्ड भर रहा है तब तक कोई लीक नहीं है, वन थर्ड पहले आप फिल करो इसको। तो आप कहोगे दो पाइप्स हैं, एक ट्वेंटी है एक थर्टी है, राइट। सो आपको पता है कि अगर मैं निकालता हूँ दोनों एक साथ काम करेंगे तो कितने में भर देते, तो आप कहते हैं ट्वेंटी वाला फाइव परसेंट पर आवर वाला के है, थर्टी वाला three point three three percent per hour वाला है। तो इनको टोटल करोगे तो eight point three three percent per hour मिलेगा अगर दोनों काम कर रहे हैं तो, यानी वन बाई ट्वेल्व के इक्विवेलेंट है। यानी ये ट्वेल्व आवर्स में अगर दोनों एक साथ काम करें और कोई लीक ना हो तो ट्वेल्व आवर्स में पूरा भर देंगे। अब क्वेश्चन में देखिए क्या कहा है कि one third full, one third full होने में इसका वन थर्ड आवर लगेगा, क्योंकि फुल एफिशिएंसी से वो शुरू में काम करे तो इसका वन थर्ड आवर कितना हो गया आपका फोर आवर, यानी पहले फोर आवर्स तक कोई लीक नहीं था तो वन थर्ड फिल हो गया। अब आइडियली आगे जो है एट आवर्स में इसको फिल होना चाहिए था, अगर ये फुल एफिशिएंसी से दोनों काम कर रहे होते तो बाकी टू थर्ड एट आवर्स में भर जाता। लेकिन यहाँ वो क्या कह रहा है कि लीक आ गया और लीक क्या कर रहा है, दोनों पाइप जितना भर रहे हैं उसका वन थर्ड निकाल लेता है। इसका मतलब ये हो गया कि भाई इन्होंने अगर हंड्रेड भरा तो उसका वन थर्ड निकल गया, इन्होंने थ्री भरा तो वन निकल गया, टू ही बचा। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि इनकी जो एफिशिएंसी है वो टू थर्ड हो चुकी है। अगर वन थर्ड निकल जा रहा है तो नेट एफिशिएंसी ए और बी की अब क्या बची, टू थर्ड बची, अगर मैं लीक को भी कंबाइन कर लूं तो। तो कुल मिला के हम बोल सकते हैं कि इस पोर्शन में ये अपनी टू थर्ड एफिशिएंसी से ही काम कर रहा है। तो अगर एफिशिएंसी फुल होती तो एट आवर्स लगते, अगर एफिशिएंसी टू थर्ड है तो जो टाइम लगेगा वो लगेगा three by two of eight hours, और three by two of eight hours अगर आप कैलकुलेट करते हो तो ये वैल्यू लगेगी कि इसको ट्वेल्व आवर्स और लगेंगे। इसको क्या लगेगा, ट्वेल्व आवर्स और लगेगा। तो आपका आंसर हो गया ट्वेल्व प्लस फोर यानी सिक्सटीन आवर्स। कितना हो गया आंसर आपका, ट्वेल्व प्लस फोर यानी सिक्सटीन आवर्स इसको टोटल लगेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है, एक बार समझ में आ गया तो तकलीफ नहीं होगी। अब देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक पाइप है, इसको सिस्टर्न से अटैच किया, ये सिस्टर्न को 15 आवर्स में फिल कर सकता है, लेकिन कह रहा है एक लीक डेवलप हो गया जो, जो क्या कर रहा है one fourth of the water leak कर देता है, एक बटा चार लीक कर देता है। तो बताना क्या है कि लीक के साथ कितना टाइम लगेगा भरने में। एक बार बताओ, अगर ये वन फोर्थ आपका आउट कर देगा तो नेट कितना बचेगा, थ्री फोर्थ, यानी ए जितना भर रहा है एक्चुअल में उसका थ्री फोर्थ ही बच रहा है। हम ऐसे कह सकते हैं कि ए की जो नेट एफिशिएंसी है वो थ्री फोर्थ दिखेगी लीक के साथ। तो अगर एफिशिएंसी थ्री फोर्थ हो जाता है तो टाइम आपका फोर बाई थ्री टाइम्स हो जाएगा फिफ्टीन का, तो ये वैल्यू आपकी हो गई कितना, ट्वेंटी आवर्स। ये वैल्यू आपकी हो गई ट्वेंटी आवर्स, जो कि आपका ऑप्शन है बी। सिंपल एंड ईजी, कुछ भी मुश्किल नहीं था कि फिफ्टीन आवर्स, तो ये आपका हो गया twenty. Clear? So that is how you can easily get the answer. Alright, okay. इसको आप ऐसे भी समझ सकते थे ए बी रूल का इस्तेमाल करके इस क्वेश्चन को। ए बी रूल कैसे लग जाता है इस क्वेश्चन में, ध्यान से देखना। ये क्वेश्चन आपसे कहेगा कि वन बाई फोर लीक हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, एफिशिएंसी वन बाई फोर से कम हो गई, तो जो टाइम टेकन है वो वन बाई थ्री से बढ़ जाएगा। तो पहले अगर फिफ्टीन लग रहा था तो फिफ्टीन का वन बाई थ्री कितना हो गया, फाइव, तो ये वैल्यू कितनी हो गई आपकी ट्वेंटी, ट्वेंटी आवर्स आपका आसानी से आंसर निकल आएगा। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एट टैप्स आपके पास हैं जिनको फिट किया गया है एक वाटर टैंक से, कह रहा है उसमें से कुछ फिल कर रहे हैं और कुछ खाली कर रहे हैं। कह रहा है हर एक वाटर टैप जो है वो टैंक को फिल करता है अकेले ट्वेल्व आवर्स में, और कह रहा है कि जो ईच आउटलेट टैप है वो इसको एम्प्टी करता है थर्टी सिक्स आवर्स में। कह रहा है कि जब सारे पाइप्स को ओपन कर दिया जाएगा तो टैंक आपका थ्री आवर्स में फिल हो जाएगा। तो बताना है कि जो रेशियो है नंबर ऑफ इनलेट और नंबर ऑफ आउटलेट पाइप का रेशियो क्या होगा। देखो पहली बात तो आप मुझे ये बताओ कि मान लेते हैं कि आउटलेट पाइप नहीं है, पहले तो दो ऑप्शन जो एब्सर्ड है उनको हटा दूं, थ्री रेशियो फोर और एट रेशियो थ्री नहीं हो सकता है। आपके पास अगर टोटल एट पाइप्स हैं तो आप इनको इस रेशियो में डिवाइड करोगे सर, ताकि आपके number of inlet number of outlet pipe integer में आए, पूर्णांक हो ना। अगर आपने थ्री रेशियो फोर में एट को डिवाइड किया तो क्या आपको three by seven into eight integer मिल रहा है? नहीं। तो क्या इनलेट पाइप फ्रैक्शन में होंगे? नहीं भाई, इंटीजर में होंगे, इसलिए ये अलाउड ही नहीं है। अब इन दोनों को आप ध्यान से देखो, आपको दिया हुआ है क्वेश्चन में कि तीन घंटे में आपको पूरा भरना है। आप मुझे बताओ, मैं मानता हूं कि मेरे पास इनलेट पाइप्स हैं और मेरे पास आउटलेट पाइप है, थोड़ी देर के लिए मान लो कि आउटलेट है ही नहीं है। अगर आउटलेट पाइप नहीं है तो इनलेट पाइप कितने लगेंगे जरा बताओ। आपको पता है कि एक पाइप खाली होगा तो वो ट्वेल्व आवर्स में इसको भरेगा। अगर थ्री आवर्स में मुझे फिल करना है यानी वन फोर्थ टाइम में, तो आपको कितने पाइप चाहिए होंगे? फोर चाहिए होंगे। सो, अगर मेरे पास आउटलेट नहीं है तो भी मुझे फोर पाइप्स चाहिए, फोर इनलेट चाहिए। अगर मेरे पास आउटलेट भी है तो आप मुझे बताओ इनलेट ज़्यादा चाहिए कम चाहिए? तीन घंटे का ही टाइम है, तीन घंटे में अगर इसको भरना है मुझे तो केवल इनलेट होते, अगर बाहर कुछ भी नहीं जा रहा होता आउटलेट से तो भी मुझे फोर पाइप चाहिए होते। अभी तो आउटलेट भी है, अगर आउटलेट भी है तो मुझे फोर से ज़्यादा चाहिए इनलेट पाइप्स, ताकि जो निकालेगा आउटलेट उसको बैलेंस करे। तो यानी जो आंसर होगा वो क्या होगा? सी होगा। क्यों? क्योंकि सी में ही जब आप डिवाइड करोगे तो फाइव इनलेट आएगा और थ्री आउटलेट आएगा। फोर से ज़्यादा इनलेट इसी में आ रहा है। यहाँ करोगे तो एक आएगा थ्री इनलेट और फाइव आउटलेट, ये तो नहीं चलेगा।
इनलेट मुझे चार से ज़्यादा चाहिए तो सी ऑप्शन होगा। ये तो तरीका वो हो गया जिसमें मैंने कुछ नहीं किया है, मैंने सिंपली लॉजिक से आपका क्वेश्चन करा दिया। दूसरा तरीका देखो क्या होगा, प्रोसेस के साथ प्रॉपर सॉल्व कर लो। M प्लस एन, मैंने एम मान लिया इनलेट पाइप है, एन आउटलेट पाइप है, इसकी वैल्यू एट है। दूसरा आप क्या लिखोगे कि इनलेट पाइप्स अगर एम है तो एम अपॉन ट्वेल्व ये हो जाएगा उनका एक घंटे में जो एम पाइप्स भरेंगे। आउटलेट पाइप एन अपॉन थर्टी सिक्स, क्योंकि एक वन बाई थर्टी सिक्स लेगा, एन है तो एन बाई थर्टी सिक्स माइनस के साथ ये वैल्यू वन बाई थ्री के बराबर करनी है। थर्टी सिक्स एलसीएम लो, राइट हैंड साइड ले जाओ तो ये बनेगा ट्वेल्व ट्वेल्व और ये वैल्यू आपकी हो गई three M minus N is equal to twelve. M plus N आपका कितना है, ये वैल्यू आपकी है एट, इसको अगर जोड़ोगे आप तो आपको मिलेगा four M is equal to twenty, M की वैल्यू कितनी आ गई फाइव, एम की वैल्यू फाइव आ गई तो एन की वैल्यू कितनी आ गई थ्री, तो रेशियो कितना हो गया फाइव रेशियो थ्री, यानी आंसर क्या हो गया सी। अगर आपको प्रॉपरली करना है तो भी हो जाएगा, कोई चैलेंज नहीं है, बट लॉजिक से करोगे तो ज़्यादा जल्दी हो जाएगा ऐसा बात। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि दो टैप्स हैं, वो एक वाटर टैंक को फिल कर सकते हैं थर्टी मिनट और थर्टी सिक्स मिनट रेस्पेक्टिवली में। कह रहा है दोनों टैप्स को, टिप्स नहीं, टैप्स को ओपन किया गया है एक साथ एक एम्प्टी टैंक में, लेकिन कुछ समस्या की वजह से पहला टैप कह रहा है फाइव बाई सिक्स की एफिशिएंसी से काम करेगा और दूसरा टैप कह रहा है कि नाइन बाई टेन की एफिशिएंसी से काम करेगा, इट्स एफिशिएंसी। ओके, अब कह रहा है कि जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम दूर कर दी गई कुछ समय के बाद, यानी कुछ समय तक वो प्रॉब्लम रही, और जब वो प्रॉब्लम रही तो एफिशिएंसी क्या थी फाइव बाई सिक्स पहले वाले टैप की और नाइन बाई टेन दूसरे वाले टैप की। फिर कह रहा है ये समस्या खत्म हो गई कुछ समय के बाद, और इसको जब रिमूव कर दिया गया प्रॉब्लम तो जो टैंक है वो फिल हो गया फिफ्टीन पॉइंट फाइव आवर्स में, पंद्रह दशमलव पाँच घंटे में, उसके बाद ये भर गया। तो बताना है after how much time the problem was remove, problem कितनी देर के बाद दूर की गई। समस्या को समझो क्या है। ये कह रहा है कि ये जो रीज़न है यहाँ प्रॉब्लम थी, तो जब प्रॉब्लम थी तो आपका जो टैप वन है उसकी एफिशिएंसी क्या थी फाइव बाई सिक्स, और टैप टू की एफिशिएंसी थी नाइन बाई टेन ओरिजिनल एफिशिएंसी की। इसके बाद प्रॉब्लम नहीं है, तो ये जो रीज़न है जिसमें प्रॉब्लम नहीं है, कह रहा है इसमें फिफ्टीन पॉइंट फाइव आवर्स लगे और इसको भरने में। अब आप मुझे बताओ कि थर्टी और थर्टी सिक्स का एलसीएम क्या होता है, आप कहोगे वन एटी यूनिट्स, ये एलसीएम होता है। तो मैं आपसे बोलूँगा कि जो मेरा टैप वन है, ये टैप वन का रेट क्या है, आप कहोगे सिक्स यूनिट पर मिनट, ठीक है। टैप टू का रेट क्या है, आप वन एट्टी को थर्टी सिक्स से डिवाइड करोगे तो आप कहोगे फाइव यूनिट्स पर मिनट। अब मैं आपसे कह रहा हूं कि ये सिक्स यूनिट पर मिनट है, ये फाइव यूनिट पर मिनट है, तो इस रीजन में जब प्रॉब्लम दूर हो गई है तो दोनों एक सिक्स यूनिट से काम करेगा, एक फाइव यूनिट से काम करेगा, यानी ये लोग इलेवन यूनिट्स पर मिनट्स के रेट से काम करेंगे।
तो आपसे मैं पूछूंगा कि 11 यूनिट पर मिनट से 15.5 आवर्स में ये कितना भरेंगे, तो आप कहोगे इनको मल्टीप्लाई कर लो। सो 11 इंटू 15 आपका हो जाएगा 165 प्लस 11 इंटू पॉइंट फाइव आपका हो गया 5.5। इनको अगर मैं जोड़ूंगा तो ये वैल्यू आ गई आपकी 170.5। तो यानी 170.5 तो यहाँ फिल हुआ जब प्रॉब्लम नहीं है, तो यानी प्रॉब्लम वाले रीजन से कितना फिल हुआ होगा, बाकी, बाकी कितना 9.5। सो 9.5 यूनिट प्रॉब्लम वाले रीजन से फिल हुआ है। अब प्रॉब्लम वाले रीजन में देखो पहले वाले टैप की एफिशिएंसी कितनी होगी, फाइव बाई सिक्स होगी सिक्स का, तो ये हो गया 5, और इसकी एफिशिएंसी कितनी है नाइन बाई टेन है 5 का, क्वेश्चन में दिया हुआ है, तो ये वैल्यू हो गई 4.5। तो यानी एक की एफिशिएंसी है 5, दूसरे की एफिशिएंसी है 4.5, तो इन दोनों का अगर आप सम करोगे तो एक मिनट में ये 9.5 यूनिट्स भर देंगे, यानी आपको एक मिनट यहाँ लगा होगा। यानी प्रॉब्लम कितनी देर में रिजॉल्व हो गई, 1 मिनट में, यानी आंसर क्या हो गया बी। तो अच्छा सवाल था, लेकिन आप अगर इसको प्रॉपरली समझ जाओगे तो करने में दिक्कत नहीं आएगी। पहले हमने निकाला कि फुल एफिशिएंसी से 15.5 में कितना हुआ, तो बाकी कब हुआ, प्रॉब्लम वाले एरिया में प्रॉब्लम थी तो उनकी एफिशिएंसीज क्या थी हमने निकाली और उससे देखा कितना टाइम लगा, एक मिनट। तो एक मिनट तक प्रॉब्लम थी, आंसर आसानी से आ गया। देखिए क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि एक बॉय है वो एक बकेट को टू बाई थ्री मिनट्स में फिल कर सकता है और एक गर्ल है वो इसको फिल कर सकती है थ्री बाई टू मिनट्स में। तो कह रहा है कितने घंटे आपको लगेंगे टैंक को भरने में जिसकी कैपेसिटी 156 बकेट्स है, अगर वो थ्री बाई फाइव आवर ही काम करते हैं एवरी वन आवर, हर घ-, एक घंटे में कह रहा है कि वो तीन बटे पाँच घंटे ही काम करेंगे, ये दिया हुआ है। तो आप मुझे बताओ कि मैं निकालता हूँ अगर कि एक बटा एक घंटे में अगर मैं बॉय की बात करूँ और मैं गर्ल की बात करूँ तो आप कहोगे ये टू बाई थ्री मिनट में एक बकेट भरेगा, तो एक घंटे में यानी सिक्सटी मिनट है ना, एक घंटे में यानी सिक्सटी मिनट होंगे। तो अगर पूरा एक घंटा ये काम करेंगे तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वैल्यू आपकी आ जाएगी forty buckets, two by three of sixty is forty. फिर आप कहोगे थ्री बाई टू ऑफ सिक्सटी कितना होगा, तो ये हो जाएगा आपका नाइन्टी। तो वन आवर में बॉय और गर्ल अगर दोनों मिल के एक घंटा नेट पूरा काम कर दें तो ये आपका वन थर्टी बकेट्स भर देंगे। पर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक घंटे में इफेक्टिवली जो इनका काम है वो थ्री बाई फाइव आवर का ही है। सो थ्री बाई फाइव आवर का ही अगर इफेक्टिव काम है तो ये थ्री बाई फाइव ऑफ वन थर्टी भरेंगे। इसको निकालोगे तो आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स इंटू थ्री यानी seventy eight, seventy eight buckets. So effectively आपको दिखा ना कि वन आवर में एक्चुअल में ये थ्री बाई फाइव आवर ही काम करेंगे तो उतने में कितना ये भरेंगे, सेवेंटी एट बकेट्स। यानी इफेक्टिवली इस क्वेश्चन के हिसाब से एक घंटे में जो बकेट भरे जाएंगे वो सेवेंटी एट। टोटल भरने कितने हैं, वन फिफ्टी सिक्स बकेट्स के इक्विवेलेंट।
अगर करना है SSC CGL या फिर CHSL क्रैक तो अभी पकड़िए सही ट्रैक। SuperMocks PRO subscription ज्वाइन करिए जिसमें आपको मिलते हैं SSC के unlimited mocks और वो भी सुपर एनालिसिस के साथ। So join SuperMocks, mocks that rocks.